I think I am audible to you. I think तो गाइस आज वो सेम इशू होगा, आज फिर से हमारी नोटिफिकेशन नहीं जाएगी जस्ट बिकॉज संजीव सर का लाइव चल रहा है। तो मैं एक काम करता हूँ, मैं शेयर कर ही देता हूँ, मैं ही शेयर करता हूँ जी। आप लोगों को वही नोटिफिकेशन मिलने में दिक्कत होगी, ऑल्दो टाइम पता है तो बच्चा आ जाएगा। नोटिफिकेशन मिली जी आप लोगों को? Priyanshu Gupta good evening, notification मिली है? आ जाओ जी, आ जाओ, फटाफट से शेयर कर दो यार। जो बच्चा पहुंच गया है, जिसको नोटिफिकेशन मेरी मिल गई है, प्लीज इसको शेयर कर दो जी। बहुत जबरदस्त वाले NOTES बनाए। काम करता हूं, इस लिंक को मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल देता हूं। Good evening everyone, Deepak Raj good evening. Notes भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूं आज के। चलो, ऑल्दो मैंने टेलीग्राम चैनल में भी शेयर कर दिया है और स्टेटस भी लगा देता हूं, रुको आप लोग, आप लोग भी इधर उधर शेयर कर दो यार, करो फटाफट, फिर स्टार्ट करते हैं। आज जल्दी कर-, करेंगे क्लास। आओ जी आओ, फटाफट से लेके आओ सब बच्चों को। लेके आओ फटाफट। I am good रिया। अब ये नोटिफिकेशन करना बड़ा पंगा होने लगा है। सो, अब इस चक्कर में क्या करें, मुझे सब बच्चों को इंडिविजुअली भेजना पड़ रहा है। इंडिविजुअली का मतलब है ग्रुप्स वगैरह में शेयर करना पड़ रहा है। जिन ग्रुप्स में मैं हूँ उनमें मुझे शेयर करना पड़ता है। टेलीग्राम में सारा बच्चा है नहीं। I am good, hello Ankush sir, I am good, मैं बहुत बहुत सही हूँ। आशीष राणा भी आ गए आज। हाँ आशीष, आप भी आ गए हो आज। ये सूरज कहाँ से निकला है?
बहुत दिनों के बाद वो फेस टू फेस वाली फील आ रही है। हाँ, फेस टू फेस वाला बच्चा यहाँ आ गया है, फेस टू फेस वाली फील आ रही है जी। फटाफट से ज्वाइन कर लो जी, फटाफट से ज्वाइन कर लो, आओ फटाफट आओ। I guess relevant groups में तो आप लोग शेयर कर ही दोगे, जो मेरे ग्रुप्स हैं उनमें मैं शेयर कर रहा हूँ, ठीक है ना, आप भी कर दो। हाँ हाँ, yes sir, good evening, good evening everyone. Prem भी आ गए, और बच्चों को भी लेके आओ यार, बहुत जबरदस्त वाली क्लास होने वाली है आज। मतलब जो डर है ना चैप्टर नंबर फोर फाइव का, सिर्फ दो क्लास के अंदर एश्योरेंस है, दो क्लास के अंदर सारा का सारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा और सारे के सारे चार्ट्स, और इतना बढ़िया वाला चैप्टर होगा आरसीडी का, मैं बोल सकता हूं सीआरपीसी से भी अच्छा चैप्टर होगा आपका ये। हमें भी आ रही है सर फेस टू फेस वाली फील, आएगी क्यों नहीं आएगी, बस थोड़ा सा ये कि वहां बच्चों को पकड़ पकड़ के नहीं। नैना भी आ गई है, नैना मैं ठीक हूं, आप बताओ नैना। तो मुझे लगता है कि मैं अपने एंड पे कर चुका हूं, जो मेरे ग्रुप्स में उनमें शेयर, टेलीग्राम में भी कर चुका हूं मैं, ठीक है ना। चलो मैं अब अपना इस टेक्निक को करता हूं बंद, टेक्नोलॉजी का है जमाना। अच्छा NOTES मिल गए हैं जी, NOTES मिल गए हैं आप लोगों को, नहीं मिले हैं? सर मैं तो वेट ही कर रहा था, आशीष कह रहे हैं। सर आशीष आप तो तीन क्लास कैसे लेट हो गए फिर, वेट कर रहे थे तो। आज तो फोर्थ क्लास है हमारी, ट्वेंटी फाइव मार्क्स का तो अप्रोक्सीमेटली हम लोग रिवाइज कर चुके हैं, पच्चीस नंबर का पूरा सात घंटे का सीआरपीसी हम लोग इतने अच्छे तरीके से रिवाइज कर चुके हैं। कहां थे आप भाई? हाँ जी कहां थे आप? यस सर मिल गए, I am good. चलो तो स्टार्ट करें। बस एक छोटा सा काम और कर दो यार, ये लाइक बड़े कम दिख रहे हैं मुझे, व्यूज बड़े ज्यादा दिख रहे हैं, लाइक बड़े कम दिख रहे हैं, अच्छा सा नहीं लग रहा। सर देख चुका हूं तीनों क्लास, चलो अच्छी बात है, फिर आपके ट्वेंटी फाइव प्लस मार्क्स आ जाएंगे। फटाफट इसको, इस गैप को ना फिल कर दो, then उसके बाद मैं स्टार्ट करता हूं आज की क्लास। सो, एक बार मुझे बताओ कि क्या इस चैप्टर से सर NOTES नहीं मिले? स्नेहा, मेरे ग्रुप में भी मैंने NOTES डाले हैं, टेलीग्राम ग्रुप में भी मैंने NOTES डाले हैं, व्हाट्सएप ग्रुप में भी मैंने NOTES डाले हैं, और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिए हैं, तो वहां से डाउनलोड कर लो, लिंक से कर लो। अगर नहीं हो रहा तो आप एक काम कीजिए, लिंक से कर लीजिए फिर, ठीक है जी। <laughs> हाँ sir, like comment share subscribe करवा दिया, करवा दिया, फिर भी नहीं दिख रहा मुझे तो कोई बात नहीं।
मैं ओके, एकदम से बच्चा कहाँ गया, देखो हम्म, इधर ध्यान दो, चैप्टर नंबर फाइव। भाई इस टाइम क्यों मैसेजेस कर रहे हो? जेआईजेएल वाले बच्चों के फीडबैक आ रहे हैं सर, डिस्क्रिप्शन में लिंक जेआईजेएल वाला आ रहा है, ऐसा तो नहीं होना चाहिए यार, मैंने अभी अपडेट किया है, आप एक बार चेक करके देखो। मेरे को तो नहीं लगता कि ऐसा होना चाहिए क्योंकि मैंने तो अपने एंड पे ही अपडेट किया है। नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, डिस्क्रिप्शन में लिंक आरसीडी का ही है, चेक करो। रकुल प्रीत बोल रहा है कि सबको जोर जोर से बता भी दिया है। <laughs> नो सर, कोर पे डिस्प्यूट ही आ रहा है। ठीक है जी, सो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और देखो ये बेसिक जो है इनको मैं कर रहा हूं साइड, रिवीजन वीडियो है, रिवीजन के तरीके से हम लोग इसको पढ़ने वाले हैं। कुछ, कुछ बेसिक मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करता हूं, ठीक है ना। करें स्टार्ट, करें स्टार्ट। दीपक राज, आपने पहले देखा होगा I guess, क्योंकि ना वो अपडेट होने में टाइम लग जाता है समटाइम। मैंने वो वीडियो स्टार्ट होने के बाद, लाइव आने के बाद मैंने आरसीडी का अपडेट किया है, तो तब आपको शायद इसलिए प्रॉब्लम हो रही होगी, ठीक है ना। एक सेकंड और मुझे दो, then मैं स्टार्ट कर रहा हूं। यस, सो बढ़ते हैं। अब इधर ध्यान देगा सारा बच्चा, सारे बच्चों का ना नजर यहां होनी चाहिए। अब कुछ नहीं मेहनत करनी, आज की क्लास ना एक जस्ट इतना बड़ा प्रोविजन। अच्छा एक बात ध्यान रखना, अगर आपने आज की क्लास पे ध्यान लगा लिया ना, अगर आपने आज की क्लास को कोर बना लिया, आज की क्लास में अगर आप लोगों ने फोकस कर लिया, तो आने वाली जो हमारी इसकी क्लास होने वाली है ना, देखो इस चैप्टर में ना एक लास्ट, देखो एक तो हम पढ़ेंगे inspection inquiry investigation as per companies act. Yes sir कर दो विस्फोट, कर रहे हैं विस्फोट कर रहे हैं, लेकिन यहां विस्फोट कर रहे हैं प्रोविजंस का। तो इधर ध्यान दो सारे बच्चे, देखो ये चैप्टर ना मैं तीन पार्ट में बाइफर्केट कर रहा हूं। एक तो हम लोग पढ़ेंगे अंडर कंपनीज एक्ट, एक तो हम लोग पढ़ेंगे under companies act, wait for a while, एक मिनट दो मुझे, मैं इस पे बताऊंगा ना तो सही दिखेगा।
देखो इधर, चलो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। सो इस चैप्टर को जिसका मैं बेसब्री से इंतजार था, पहली बात तो कितने मार्क्स तक एग्जाम में आ जाता है, तो अप्रोक्सीमेटली 20 नंबर से 25 नंबर तक एग्जाम में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। 20 नंबर तक का 20 मार्क्स के अप्रोक्सीमेटली आपको एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा। सर अब इस चैप्टर में है क्या, ध्यान से, चैप्टर का नाम है कवि सोनी, हेलो हेलो कवि, चैप्टर का नाम है रेगुलेटरी एक्शन, चैप्टर का नाम है रेगुलेटरी एक्शन। तो अगर आपने जैसे पहले चार चैप्टर्स के अंदर कुछ प्रॉब्लम कर दी, आपने फ्रॉड कर दिया, आपने मिसकंडक्ट कर दिया, आपने कुछ भी मतलब गलती कर दी, तो उसके अगेंस्ट रेगुलेटर्स का क्या एक्शन, रेगुलेटरी एक्शन क्या होगा। सर बोला गया है हमारी रेगुलेटरी को मैं, मैं अपने एंड पे तीन पार्ट में, चार पार्ट में डिवाइड कर रहा हूं जी, फोर पार्ट में, ध्यान से सुनना। Sir inspection, inquiry and investigation, कहां पे? कंपनीज एक्ट के अंदर। चैप्टर नंबर 14 लगेगा, सेक्शन 206 से 229 लगेंगे। नोट डाउन कर लो एक बार पूरे का पूरे चैप्टर का। फिर सर हम करेंगे ये INSPECTION, INQUIRY एंड यहां ना आप सर्च भी करोगे, एक प्रोविजन और भी करोगे, search and seizure, search and seizure. तो INSPECTION INQUIRY करने के बाद अगर आपको लगता है कि जो कंपनी है, जो उसके डायरेक्टर्स हैं, ऑफिसर्स हैं, वो कंपनी के बुक्स ऑफ अकाउंट्स को, रेलेवेंट पेपर्स को अगर ऑल्टर कर देंगे, चेंज कर देंगे, छुपा लेंगे, कंसील कर देंगे, किसी भी तरीके से टेम्पर कर देंगे, तो फिर हम उसका ना सर्च एंड सीजर भी कर सकते हैं। पावर है सर, सेक्शन 209 के अंदर भी है पावर और सेक्शन 220 के अंदर भी है पावर। मैं बताऊंगा दोनों में डिफरेंस क्या होने वाला है। 209 में तो आफ्टर INSPECTION और INQUIRY के बाद होगा, और इसमें आफ्टर INVESTIGATION, INVESTIGATION के बाद, तो दोनों में फर्क है, मैं बताऊंगा एक एक सेक्शन। आज मेरा वादा है टिप्स पे हो जाएगा एक एक सेक्शन चार्ट की फॉर्म में। सर अब INSPECTION, INQUIRY, सीजर वगैरह आप देखोगे, सीज वगैरह देखोगे आप कहां देखोगे आप? सेबी लॉज में, अंडर सेबी एक्ट, और जो भी सेबी रेगुलेशंस वगैरह जितनी भी हमारे सिलेबस में आएंगे, यानी सेबी वाला एक दर्जा दिया है, कंपनीज एक्ट का दिया है सर। और फिर आप देखोगे INSPECTION, INQUIRY, INVESTIGATION वगैरह जो भी एज सीज करना, INQUIRY करना, INVESTIGATION करना, जो फैमा में बताया गया है थोड़ा सा, अब यहां ना आप एससीआरए एक्ट भी देखोगे, यहां यहां एफसीआरए एक्ट वगैरह भी जो भी आप देखोगे, मतलब जो फॉरेन कॉन्ट्रैक्ट वाली एफडीआई वगैरह जो हमारी रेगुलेशंस बेसिकली इसमें लगती हैं। Wait for a while, just मैं आपको एग्जैक्ट बता दूं कौन कौन सी लगेगी। यहां मान लो आप कंपटीशन एक्ट भी मान लो सर, यहां कंपटीशन एक्ट भी मैं इसी के अंदर फॉलो कर रहा हूं, यानी एंसिलरी जितनी भी रेगुलेटर्स हैं। और फैक्ट्रीज एक्ट भी मान लो एक तरह से मैं यहीं पे कंसिडर कर रहा हूं, क्योंकि एक एक पेज के हैं, ज्यादा बड़े बड़े नहीं है, one two pages, one two pages, one two pages hardly, बस वन टू पेजेस। अब एफसीआरए भी बोल दिया मैंने, फैमा भी बोल दिया मैंने, फैक्ट्रीज एक्ट भी बोल दिया सर, कंपटीशन एक्ट भी बोल दिया मैंने, ठीक है जी। अब यहां आप करोगे सर सेबी में SEBI act, SCRA act, SEBI's fraudulent and unfair trade practices act, SEBI prevention of holding of un inquiry imposing penalties act, मतलब सेबी से रिलेटेड आप यहां पढ़ोगे सर। और अदर देन सेबी फैमा है, एफसीआरए है, कंपटीशन है, फैक्ट्रीज एक्ट है, यहां पढ़ोगे सर। मैं जो लास्ट कैटेगरीज में, इसमें फोर्थ कैटेगरी में इसको डिवाइड कर रहा हूं, बहुत ध्यान से देखेंगे। सबसे लड्डू कैटेगरी है ये लड्डू, या मैं बोल दूंगा आज की क्लास, टुडेज क्लास अगर आपने समझ ली, टुडेज क्लास, अगर इस क्लास पे आपने कमेंट बना लिया, ये आज के टू आवर्स आपने मुझे दे दिए, दो घंटे, सवा दो घंटे, ढाई घंटे, अगर आप लोगों ने मुझे और अपने आज के प्रोविजन को दे दिए, तो इस क्लास में मजे लेने, इस क्लास में मजे लेने। सर लास्ट है हमारी इनकम टैक्स के अंदर कैसे सीज वगैरह चलता है, सीजर वगैरह चलता है, एंड जीएसटी के अंदर। देखो ये मेरा पार्ट नहीं है, ये मैं नहीं करवा पाऊंगा, आपको धोखे में नहीं रखूंगा। मैं विवेक सर से पूछ लूंगा, उन्होंने इसकी रिवीजन करवाई होगी तो विवेक गाबा सर ने, या फिर विवेक गाबा सर ने इसकी करवा दें, अगर नहीं करवाई हो और उनको लगता है कि हाँ उनके पास टाइम है और वो अगर आप लोगों की करवा दें तो मैं उनको रिक्वेस्ट कर लूंगा। बट यस, इस चीज के बारे में आप मेरे से ज्यादा ही जानते होंगे, क्योंकि मैं तो इन चीजों के टच में हूं नहीं, मैं तो एक प्योर थ्योरी आप लोगों को पढ़ के बता दूंगा, उससे बेटर है सर आप अपनी एक क्लास उसको कोई अच्छी जगह यूज करो। सो ये दोनों जो है ना मेरे, ये दोनों हार्डली हार्डली ट्वेंटी पेजेस, ट्वेंटी फाइव pages के हैं। ये मैं एक दिन में यानी नेक्स्ट क्लास में, सेकंड क्लास में इस चैप्टर की मैं, मैं कंप्लीट करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि जो मेरा वे होगा ना, जैसे मैं आज आपको पढ़ा दूंगा इतना अच्छे तरीके से कंपनी एक्ट हमारा हो जाएगा, तो ये क्लास तो अपना आप ये लड्डू लगेंगे, ये बिल्कुल इजी लगेंगे। फिर आपको ऐसा लगेगा सर सेम सेम तो है। ऐसा क्यों मैं बोल रहा हूं? क्योंकि जो प्रोविजन है ना, एक बेसिक प्रोविजन है INSPECTION का, INQUIRY का, INVESTIGATION का, वो सब में सेम है। जस्ट जो चेंज होगा इंस्पेक्टर का, इंस्पेक्टिंग अथॉरिटीज को अपॉइंट करने का, उनको पावर देने का, उनके डेज, बस जस्ट इतना डिफरेंस आएगा। कौन रेगुलेटरी अथॉरिटी है, बस ज्यादा से ज्यादा ये चेंज आएगा। अदरवाइज जो अंदर का बेसिक प्रोविजन है ना, जो INSPECTION का मतलब, INQUIRY का मतलब, सीज का मतलब, सीजर का मतलब, फिक्स का मतलब, और क्या कहने का मतलब, फ्रीज करने का मतलब, सब कुछ सेम होगा। सब कुछ जो बेसिक टर्मिनोलॉजी है वो सारी सेम होगी, जस्ट डिफरेंस आएगा सर इंस्पेक्टर का, इंस्पेक्टर को अपॉइंट कौन करेगा, रेगुलेटरी अथॉरिटी का, पावर्स का, जस्ट इससे ज्यादा कुछ चेंज नहीं आएगा, ज्यादा से ज्यादा बस ये चेंज आएगा। तो मैं बोल दूं ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट एनालोगस है। आज की क्लास पे ध्यान लगा लो, सेबी वाले, फैमा वाले सारे प्रोविजन सेम होने वाले हैं।
तो आज की क्लास है मेन क्लास चैप्टर इसकी, और इसी में से ही 15 नंबर तक का एग्जामिनर पूछ लेता है, औरों में से भी जनरली 10-12 नंबर का पूछ लेता है। तो 20 नंबर 22 नंबर तक का हमारा चैप्टर है। अप्रोक्सीमेटली 125 130 नंबर का जो पेपर आता है हमारा, और में भी जो क्वेश्चंस आते हैं, तो मान के चलो 20-25 नंबर का हम लोगों ने अब तक कर लिया पहले तीन क्लास में सीआरपीसी। लास्ट टाइम विवेक सर ने कराया, करवाया है, ठीक है, फिर तो हो जाएगा डन। मैं वही वाली वीडियो आपको इस वाली सीरीज में डाल दूंगा, या तो दोबारा से आप लोगों को देखने, वरना रेफर कर दूंगा, पूछे कौन सी वीडियो नंबर है, ठीक है। अब इधर ध्यान दो प्लीज। तो अब होगा क्या, ये मेरी स्ट्रेटेजी रहेगी सर। देखो 20-25 नंबर का सीआरपीसी, 25-30 नंबर की संडे वाले दिन लाइव Marathon होने वाली है, 50 नंबर हमारे वहां से और 20 नंबर के आसपास यहां से और रह गए 2-3 चैप्टर। सर वे तीनों तीनों चैप्टर मिला भी लूं मैं, मान लो 70 नंबर हमारे यहां हो गए, और सर 60 नंबर और हमें चाहिए क्योंकि ऑप्शन में भी पेपर जाता है, 20-20 नंबर के मान लो वे चैप्टर हो गए, 25-25 नंबर के वे चैप्टर हो गए। तो ये पूरा पूरा एक आईसीएसआई का प्लान होता है पूरे सिलेबस का, जिसमें से हम अपना ऑलमोस्ट 25 नंबर पूरा कर चुके हैं। ऑलमोस्ट आज और डे आफ्टर टुमारो 25 नंबर 20 नंबर यहां पूरा हो जाएगा। संडे वाले दिन सर हमारा पूरा हो जाएगा 25-30 नंबर वहां, तो 70 नंबर के आसपास का पेपर यहां पूरा, और आने वाले हमारे 5-6 क्लास में 60 नंबर का पेपर वहां पूरा हो जाएगा हमारा, ठीक है जी। तो आज ही क्लास को मैं स्टार्ट करता हूं। कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी हमें पता होनी चाहिए सर। INSPECTION का मतलब क्या है, INQUIRY का मतलब क्या है, INVESTIGATION का मतलब क्या है। बहुत ध्यान से, पिन ड्रॉप साइलेंस हो, आपके रूम में पिन ड्रॉप साइलेंस हो। बस आज मुझे 2 घंटे ना अपने ये इंपॉर्टेंट 2 आवर्स मुझे दे दो। 2 घंटे के बाद आपके ना दिल में कॉन्फिडेंस हो जाएगा सर ये, ये चैप्टर अब हमारे टिप्स पे है, आई एश्योर यू। हाँ, और मैं बता दूं जो बच्चा इस टाइम देख रहा है ये वीडियो इसके बाद प्राइवेट हो जाएगी, इसके बाद ये वीडियो नहीं रहेगी, तो प्लीज सोच समझ के बीच में से क्विट करके जाना, ये वीडियो उसके बाद लाइव नहीं रहेगी, मतलब प्रीमियर नहीं रहेगी। Sir case study judicial pronouncement जो ऐड हुई है वो होंगी इस चैप्टर की क्लास में, नहीं आज मैं उसको कवर नहीं करूंगा, जस्ट बिकॉज वो केस स्टडीज बहुत लंबी जाती हैं, उसके अंदर ना मेरे को मिनिमम आधा आधा घंटा एक केस स्टडी में चाहिए, वो नहीं होगी। मैं प्रोविजंस कवर कर रहा हूं, केस स्टडी के लिए मैं बाद में सेपरेटली कुछ प्रोविजन ले लूंगा, केस स्टडी के लिए सेपरेटली मैं एक क्लास ले लूंगा, बट यहां पे मेरा पर्पस डिफीट हो जाएगा। फिर एक क्लास 4 घंटे की जाएगी तो बच्चा बैठता नहीं, और फिर एग्जाम वाला दिन आ जाएगा, आप लोगों का सिलेबस पूरा होगा नहीं। उसके लिए मैं सेपरेटली देख लूंगा जब सिलेबस हमारा पूरा हो जाएगा, ठीक है। चलो तो ध्यान रखना, क्लास लाइव रहेगी, क्लास के बाद मैं उसको प्राइवेट कर दूंगा। तो कभी बच्चा बाद में बोले सर हमारा तो ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, तो इधर उधर जो भी बच्चा आपका फ्रेंड है जो सोच रहा हो बाद में ले लेंगे, बोल देना उन लोगों को। चलो जी, तो इतना आज मेरे को ये करवाना आपका टारगेट है पूरा। तो कितने सेक्शन सर? 206 से 229, 20, 22, 23 सेक्शन जितने भी हैं आज हमें ये करने हैं, पूरे टिप्स पे हो जाएंगे। लाजवाब NOTES बनाए सर मैंने इसके, लाजवाब NOTES। तो पहले हमें ना ये पता होना चाहिए, सबसे पहले हमें क्या पता होना चाहिए जी?
ओके सर, करें स्टार्ट फिर आज की क्लास। तो करते हैं सर कोई भी नया टॉपिक स्टार्ट, बहुत जोश फुल एनर्जी के साथ। जय श्री गणेश। आज का कॉन्सेप्ट उम्मीद है हर बच्चा जो मैं चाहता हूं मेरी बेसिक इंटेंशन समझेगा और इस चैप्टर को एक मैं बोल सकता हूं कि एक वे में लेके आगे बढ़ेगा। गारंटी है दो घंटे के बाद आप ये चैप्टर अपनी पॉकेट में लेके जाओगे, बट पूरा कंसंट्रेशन लेवल करना, दो के ढाई हो सकते हैं, बट ये मत करना बीच में सर अब जाना है अब ये करना है, बट क्लास उसके बाद लाइव नहीं रहेगी, मैं प्राइवेट कर दूंगा क्लास को, ध्यान रखना। चलो जी चलो चलो सर, पहले तो हमें यह पता होना चाहिए what is the meaning of inspection. Chapter का नाम है, एक तरह से टॉपिक का नाम है INSPECTION, INQUIRY, INVESTIGATION. फिर सर हमें यह पता होना चाहिए, एक तो हमने कभी-कभी सुना है सर ये INQUIRY का मतलब क्या होता है, फिर सर हमने कभी-कभी सुना है इस INQUIRY का मतलब क्या होता है। बच्चा मेरे को बोलेगा सर यहां क्या हम ई लगा सकते हैं, आई INQUIRY और ई INQUIRY में क्या डिफरेंस होगा? आज सारे ना मैं बोल सकता हूं सब सीक्रेट का अनलॉक होने वाला है, unlocking all the provisions behind these four terms. INSPECTION नाम से ही पता लग रहा है सर इंस्पेक्ट कर रहे हैं। सर INSPECTION एक लाइक एक, एक तरीके की स्क्रूटनी होगी। INSPECTION एक तरीके की स्क्रूटनी मैं बोल सकता हूं, स्क्रूटनी। सर जो डॉक्यूमेंट्स आप एनुअल फाइलिंग करते हो, कुछ डॉक्यूमेंट्स आप एनुअल, एनुअल फाइल करोगे, एनुअल रिपोर्ट फाइल करोगे, एनुअल आप एनुअल अकाउंट्स फाइल करोगे, बैलेंस शीट करोगे, पीएनएल करोगे, एडीटी वो करोगे, क्या कहते हैं एमजीटी सेवन करोगे, बोर्ड रिपोर्ट करोगे, और जो आप क्वार्टरली फाइल करते रहते हो, कहां करते हो? आरओसी के पास करते हैं ना। सुन लेना बड़ी ध्यान से, NOTES बना रखे हैं सारे, आरओसी के पास करते हो। कुछ आरओसी से अलग आपको स्टॉक एक्सचेंज को, कुछ आरओसी से अलग आपको कोई डिफरेंट डिफरेंट रेगुलेटरी अथॉरिटीज, जैसे कंपटीशन एक्ट में कुछ करना है आपको, कोई भी आप मर्जर कर रहे हो, टेक ओवर कर रहे हो, कॉम्बिनेशन बना रहे हो, एग्रीमेंट कर रहे हो, बात आ रही समझ में? कोई अलग अलग अथॉरिटी सेबी के पास कर रहे हो, लिस्टेड कंपनीज हो, तो जिस जिस रेगुलेटर्स के पास कर रहे हो, जनरली बोला गया है आरओसी है मेन जो पावर यहां कंपनीज एक्ट की दी गई है, तो जो उन एक्ट में उनको लगेगा तो वो रेलेवेंट एक्ट में आपके अगेंस्ट एक्शन लेंगे। अब यहां कंपनीज एक्ट को लग रहा है तो कंपनीज एक्ट में कौन एक्शन लेगा? आरओसी एक्शन लेगा। ध्यान देना सारा बात। सर INSPECTION का मतलब होगा एक तरह का स्क्रूटनी करना। कैसे स्क्रूटनी करना? सर जो भी डॉक्यूमेंट आपने, जो भी इंफॉर्मेशन आपने फाइल की थी, एनुअल फाइलिंग किया था, तो जो भी चीज आपने ना किसको अपडेट की थी सर, जो भी चीज अभी तक आपने अपडेट की थी सेबी को, तो उन सारे इंफॉर्मेशंस को, उन सारे रिकॉर्ड्स को, एनुअल अकाउंट्स को, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को सेबी को लगता है, जैसे रैंडमली उठा लिया, रैंडमली उठा लिया, ऐसा नहीं सब कंपनीज करने के लिए बैठेंगे, रैंडमली प्लग कर लिया, या फिर किसी ने आपके अगेंस्ट कंप्लेंट किया, प्लग कर लिया, और जब प्लग किया तो फिर क्या होगा, प्लग किया तो, अ, उसके बाद क्या होता है, सेबी को लगता है, उसको सॉरी आरओसी को लगता है कि सर कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ ना गड़बड़ तो हो रही है, कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ तो गड़बड़ हो रही है अकाउंट्स में। उनको एक शक होता है कि सर कुछ ना कुछ अफेयर्स कंपनी के खराब चल रहे हैं, कंपनी के अफेयर्स खराब हैं, कंपनी के अंदर कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ चल रही है। तो देन पावर है आरओसी के पास, सर आरओसी या इंस्पेक्टर, ध्यान से सुनना, आरओसी या इंस्पेक्टर क्या कर सकता है, कंपनी को बोल सकता है, डिमांड कर सकता है कंपनी को या उसके ऑफिसर्स को कि आप हमें इंफॉर्मेशन दो, आप हमें डॉक्यूमेंट दो, आप हमें इंफॉर्मेशन क्या करो, एक तरह से इंफॉर्मेशन हमें प्रोवाइड करो, डॉक्यूमेंट हमें प्रोड्यूस करो, इंफॉर्मेशन दो, या फिर कोई इंफॉर्मेशन आपने ऑलरेडी दे रखी है फर्दर इंफॉर्मेशन दो, या फिर जो इंफॉर्मेशन दे रखी थी उसके ऊपर अपनी एक्सप्लेनेशन दो। बात आ रही समझ में? इंफॉर्मेशन दो और फर्दर जो आपके ऊपर एक शक पैदा हुआ है, स्क्रूटनी जो आपने डॉक्यूमेंट फाइल की थी हमारे रिकॉर्ड में आए थे, अब हम क्या करेंगे सर आपके अगेंस्ट ना हम एक INSPECTION करना चाहते हैं, हमें एक्सप्लेनेशन दो, हमें इंफॉर्मेशन दो, या कोई डॉक्यूमेंट मैं आपको बताऊंगा सर वो डॉक्यूमेंट हमें प्रोड्यूस करो, वो डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट हमें प्रोड्यूस करो, कितने दिन में करो वो भी मैं अपने ऑर्डर में आपको बता दूंगा। तो जो ऑर्डर आप मुझे फाइल करोगे उस पर फिर मैं क्या करूंगा, INSPECTION करूंगा। एंड देन मुझे लगता है INSPECTION करने के बाद कंपनी में फ्रॉडुलेंट काम चल रहे हैं, कंपनी में गड़बड़ चल रही है, तो और ऑफिसर्स को बोलेंगे आओ हमें रिप्रेजेंट करो, क्यों ना आपके अगेंस्ट एक्शन लिया जाए, क्यों ना आपके अगेंस्ट शो कॉज नोटिस फाइल करें कि सर आपने कंपनी में फ्रॉड किया है, आपकी कंपनी में सर मिस रिप्रेजेंटेशन चल रही हैं, आपकी कंपनी में मिसलीडिंग्स चल रही हैं, आपकी कंपनी में कुछ गड़बड़ चल रही है, क्यों ना आपके अगेंस्ट किया जाए। देन वो जो भी रिप्रेजेंटेशंस देंगे, बुक्स ऑफ अकाउंट रखेंगे, जो भी रिकॉर्ड्स रखेंगे, उसको हम क्या करेंगे, उसको अथॉरिटीज मेनली ध्यान रखना, INSPECTION होता है डॉक्यूमेंट्स का, इंफॉर्मेशंस का, INQUIRY फिर हम क्या करेंगे सर इसका पर्संस की होती है, हम बोलेंगे आओ हमें रिप्रेजेंट करो, हम क्यों ना आपके अगेंस्ट एक्शन ले। तो जो पर्सन अपने books of account relevant documents को लेके जब आरओसी के सामने आएगा या ना आए सामने, वहीं से अपने डॉक्यूमेंट्स भेजेगा, तो बोल दिया जाएगा कि सर उसकी INQUIRY हो गई। सर किस सेक्शन में बताया गया INSPECTION और INQUIRY का प्रोविजन? सेक्शन 206 में एंड सेक्शन 207 में बताए गए हैं INSPECTION और INQUIRY का प्रोविजन। सर इनकी रिपोर्टिंग कहां आएगी, बता रखा है चार्ट में, टेंशन मत लो, लिखने की जरूरत नहीं है। इनकी रिपोर्टिंग के लिए सेक्शन 208 बताया गया है। सर रिपोर्ट आ गई और रिपोर्ट में लग रहा है फ्रॉडुलेंट कंडक्ट की गई है INSPECTION INQUIRY के अंदर। सर रिपोर्ट के अंदर फ्रॉडुलेंट कुछ लग रहा है कि बुक्स ऑफ अकाउंट के अंदर ना घपला हुआ है, और वो बुक्स ऑफ अकाउंट हमें डर है कि कहीं ये फ्रॉड में क्या ना कर दे कि सर, सर कहीं कंपनी या उसके डायरेक्टर्स ऑफिसर्स कहीं इन बुक्स ऑफ अकाउंट को छिपा ना दे, इन बुक्स ऑफ अकाउंट को ट्रांसफॉर्म ना कर दे, म्यूटिलेट ना कर दे, टेम्पर ना कर दे, मतलब फोर्जरी ना कर दे अकाउंट्स में। तो सर 209 भी लग जाएगा। 209 क्या बोलता है सर, जो डॉक्यूमेंट जो आपकी बुक्स ऑफ अकाउंट्स वगैरह हैं उनको क्या कर लेना, सीज कर लेना, एंटर करना प्रीमाइसेस पे जाएगा आरओसी, उनके बिना बताए विदाउट एनी प्रायर नोटिस भी जा सकता है, जाएगा, उनके बुक्स ऑफ अकाउंट को सीज करेगा और सीजर करेगा, फिर उनको सीज करेगा, जब्त करेगा एंड देन अपने पास रख सकता है। और कितने दिन के लिए रखेगा सर, वन गो में 180 दिन के लिए रखेगा, उससे ज्यादा नहीं रखेगा।
अगर आपको बाद में भी फिर रिटर्न करने होंगे और बाद में लगता है कि सर हमें फिर लेने हैं तो फिर ले लो 180 दिन के लिए मैक्सिमम। लेकिन जब आप वापस दोगे ना या फिर कंपनी से लोगे तो कंपनी को आपको रीजनेबल अपॉर्चुनिटी देनी होगी कि कंपनी चाहे तो उसकी कॉपी कर ले बुक्स ऑफ अकाउंट की, कंपनी चाहे कोई इंपॉर्टेंट एक्सट्रैक्ट लेने है वो ले ले। और जब आप उनको वापस दोगे तो आपके पास भी पावर है, आप उसे कॉपी कर लो, एक्सट्रैक्ट ले लो, कहीं मार्क करके छोड़ना है कि सर इस वाले पॉइंट पे हमें डाउट था, हमने INQUIRY बिठाई है इसके ऊपर, हम आगे फर्दर और प्रोसीडिंग्स करना चाहते हैं इस चीज के ऊपर, तो वहां भी कर सकते हो आप। तो इस तरीके से सर आपका INSPECTION INQUIRY और इसका सर्च एंड सीजर चलेगा। 208 में रिपोर्ट होएगी, जो आपने INSPECTION INQUIRY किया उसकी रिपोर्ट होगी 208 में। तो ये तो है एक बेसिक प्रोसेस। अभी मैं और डिटेल में बात करूंगा, बुक से भी पढ़ाऊंगा, लेकिन उससे पहले हमें समझ में आया सर INSPECTION का मतलब तो बस डॉक्यूमेंट का, INQUIRY करने का मतलब सर उन डॉक्यूमेंट को प्रोड्यूस करने के लिए, उनको एक्सप्लेन करने के लिए हम बोल सकते हैं कि कंपनी अपने लीगल रिप्रेजेंटेटिव को, कंपनी के डायरेक्टर्स को, केएमपी को, मैनेजर्स को, एमडी को, ऑफिसर्स को, एम्प्लॉइज को बुला सकते हैं हम लोग अपने सामने, सीएस को, प्रैक्टिसिंग सीएस को, अगर सीएस नहीं है तो उनको बुला सकते हैं अपने सामने। बात समझ में आ रही है बच्चों को? सर फिर बोला गया है अगर हमें लगता है कि सर चा-, तीन ग्राउंड होंगे मेनली, मान लो INVESTIGATION करने की राइट किसके पास है, यहां तो बोला सर आरओसी के पास, INVESTIGATION करने का राइट किसके पास है जी? INVESTIGATION करने का राइट है जी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ओनली। आप कहोगे सर 213 में हमने पढ़ा था ट्रिब्यूनल के पास भी है, है ट्रिब्यूनल के पास, लेकिन ट्रिब्यूनल रिक्वेस्ट करेगी सेंट्रल गवर्नमेंट को, then central government section 210 subsection 2 के अंदर उसको अप्रूव करेगा, शेल ऑर्डर पास करेगा। बट मेन मैं बोल सकता हूं किसके पास है सर? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। तो प्रोविजन सेक्शन 210 से 229 तक किस पे लगेंगे जी? 210 से 229 तक लगेंगे INVESTIGATIONS पे। बहुत मजा आने वाला है, सारा का सारा ना आज आपका टिप्स पे होके जाएगा, मैं एश्योरेंस दे रहा हूं आपको। तो वो लगेंगे INVESTIGATIONS पे। बात आ रही है समझ में? चलो जी, अब INVESTIGATION जनरली होता है जो भी डाटा आपने कलेक्ट किया ना, INSPECTION करके, INQUIRY करके जो डाटा आया है उसका INVESTIGATION होगा, उसको और ज्यादा परखा जाएगा, उसको और ज्यादा डेप्थ में जाएगा, उसकी स्क्रूटनी होगी, उसको वेरीफाई किया जाएगा, आपके सारे बुक्स ऑफ अकाउंट के साथ जो आपने फाइलिंग्स की हैं, जो हमें इंफॉर्मेशन दी थी, सबको जांचा परखा जाएगा, एंड then उसके बेस पे आपके ऊपर ऑर्डर पास होगा। अब इस स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। फिर बच्चा बोलेगा सर हमने तो INQUIRY और ENQUIRY के बीच में डिफरेंस। सर INQUIRY का मतलब तो जनरली जो पुलिस करती है, एक लेमैन तरीके से बता रहा हूं, जो पुलिस INQUIRY करने के लिए आती है, या जो आरओसी आपकी INQUIRY करेगा डॉक्यूमेंट्स की, INSPECTION की, INSPECTION करेगा। बट ENQUIRY का मतलब जैसे आप सर रेल टिकट वगैरह के काउंटर पे जाकर INQUIRY करते हो, ENQUIRY, ENQUIRY काउंटर मतलब जो आप जाते हो जनरली जो अथॉरिटी करती है वो INQUIRY आई, और जो आप जाके, हम जाके कहीं पर अथॉरिटी पे आरटीआई वगैरह लगा के ENQUIRY, ENQUIRY। समझ में आ गया दोनों टर्म्स में डिफरेंस? एग्जाम में I N करना है, ई एन नहीं करना। एक बार मुझे इतना समझा दो कि सर हाँ, बट एक मिनट के लिए रुको, एक मिनट के लिए रुको, ये कुछ नहीं आपका मतलब, ये तो मैं रेगुलर लेक्चर में स्लाइड शेयर वगैरह बना देता हूं इसके ऊपर। तो प्रोसेस टू डिटेक्ट फ्रॉड और discrepancy in case of companies, तो एक तरह से मानना कि सर फ्रॉड है, डिस्क्रिपेंसीज कंपनी में हो रही है, तो INSPECTION INVESTIGATION हम कर लेते हैं। इधर ध्यान दो, जनरली जो मेथड ऑफ INSPECTION है, INVESTIGATION है, वो सेम है, सिमिलर इन एवरी लॉ। यही तो मैंने आपको समझाया था सर, सेबी लॉज में, फेमा में, कंपटीशन में, इनकम टैक्स में, जीएसटी में जनरली सिमिलर है। बस मेन जो डिस्क्रिपेंसी, जो चेंजेस आएंगे ना, वो किसमें आता है, थोड़ा बहुत इंस्पेक्टिंग अथॉरिटीज में चेंज आ जाएगा सर, जैसे वहां एसएफआईओ आ जाएगा कुछ स्पेशल केसेस में, तो बस अथॉरिटीज के अंदर चेंज आ जाएगा, अपॉइंटमेंट इंस्पेक्टर के अंदर चेंज आ जाएगा सर, वहां इंस्पेक्टर की पावर्स डिफरेंट हो जाएंगी, और सर पासिंग INSPECTION ऑर्डर वगैरह पास करने की जो टाइम लिमिट वगैरह वो चेंज हो जाएगी। अदरवाइज बेसिक स्ट्रक्चर सबका सेम रहेगा, बस ये इंस्पेक्टर की पावर्स और ये इनके अंदर चेंजेस आप देखोगे, आप एक्चुअली में भी चैप्टर में सर, ये जब आप नेक्स्ट क्लास में जब आप मेरे साथ देखोगे ना, आपको खुद दिख जाएगा कि सर वैसे तो सेम टू सेम है, मेहनत तो आज करी थी, खाएंगे अगली क्लास में भी उस चीज का, ये आप एग्जाम में भी होने वाला है। तो ये सारे NOTES भी मैंने बना दिए, कुछ एडिशन कर लेना, कुछ एडिशन कर लेना, वो मैंने नहीं किया आप लोगों के लिए, वो आप लोग कर लेना आज एग्जाम में, मतलब आज मैं क्लास में हाईलाइट कर दूंगा, वो चीज ऐड कर लेना। सेक्शन 211 ये बाद में देखेंगे सर, जैसे कि सेक्शन 211 में एसएफआईओ अपॉइंट करना है, उसकी पावर जैसे सेंट्रल सीबीआई होती है ना, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ INVESTIGATION, उसके जितनी ही पावर हमारी किसको दी गई है, एसएफआईओ को। जैसे क्रिमिनल लॉज में सीबीआई को अपॉइंट कर देते हैं चेक करने के लिए, इन्वेस्टिगेट करने के लिए, जैसे विजय माल्या वगैरह, जैसे हम जो सीबीआई को बोलते हैं ना, सीबीआई के पास केस चला गया, जैसे अभी वो सुशांत सिंह वाला मैटर गया था, तो जो भी उसकी वो थी गर्लफ्रेंड थी जिसको पकड़ा था वो करने के लिए, वो ड्रग्स वगैरह मामले में सीबीआई ने अब क्या किया था, आ, लेकिन कंपनीज एक्ट में जो व्हाइट कॉलर क्राइम्स करते हैं, जो बड़े-बड़े क्राइम्स हैं, व्हाइट कॉलर क्राइम्स जो मोर हीनियस नेचर के हैं, जैसे सत्यम जैसा स्कैम था, जैसे किंगफिशर का स्कैम था, आईएलएफएस का स्कैम था, डीएलएफ का स्कैम था, इन बड़े-बड़े स्कैम्स में सर जनरली कौन आता है, एसएफआईओ। वो एक तरह से सीबीआई की जितनी पावर, जैसे जनरल लॉज में सीबीआई है, वैसे कंपनीज एक्ट की सीबीआई कौन है, एसएफआईओ। बट हमें तो इससे भी ज्यादा पढ़ना है, सेक्शन 211 और two double one, two one two, तो एसएफआईओ के लिए सेक्शन 211 एंड 212 हम लोग पढ़ेंगे। एक बार ना यहां नहीं पढ़ रहे हम, ये वाला मतलब मैंने रेगुलर क्लास में फिर मैं अभी बता दूंगा आप लोगों को, बट चलो सुन लो। सेक्शन 439 क्या बोलता है सर, हमारे कंपनी में कौन कौन से ऑफेंस, हमारे कंपनीज एक्ट में जनरली सारे ऑफेंस नॉन कॉग्निजेबल माने गए हैं। जनरली सारे कंपनीज एक्ट में ऑफेंसेस हैं cognizable, non cognizable. Non cognizable मतलब विदाउट वारंट, कॉग्निजेबल का मतलब with warrant, sorry with warrant, without warrant भी उठा सकते हैं सर। इन जनरल जो नॉन कॉग्निजेबल होंगे तो पार्टीज अप्लाई करेंगे आरओसी को। आरओसी कौन अप्लाई कर सकता है, share holders, central government, SEBI, liquidator. जब ये आरओसी को बोलेंगे कि सर ऐसे ऑफेंस हो गए, देन वो एक्शन लेंगे और ट्रिब्यूनल को एप्लीकेशन लगाएंगे कि सर ये कुछ गलत हो चुका है, आरओसी ट्रिब्यूनल को एप्लीकेशन लगाएगी और उसके ऊपर एक्शन लिया जाएगा। बट हमारे सिलेबस में नहीं है, just for the sake of knowledge में बता रहा हूं। कॉग्निजेबल का मतलब क्या होगा जी, कॉग्निजेबल का मतलब मोर हीनियस नेचर के विदाउट वारंट अरेस्ट कर लो, जिसमें जनरली 2 साल से ज्यादा की सजा है।
जनरली कंपनीज एक्ट बोलता है। सेक्शन ऑल्दो कहीं पे बाइफरकेट नहीं किया, बट कंपनीज एक्ट ने बोल दिया कि सर कॉग्निजेबल का मतलब हम बोलते हैं ऐसे ऑफेंस जो सेक्शन आज ही पढ़ेंगे 212 सब सेक्शन 6 के अंदर आएंगे, आज पढ़ेंगे बहुत मजा आएगा। सर ऐसे ऑफेंस के लिए SFIO is the investigating authority. इस वाले ऑफेंस के लिए सर आरओसी के पास पावर नहीं है, चाहे भले सीजी ने एप्लीकेशन लगाई है, शेयर होल्डर ने एप्लीकेशन लगाई है, किसी ने भी एप्लीकेशन लगाई है, बट मेन अथॉरिटी कहां है? या आरओसी के पास नहीं लगानी, यहां लगानी है सर एसएफआईओ के पास। बात आ गई समझ, कहां लगानी है? एसएफआईओ नॉन बेलेबल नेचर के होंगे। अब मुझे बता दो, हाँ सर समझ में आ गया, अब आप आगे बढ़ो, अब आप आगे बढ़ो सर समझ में आ गया। दो भाई मुझे फटाफट अपना आंसर दो। हाँ सर समझ में आया, बेसिक समझ में आ गया ना INSPECTION, INQUIRY, INVESTIGATION का। अब मैं पूरे चैप्टर का स्ट्रक्चर आप लोगों के सामने लेके आ रहा हूं। देखो अभी मैंने जो आपको समझाया, यस यस, तो सब बच्चा बोल रहा है यस सर समझ में आ गया, समझ आ गया। चलो जी इधर ध्यान दो सारा बच्चा। सर INQUIRY करना, सर INSPECTION करना और INVESTIGATION, तीन टर्म्स है ना। पहले सबसे पहले होगी INQUIRY, सॉरी सबसे पहले होगी INSPECTION, ध्यान रखना सारा बच्चा, सबसे पहले होगी INSPECTION। सर कौन सा सेक्शन बोलते हैं INSPECTION के लिए? सेक्शन 206। और मैं अंदर का सबसेक्शन भी आपको लिखवा दूं सर, सबसेक्शन 3, 5 और 6। सबसेक्शन 3, 5 और 6 में बताया गया INSPECTION कौन कौन करेगा। मैं बता दूं कौन करेगा, आरओसी करेगा सबसेक्शन 3 में, सेक्शन 206 के अंदर सबसेक्शन 3 में आरओसी करेगा सर। उसके बाद आरडी, आरडी इंस्पेक्टर को अपॉइंट करेगा सबसेक्शन 5 में। सर 4 कहां गया? 4 में होगी INQUIRY, ध्यान से। फिर उधर सर सेंट्रल गवर्नमेंट कोई by way of special order या फिर जनरल ऑर्डर क्या कर देगा, स्पेशल या जनरल ऑर्डर से किसी भी रेगुलेटर को बोल देगा, रेगुलेटरी अथॉरिटी को बोल देगा, स्टेचुरी अथॉरिटी को बोल देगा, रेगुलेटरी नहीं बोलेंगे, स्टेचुरी अथॉरिटी को। किसको बोल देगा जी? स्पेशल या ऑर्डर से स्टेच्यूटरी अथॉरिटी को बोल देगा कि सर आप इसके अगेंस्ट क्या करो। जैसे पहले यहां पे भी पावर तो सीजी की थी, लेकिन सीजी ने पावर आरडी को डेलीगेट कर दी थी, सीजी ने पावर आरडी को डेलीगेट कर दी। अब आरडी किसी भी इंस्पेक्टर को अपॉइंट कर देगा। यहां सीजी ने एक तरह से by way of special order या जनरल ऑर्डर को कुछ भी अपनी पावर डेलीगेट किसको कर दी, स्टेच्यूटरी अथॉरिटी को। और स्टेच्यूटरी अथॉरिटी को बोल दिया सर आप एक काम करो, आप है ना INSPECTION कर लो इस कंपनी के अगेंस्ट या इस अथॉरिटी के अगेंस्ट, आप INSPECTION कर लो। बात आई समझ? क्या बोल दिया मैंने? आरओसी खुद से भी कर सकता है सबसेक्शन 3 में। सर आरडी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है, सेंट्रल गवर्नमेंट की पावर आरडी को डेलीगेट कर दी गई है और आरडी क्या करेगा, इंस्पेक्टर को अपॉइंट करके करवा सकता है। तीसरी, central government by way of general या स्पेशल ऑर्डर किसी भी स्टेचुरी बॉडी, अब स्टेचुरी बॉडी का मतलब कोई भी हो सकता है, एसएफआईओ, आईसीआई, आईसीएसआई, कोई भी, कोई भी स्टेचुरी बॉडी किसी को भी बोल सकता है कि sir this one is for professional, yes ये प्रोफेशनल की क्लास है जी, तो किसी को भी बोल सकता है कि सर आप आओ और आप क्या करो जी, इसके अगेंस्ट ऑफेंस बेसिकली क्या कर सकते हो, इसके अगेंस्ट INSPECTION कर लो। सर सबसेक्शन 4 में हम क्या पढ़ेंगे, INQUIRY। अभी मैं पढ़ाऊं, मतलब आपको दिखा दिया, अभी मैं इसको एक बार रब कर रहा हूं सो that कि आप मेरा पर्पस आप लोगों को दिखे। अब इधर ध्यान दो सर, इंस्पेक्टर को अपॉइंट करेंगे या आरओसी को? यहां मैंने ना ज्यादा नहीं जोड़ा, जोड़ना चाहें तो यहां आप लोग क्या जोड़ सकते हो सर, इंस्पेक्टर, आरओसी या स्टेचुरी अथॉरिटी। स्टेचुरी अथॉरिटी कौन? Appointed by central government. Sir central government ने अपॉइंट किया है। इंस्पेक्टर को किसने अपॉइंट किया था सर? आरडी ने। लेकिन अल्टीमेटली क्या तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने था ना। अब स्टेचुरी अथॉरिटी को बोल सकते हैं सर, स्टेचुरी अथॉरिटी क्या करेगी सर, अपॉइंट करेगी। ठीक है जी, बात आ गई समझ, बढ़े आगे। अब क्या होगा जी, ये 206 में और 207 में, अब 206 का भी मैंने आपको समझा दिया। अब इधर ध्यान देगा सारा बच्चा, इधर ध्यान देगा सारा बच्चा। हम बोल रहे हैं सर जो INQUIRY है ना वो 207 में भी हो सकती है। अभी मैं बताऊंगा 207 का पर्पस। इन जनरल INQUIRY करता है आरओसी। इन जनरल INQUIRY कौन करेगा जी? ROC. ROC. But central government को अगर एक बैठे बैठे खारिश होना दिमाग में, 206 का सबसेक्शन 4 का फर्स्ट प्रोवाइजो, इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट के बैठे बैठे दिमाग में ना खारिश हुई, अरे यार किसी भी आरओसी को बोल दिया या इंस्पेक्टर को डायरेक्ट कर दिया, सर आप INQUIRY करोगे, INSPECTION करोगे किसकी? कंपनी की। तो इन जनरल तो आरओसी करता है। कब करेगा आरओसी? जब सबसेक्शन 1 में या सबसेक्शन 3 में INSPECTION करे, INVESTIGATION कर, INSPECTION करने के बाद उसको लगता है कि सर मुझे करनी चाहिए। अभी मैं बताऊंगा, दिखाऊंगा जब सेक्शन पढ़ाऊंगा, जब बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। तो सेंट्रल गवर्नमेंट के कहने पे भी INSPECTION INQUIRY हो सकती है। इन जनरल आरओसी खुद से करता है, ठीक है। हो सकता है सेंट्रल गवर्नमेंट इसको भी बोल दे और इंस्पेक्टर को भी बोल सकता है, कोई बात नहीं। सर 206 और 207 में INSPECTION और INQUIRY सब बच्चों को समझ में आ गया। अब कैसे कब करनी है यह मैं आपको बताऊंगा। सर पब्लिक इंटरेस्ट में करनी है, एसआर पास कर दिया कंपनी ने, स्पेशल रेजोल्यूशन पास कर दिया कंपनी ने, जब करनी है। और कब करनी है सर? कंपनी को बेसिकली एक और मैं इसमें प्रोविजन आपको बताऊंगा सर, एसआर पास कर दिया तब करनी है, किस बेसिस पे करनी है, सारी की सारी हम लोग आज बात करेंगे, ठीक है। तो चलो एक बार, चलो जी, राम राम जी, जो भी हो आप बच्चे, इतना समझ में आ गया। अब बोल रहे हैं सर ये INSPECTION INQUIRY की ना जो रिपोर्ट बनेगी ना, रिपोर्टिंग होगी, prepare a report and submit to the central government. Sir ये रिपोर्ट बनाएंगे और सबमिट करेंगे किसको? Central government. तो रिपोर्टिंग कहां होगी? मैंने जो आपको बताया था 208 में। सर तो 208 में जो रिपोर्टिंग होगी ना, INVESTIGATION जो हो रही है ना, एक ग्राउंड ये भी है इसका, जो 208 में INSPECTION INQUIRY की रिपोर्ट बन के आई, इस बेस पे भी INVESTIGATION हो सकती है। एसआर पास कर दिया तो भी INVESTIGATION हो सकती है। और लास्ट में आपको बताऊंगा सर कि अगर पब्लिक इंटरेस्ट में है तो भी INVESTIGATION हो सकती है। बताऊंगा अभी INVESTIGATION के पॉइंट को थोड़ा सा होल्ड रखते हैं। एंड then अगर लगता है सर INSPECTION INQUIRY करने के बाद रिपोर्ट में देख के लगता है कि सर कंपनी या उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के एमपी अपने अकाउंट्स को क्या कर सकते हैं, ऑल्टर कर देंगे, टेम्पर कर देंगे, तो सर्च एंड सीजर का ऑर्डर भी आ सकता है 209 में। कब? INSPECTION INQUIRY के लिए। बात समझ में आ गई? इतना समझ में मोटा मोटी ऊपर ऊपर से आ गया सब बच्चे को। सर फिर मैं आप लोगों को लेके चलूंगा, एक बार पहले मैं इंस्पेक्ट INQUIRY पूरा करता हूं, फिर मैं दोबारा इस चार्ट पे लेके आऊंगा आपको INVESTIGATION पे, फिर मैं बताऊंगा सर INVESTIGATION सेंट्रल गवर्नमेंट कर सकता है या ट्रिब्यूनल कर सकता है। सर ट्रिब्यूनल के पास पावर है 213 में, लेकिन ट्रिब्यूनल तभी करेगा तब only when final order made by the CG. Tribunal ने बोल दिया सीजी को सर प्लीज कर दो। सेंट्रल गवर्नमेंट जब इसको अप्रूवल देगा 210 सबसेक्शन 2 में तभी होगा, और सेंट्रल गवर्नमेंट एक्चुअली में अगर ऑर्डर आया तो शेल करना पड़ेगा, सीजी इसको ऊपर अप्रूवल दे देगा, एंड देन सेंट्रल गवर्नमेंट एक या एक से ज्यादा इंस्पेक्टर को अपॉइंट करता है तब INVESTIGATION होगा। बट मैं अभी वहां नहीं लेके जा रहा हूं, अभी कंफ्यूज नहीं कर रहा हूं अपने बच्चों को। अभी मैं क्या कर रहा हूं सर, INQUIRY और INVESTIGATION अप टू 209 तक सब बच्चों को टिप्स पे करवा रहा हूं। बात आगे समझ में? अभी जो मैं आप लोगों को लेके चल रहा हूं जी, सेक्शन 206, 7, 8 एंड 9, इनको बिल्कुल टिप्स पे करवा रहा हूं सब बच्चों के। चलो फटाफट, जिस बच्चों के पास रेगुलर बुक है अच्छी बात है, जिसके पास नहीं है कोई बात नहीं, ई बुक सब बच्चों के पास है, ई बुक खोल सकता है अपनी, अदरवाइज जो भी आपके पास रेगुलर बुक होगी मुझे नहीं पता। अगर स्टेचुरी अथॉरिटी दी है ना एसएफआईओ को तो करेगा, अदरवाइज एसएफआईओ के पास पावर नहीं है। एसएफआईओ के पास INVESTIGATION करने की पावर है। अदरवाइज अगर आ, अभी मैं केस दिखाऊंगा, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेचुरी अथॉरिटी को स्पेशल जनरल ऑर्डर देता है, SFIO is a statutory authority, अगर उसको ऑर्डर देता है तो करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। ठीक है, अब इधर ध्यान दो, इधर ध्यान देगा सारा बच्चा सर सेक्शन 206 के ऊपर।
देखो ये ना इस बार आईसीएसई ने बड़ा लाजवाब काम किया, मेरी मेहनत नहीं है, कभी आप मेरी मेहनत सोचो। पावर अलॉटेड, आरओसी के पास कहां कहां पावर दी गई है, इन इन सेक्शन में आरओसी के पास पावर है, क्या क्या करने की पावर है, ये लास्ट में देखना चैप्टर के बाद जब आप पढ़ लो ना, उसके बाद मेरी बुक खोल के देखना, ई बुक या कोई भी बुक जो भी पास हार्ड कॉपी बुक हो, आपको ना बिल्कुल टिप्स पे हो जाएगा पूरा का पूरा चैप्टर, अगर आपने पहले पढ़ा है तो। अदरवाइज आपको लेबर लगानी पड़ेगी, मेहनत करनी पड़ेगी। इधर ध्यान दो सारा। सर सेक्शन 206 में अभी मैंने आपको बताया था INSPECTION करने की पावर है, तो आपको power to call books, information, record. मैंने ना आपको इससे पहले एक चीज और पढ़ाना चाहता हूं, इधर ध्यान दो। कैसे सर? आरओसी क्या करेगी? आरओसी कॉल, can call कर सकते हैं, सबसेक्शन 1 में बोल रहा हूं, can call, subsection 1 में क्या बोल रहा है 206 के, can call written notice के थ्रू आपसे क्या मंगवा सकती है, इंफॉर्मेशन या एक्सप्लेनेशन फर्निश करने के लिए बोल सकते हैं कंपनी को और उसके ऑफिसर्स को, कंपनी को और उसके ऑफिसर्स को बोल सकती है, ठीक है, डॉक्यूमेंट्स को प्रोड्यूस। बात आ रही समझ में? Sir ROC can call by way of written notice company को और उसके ऑफिसर्स को बोल सकती है कि सर कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी एक्सप्लेनेशन हमें फर्निश करो, इंफॉर्मेशन एक्सप्लेनेशन होते हैं फर्निश, या सर कोई भी डॉक्यूमेंट हमारे सामने प्रोड्यूस करो if provided, अगर बोला गया है तो। मॉड्यूल से कर लो आशीष, अब मुझे नहीं पता कि मॉड्यूल आपके पास कौन सा है और उसमें किस तरीके से आपको बना के दिया गया है। जो जैसे मैंने अपनी बुक के अंदर पूरा प्रॉपरली मतलब हर चीज मैनेज्ड फॉर्म में की है, मुझे नहीं पता आपके मॉड्यूल में कैसे है, क्योंकि बट ऑब्वियस है मॉड्यूल में इस तरीके से तो नहीं दिया होगा जैसे मैंने बुक में दिया है। तो डॉक्यूमेंट मंगवा सकती है या फिर इंफॉर्मेशन और एक्सप्लेनेशन मंगवा सकते हैं। डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस होते हैं, फर्निश होते हैं। Then अगर ऐसा हुआ तो सबसेक्शन 2 बोलता है सेक्शन 206 का, is bound, company और उसके ऑफिसर बाउंड है सर टू प्रोवाइड इंफॉर्मेशन या डॉक्यूमेंट। ध्यान से सुन लो, फिर सेक्शन पढ़ाऊंगा तो लड्डू लगेगा। कंपनी और उसके ऑफिसर सर बाउंड है, अगर उनको नोटिस आया है इंफॉर्मेशन, एक्सप्लेनेशन या डॉक्यूमेंट देने के लिए बाउंड है। जो उन्होंने इंफॉर्मेशन और डॉक्यूमेंट दिए if provided, अगर वो कर देते हैं तो information is provided by the company, जो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रही है कंपनी ने वो कंप्लीट है और करेक्ट है, पहली कोर्स तो ये। दूसरी बात if not, sir अगर वो प्रोवाइड नहीं करती, पहली बात है प्रोवाइड कर देती है, नहीं करती, तो क्या होगा?
पेनल्टी भी हो सकती है सर एक लाख रुपए तक की, और पांच सौ रुपए पर डे, एक लाख रुपए की तक की नहीं, एक लाख रुपए की पेनल्टी और पांच सौ रुपए पर डे जब तक आप इंफॉर्मेशन या एक्सप्लेनेशन या डॉक्यूमेंट नहीं दोगे। या फिर थोड़ा सा और मेहरबान हो सकती है आरओसी आपके ऊपर, बोल सकते हैं कि सर दोबारा से बोल सकते हैं कि डिमांड इंफॉर्मेशन अगेन, हो सकता है सर मेरा नोटिस आप लोगों ने इग्नोर हो गया हो गलती से इधर उधर, आप है ना मुझे इंफॉर्मेशन या डॉक्यूमेंटेशन दोबारा से सेकंड नोटिस के through, by way of further notice, second notice के थ्रू, रिटर्न नोटिस के थ्रू, कि हमने आपको पहले भी नोटिस दिया था, अब लास्ट रिमाइंडर दे रहे हैं, दे दो। सर जो आपने पहले दी थी इंफॉर्मेशन वो कंप्लीट थी, करेक्ट थी, तो बात क्या हो गई, खत्म। यहां एक बार खत्म नहीं, रुक जाओ। दूसरी बात, आपने नहीं दी या आपने दी और वो एक्यूरेट थी, कंप्लीट थी, आपने दी इंफॉर्मेशन नोट प्रोवाइडेड, आपने नहीं दी, इनकम्प्लीट दी लेकिन वो कम थी। तीसरी बात, इनएक्यूरेट थी, गलत दी, इनकम्प्लीट दी, इनएक्यूरेट दी। अब क्या होगा जी, आरओसी will again, फिर भी क्या हो सकता है, देखो तीन बातें हैं, तो नहीं दी, इनकम्प्लीट दी, इनएक्यूरेट दी, then ROC will again demand information and document किसको, फिर दोबारा यहां। और जब दी तो सर मान लो कंप्लीट एंड एक्यूरेट हो गई, तो एक बार मना कर दिया, दी कम दी या गलत दी, पूरी दे दी और वो सारी की सारी सही निकली, करेक्ट निकली। अब उन इंफॉर्मेशन के बेस पे अगर आपने फिर भी नहीं दी, फिर भी मांग रहा और नहीं दिया आपने, और दे भी दी, फिर भी एक लाख रुपए तो देने ही देने पड़ेंगे और पांच सौ रुपए भी देने पड़ेंगे हर दिन के। अगर आपने मांगी इनकोरेक्ट दी तो ये सारा तो होगा ही होगा, ये तो पेनल्टी लगेगी लगेगी। अब बोला जा रहा है अब जो भी इंफॉर्मेशन आपने फर्निश की थी, डॉक्यूमेंट दिए थे, on the basis of which, उनके बेस पे आरओसी को लगता है, आरओसी ने कंक्लूड किया क्या फ्रॉड हुआ है, अनलॉफुल एक्ट हुआ है, वॉयलेशन हुआ है, और कोई भी कंप्लेंट आप लोगों के अगेंस्ट पेंडिंग थी और इस चीज के बारे में कहीं पे पब्लिक में नॉलेज ही नहीं है, सर कुछ ना कुछ अनफेयर प्रैक्टिसेस कंपनी ने की है, अफेयर्स कंपनी गलत है, ऑफिसर इन डिफॉल्ट, तो जो उस केस में ऑफिसर इन डिफॉल्ट होगा shall be liable under 477, sir fraud के लिए लायबल होगा और उसको शो कॉज नोटिस दिया जाएगा, क्यों ना आपके अगेंस्ट फ्रॉड की प्रोसीडिंग सेक्शन 447 448 में ली जाए। और सर आरओसी या जो भी इंस्पेक्टर होगा will conduct an inquiry. Sir inspection हो गई ना, अब INQUIRY करेगा, और INQUIRY कहां करता है जी, 206 सब सेक्शन 4 के अंदर, या फिर अभी आप देखोगे 207 के अंदर भी कर सकता है, लेकिन वो खुद से नहीं करेगा। 207 में जब सेंट्रल गवर्नमेंट अगर ऑर्डर देती है तो ही करेगा, बट फिलहाल के लिए 206 सब सेक्शन 4 की मानो। इतनी आ गई सारे बच्चों को बात समझ। अब बोला गया sir opportunity of being heard देंगे, प्रोवाइड करेंगे, बताओ भाई, लेकिन INQUIRY करने से पहले आपको ना reasonable opportunity of being heard दी जाएगी। बताओ आपके अगेंस्ट क्यों ना एक्शन लिया जाए, बताओ जी बताओ आपके अगेंस्ट क्यों ना एक्शन लिया जाए। अब हमने बोला सर आरओसी या इंस्पेक्टर ऐसे नहीं करेगा। देखो आरओसी या INQUIRY जो हम करते हैं ना, जो INSPECTION करते हैं, अब जो INSPECTION करते हैं उस, चलो मैं सेक्शन में दिखाता हूं आप लोगों को, फिर आप समझ जाओगे, क्योंकि मैं यहां बार बार बताऊंगा, आप लोग बार बार समझोगे, फिर वहां जाके फिर आपको डबल डबल टाइम लगेगा, मेहनत लगेगी।
इधर ध्यान देंगे, कॉल फॉर इंफॉर्मेशन एक्सप्लेनेशन हो चुका है। Where on scrutiny, sir check करने के बाद कोई भी डॉक्यूमेंट जो आपने फाइल किए थे, रिटर्न फाइल की थी, फॉर्म फाइलिंग की थी, डिस्क्लोजर दिए थे, जो भी आपने दिए थे, कंपनी ने कोई भी इंफॉर्मेशन रिसीव्ड हुई थी किसको सर, आरओसी को। The registrar is of the opinion that any further information और एक्सप्लेनेशन चाहिए सर आपसे देनी पड़ेगी, company is necessary, he may written notice देके आपको रिक्वायर द कंपनी। तो सर आपको बोल सकता है कि हमें आपके डॉक्यूमेंट्स को INSPECTION करना है, आप इंफॉर्मेशन दो। INSPECTION का आएगा रिटर्न में। To furnish information writing explanation, to produce document with such reasonable time as may be specified by the notice. तो नोटिस में लिखा होगा सर उतने दिन में आपको देना होगा, फर्निश करना होगा। Duty of the company to furnish information, ध्यान से। अब कंपनी, मैंने बताया था ना बाउंड होगी कंपनी, अरे भाई साहब बाउंड सबसेक्शन 2, सब कुछ टिप्स पे हो जाएगा आज, गारंटी है। On the receipt of the notice under subsection 1, it shall be the duty of the company and of its officer, दोनों की concern to furnish such information explanation to the best of their knowledge and power. ध्यान से मैंने पावर रेड को इसलिए किया है, यहां पावर वाला नहीं आएगा इसलिए मैंने पावर को किया है। And to produce the document to the registrar within the specified time और एक्सटेंडेड टाइम। हो सकता है आरओसी आपको एक्सटेंडेड टाइम भी दे दे, आप एक बार में नहीं कर पाए तो। पास्ट एम्प्लॉइज, ये कुछ भी नहीं है, प्रोवाइजो बोलता है इसी का सेकंड का। सर अगर वो एम्प्लॉय अब कंपनी में नहीं है, पास्ट में जब वो था और उस टाइम पे कुछ गलत हुआ था, तो वो इंफॉर्मेशन भी आपको अगर देने के लिए बोलता है ना, तो सर जो भी आपकी नॉलेज में है वो दो, क्योंकि पावर तो अब आपकी है ही नहीं, आप करंट एम्प्लॉय तो हो ही नहीं, पास्ट एम्प्लॉय थे, तो आपके पास कहां से वो रिकॉर्ड आए। तो जो भी आपके पास इंफॉर्मेशन में जो चीज थी आपको फिर भी देनी पड़ेगी। ये मैं नहीं पढ़ा रहा हूं, बाद में देख लेना। अब से ध्यान देगा सारा बच्चा। सर सबसेक्शन 5 3 5 6 4 कहां है जी? सर 4 आप भूल गए, नहीं, 4 के अंदर है INQUIRY. तो INSPECTION सेक्शन 206 सबसेक्शन 3 5 6 के अंदर क्या बोला गया, कौन करेगा? 3 सर्कमस्टांसेस INSPECTION करने के may be ordered by ROC under section 206 subsection 3 में, by RD under power delegated to it by the central government. RD के पास अपनी पावर नहीं है, डेलीगेटेड पावर है जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने दी है। सीजी ने पावर तो सीजी की थी, सीजी ने पावर डेलीगेट कर दी किसको? आरडी को। देन आरडी किसको इंस्पेक्ट, किसको अपॉइंट करेगा? इंस्पेक्टर को। आ जाओ जी इंस्पेक्टर जी, आप एक काम कीजिए, आप INSPECTION कर लीजिए अकाउंट का, INSPECTION कर लीजिए जी। और फिर सेंट्रल गवर्नमेंट क्या कर सकता है sir? By way of special order या by way of general order किसको? स्टैट्यूटरी अथॉरिटी को पावर देगा। INSPECTION by statutory authority, authority authorised by the central government by general या स्पेशल ऑर्डर। बात आ गई समझ? बात आ गई समझ? चलो जी फटाफट से। INSPECTION order by the registrar subsection 3 में आरओसी कब देगा? तीन बातें होंगी। जो आपने इंफॉर्मेशन फाइल करनी थी आपने फाइल नहीं की, और टाइम पे फाइल नहीं की, टाइम पे फाइल नहीं की, जितने दिन बोले गए थे एक्सटेंडेड टाइम दिया गया था जब भी आपने फाइल नहीं की।
इफ आपने फाइल की लेकिन सर वो इनएडिक्वेट फाइल की, जो मैंने आपको बताया था। तीसरी बात, फाइल की पूरी की पूरी फाइल की लेकिन आरओसी सेटिस्फाई नहीं हुआ जिस तरीके से आपने अपने अफेयर्स को कंडक्ट किया है बुक्स ऑफ अकाउंट में और कंपनी को, और जो उसने डिस्क्लोजर देने चाहिए थे सर वो सारे के सारे डिस्क्लोजर फेयरली आपने अपने अकाउंट्स में नहीं दिए हैं, वो सारी इंफॉर्मेशन आपने डिस्क्लोज नहीं की है जो आपको देनी चाहिए थी अपने अकाउंट्स में, और जो आपने हमारे पास फाइल किया है वो अलग है, आपके अकाउंट्स अलग मेंटेन हुए हैं। अगर ऐसा कुछ पाया जाता है तो अनदर रिटर्न नोटिस से शो कॉज नोटिस हो गई, बताया था ना आपको, एक और नोटिस आएगा, कारण बताओ, show cause notice, call on the company to produce his inspection. Sir हम आपकी INSPECTION करने के लिए आ रहे हैं, जो आपसे इंफॉर्मेशन मंगवाई थी सर अगर आपकी नहीं हुई तो हम आपकी INSPECTION करने के लिए आ रहे हैं। Such further books of account, और हम चाहते हैं और बुक्स ऑफ अकाउंट दिखाओ, बुक्स दिखाओ, पेपर्स दिखाओ, एक्सप्लेनेशन दो as he may require at, बोला था ना सर INSPECTION होगी बुक्स ऑफ अकाउंट वगैरह की, at such place and at such time, उस दिन और उतने टाइम में आने वाले हैं, he may specify in the notice, notice के अंदर डाल देंगे, नोटिस में डाल देंगे। और बोला गया सर कुछ भी नहीं, ये वाला पढ़ते रहना आप, रिकॉर्डिंग द रीजन, भाई हमने ऐसा क्यों बोला, ये रिटर्न नोटिस का रीजन भी देंगे कि हमें ऐसा क्यों लगा कि आपके अकाउंट्स में घपला हो रहा है या आपने इंफॉर्मेशन प्रॉपरली नहीं दी है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने पावर सेट किसको दे दिया सर, डायरेक्ट INSPECTION की पावर दे दी गई है सर बुक्स ऑफ पेपर वगैरह इंस्पेक्टर को, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये पावर किसको डेलीगेट कर दी गई है, आरडी को। तो आरडी किसको अपॉइंट करेगा, इंस्पेक्टर को। इंस्पेक्टर क्या करेगा सर, इंस्पेक्ट करेगा किसको, बुक्स ऑफ अकाउंट्स को, डॉक्यूमेंट्स को। बात आगे समझ, बहुत बात बता, बता चुका हूं सेम चीज। सबसेक्शन 6 में सर सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करेगा, जनरल या स्पेशल ऑर्डर के थ्रू स्टैच्यूटरी अथॉरिटी को क्या कर देगा सर, पावर असाइन कर देगा कि आओ सर आप अब क्या करोगे, कंपनी का क्या कर लो आप। स्टैच्यूटरी अथॉरिटी कौन हो सकती है सर, कोई भी, INSPECTION कर लो, डन ना। INQUIRY ध्यान से पढ़ना इंपॉर्टेंट है। INQUIRY section 206 subsection 4, if on the registrar, sir ROC कर रहा है सिर्फ INQUIRY यहां, सेटिस्फाई हो जाए on the basis of information, जो भी इंफॉर्मेशन अवेलेबल की गई है आफ्टर INSPECTION, INSPECTION करने के बाद जो भी इंफॉर्मेशन मेरे सामने आई है विद और फर्निश टू हिम, जो उसके सामने आई है, फिर जो उसको फर्निश की थी ना पहले, या जो फर्निश की गई थी अंडर सबसेक्शन 1 में की थी या सबसेक्शन 3 में की थी, जो आपने INSPECTION में की है, या फिर सर जो INSPECTION से पहले आपने अकाउंट्स मंगवाए थे, कॉल फॉर अकाउंट्स किए थे, वो कॉल, कॉलिंग अकाउंट्स किया था उसमें ऑन रिप्रेजेंटेशन, INQUIRY में मैंने बोला था ना सर रिप्रेजेंटेशन भी मंगवाएंगे, सिर्फ अकाउंट नहीं, आप अपने ऑफिसर्स को भेजो हमारे सामने, representation made to him by any person that the business of the company is being carried on for a fraudulent और अनलॉफुल पर्पस। सर जो भी रिप्रेजेंटेशन दी थी उसको देखने के बाद, अकाउंट्स को, इंफॉर्मेशन को देखने के बाद लगता है कि सर आपने अपने अकाउंट से अनफ्रॉडुलेंटली और अनलॉफुली आप लोगों ने अपने अकाउंट्स को और कंप्लायंस नहीं किया सर कंपनीज एक्ट के प्रोविजंस का, इस दिस एक्ट, इस एक्ट के प्रोविजंस का आपने कंप्लायंस नहीं किया। और या फिर लास्ट चीज क्या है सर, आपने शेयर होल्डर्स के, अपने इन्वेस्टर्स के ग्रीवियंसेस को प्रॉपरली हैंडल नहीं किया था। तो ये अगर सारी चीजें दिख जाती हैं तो INQUIRY का ऑर्डर आरओसी दे सकता है।
अब रिटर्न ऑर्डर देगा, कॉल करेगा कंपनी को, सर राइटिंग में इंफॉर्मेशन दो, एक्सप्लेनेशन दो मैटर्स की, और इतने दिन में दो, और INQUIRY करेगा फिर सर आपकी as deemed fit after providing company a reasonable opportunity of being heard. Sir सब केसेस में रीजनेबल अपॉर्चुनिटी देनी पड़ेगी, आपकी INQUIRY हो जाएगी। मैं डेली बोल रहा हूं आदित्य चौहान की नोटिफिकेशन नहीं आती है, क्योंकि जिस टाइम ना लाइव चलता है ना चैनल पे, एक और लाइव चल रहा था उनका संजीव सप्रा सर का, आप लोगों को नोटिफिकेशन का वेट क्यों करना है? मतलब एक बात बताओ, आप जब face to face classes join करते हो तो क्या डेली के डेली आपको फोन करके बोला जाता है आ जाओ भाई आ जाओ क्लास स्टार्ट हो गई है? आप लोगों की ड्यूटी बनती है साढ़े आठ बजे, पांच मिनट आगे पीछे आठ पैंतीस आठ चालीस तक आप लोगों को देखना चाहिए कि सर क्लासेस स्टार्ट हो गई है कि नहीं हुई है क्लास स्टार्ट। तो आपको डेली साढ़े आठ बजे गवर्नेंस एमडब्ल्यूएफ टीटीएस आपको आठ बजे, मतलब सॉरी डेली आठ बजे गवर्नेंस एमडब्ल्यूएफ और आठ बजे ही एमडब्ल्यू टीटीएस में आपको CORPORATE DISPUTE के लिए आना होगा अपने आप से बिना नोटिफिकेशन। या मैं डेली बोल रहा हूं, मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, विवेक सर का कर लो, व्हाट्सएप पे मैसेज कर दो। यार हम डेली की डेली कोई वहां पे ऐसे मतलब लाइव चैट नहीं कर रहे हैं बैठ के कि आप लोगों का टाइम डिस्टर्ब होगा, वहां आपको सारी नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी और फिर वहां से आप ज्वाइन कर लो, ठीक है। Provided that the central government, तभी तो यहां बच्चा लाइव कम आ रहा है। मेरी क्या सबसे बड़ी दिक्कत ही क्या हो रही है कि इस टाइम सबका लाइव होता है, बच्चों को नोटिफिकेशन नहीं जाते, बच्चा बाद में देखता है। अभी मेरे को दिखेंगे 700-800 व्यूज हैं वीडियो के बाद, एंड then next day मुझे दिखेंगे सर 1200-1300 व्यूज हैं, सीधे डबल हो जाएंगे, क्योंकि बच्चा बाद में अपनी कन्वीनियंट के अकॉर्डिंग देख पा रहा है, बच्चा खुद से आ नहीं रहा है साढ़े आठ बजे। तो आपको डेली साढ़े आठ बजे चेक करना होगा, ठीक है जी। सारे बच्चों को बोल रहा हूं मैं, पर्टिकुलरली आपको नहीं बोल रहा हूं, सब बच्चों को बोल रहा हूं। अब देखो ये वाला पॉइंट ध्यान से, provided central government may if it is satisfied, उसको लगता है that the circumstances so warrant, circumstances ऐसे बन गए हैं, डायरेक्ट कर सकता है आरओसी को भी या इंस्पेक्टर को अपॉइंट कर सकता है बाय it, या तो आरओसी को बोल सकता है या खुद से इंस्पेक्टर को अपॉइंट कर देगा for the purpose to carry out the inquiry under this section. Sir inquiry के लिए, वो तो INSPECTION के लिए था, INQUIRY के लिए भी सीजी आ सकता है, मैंने आपको जो समझाया था 206 के सबसेक्शन 4 के प्रोवाइजो में, फर्स्ट प्रोवाइजो में। और सर प्रोवाइजो 2 क्या बोलता है, अगर कोई भी दिखता है कि सर कोई भी ऑफिसर, अ, फ्रॉड, कोई भी ऑफिसर है जो जिसने मिसकंडक्ट किया, जो अनफ्रॉडुलेंट या अनलॉफुल लॉ प्रैक्टिसेस कर रहा था कंपनी में, तो उसके अगेंस्ट 447 का फ्रॉड का केस, जो चार्ट में दिखाया था आपको, फ्रॉड का केस, ये दिखाया था ना आपको ये, ठीक है जी। अब बोला गया सर, अब जो भी इसको नहीं मानता, मतलब जो भी आरओसी के इसको, इसके आरओसी के इस ऑर्डर को INSPECTION INQUIRY INVESTIGATIONS को कंप्लाई नहीं करता है, तो क्या हो, बोला गया सर 206 को एनफोर्स करने के लिए कंपनी को और उसके ऑफिसर्स के ऊपर पेनल्टी पनिशमेंट है by way fine, criminal penalty है, फाइन है, पेनल्टी नहीं है, criminal, criminal up to may extend to 1 lakh, 1 lakh रुपए तक का। और अगर वो कंटिन्यू रहता फेलियर, एडिशनल 500 रुपए पर डे, जब तक आप सर वो इंफॉर्मेशन वगैरह प्रोवाइड नहीं करोगे, जब तक आप to make good the default, जब तक आप अपने डिफॉल्ट को सही नहीं कर दोगे, जब तक आपको डेली बेसिस पे सर पाँच सौ, पाँच सौ रुपए का फाइन लगता रहेगा। समझ में आ रही है बात?
अब सर उसी सेक्शन के कॉन्टिन्यूटी में देखना, ये इसी सेक्शन की कॉन्टिन्यूटी में देखना, सब उस फर्स्ट प्रोवाइजो की 206 सबसेक्शन 4 के प्रोवाइजो की कॉन्टिन्यूटी में देखना। वे रजिस्ट्रार और inspector calls for books of accounts और other records and papers, it shall be, although ना उसके साथ भी देखना और INSPECTION वाला जो आरओसी और उसको करना था ना इंस्पेक्टर, उसके साथ भी देखना, क्योंकि बोला गया INSPECTION के लिए भी है और INQUIRY के लिए भी। INQUIRY के लिए तो मैं प्योरली बोलूँगा सर इस वाले के लिए बस जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने पावर दी है, अदरवाइज सर इंस्पेक्टर के पास पावर ही नहीं आती, आरओसी के पास तो सुओ मोटो पावर भी है। Duty of every director, officer और अदर एम्प्लॉय की क्या ड्यूटी बनती है सर? सारे के सारे डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस करेगी रजिस्ट्रार को, इंस्पेक्टर को, और ड्यूटी बनती है सर उनको जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए वो सारे की सारी इंफॉर्मेशन देगी। Shall render all assistance, sir सारे की सारी हेल्प करेगी आरओसी को, इंस्पेक्टर को, जो भी हेल्प उनके, मैं बोल सकता हूं सर उनके पावर में है, वो सारे की सारी हेल्प करने की ड्यूटी बनती है। रजिस्ट्रार और इंस्पेक्टर मेकिंग INSPECTION और INQUIRY अंडर सेक्शन 206। इधर ध्यान दो एक बार, चार्ट में ध्यान दो, फिर आप पढ़ना वहां। ड्यूटी क्या बनती है जी? सेंट्रल गवर्नमेंट ने सेक्शन 207 में बोलते हैं डायरेक्ट कर सकता है। देखो मैंने यहां डाल दिया, ऑल्दो था नहीं, बट मैंने अपनी प्रेडिक्शन आरओसी को भी और इंस्पेक्टर को भी। अब देखो आरओसी के पास तो सुओ मोटो भी थी, या तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोल दी या सुओ मोटो, INSPECTION की और INQUIRY की पावर थी। सेंट्रल गवर्नमेंट ने सर इंस्पेक्टर को या तो INSPECTION की पावर दी है या INQUIRY की पावर दी है। INQUIRY की पावर के लिए मैंने बताया आपको प्रोवाइजो में देगा, फर्स्ट प्रोवाइजो में, किसके, सेक्शन 206 सब सेक्शन 4 के। अब उसको देखो फर्स्ट प्रोवाइजो के अंदर दी तो वो अब दे सर, और आरओसी ने इंस्पेक्टर ने आपसे इंफॉर्मेशन डॉक्यूमेंट मांगे INSPECTION करने के लिए, INQUIRY करने के लिए। ऑफिसर, डायरेक्टर, एम्प्लॉइज जो भी है कंपनी के are bound to provide information और डॉक्यूमेंट, प्रोवाइड इंफॉर्मेशन और प्रोड्यूस डॉक्यूमेंट। आरओसी या इंस्पेक्टर का राइट बनता है, right to demand copies of copies of registered and records. Sir जो भी आपके रजिस्टर है, रिकॉर्ड्स आपसे मांग सकते हैं, डिमांड कर सकते हैं। किसका राइट बनता है सर? आरओसी के पास पावर है, इंस्पेक्टर के पास पावर है। आपके रजिस्टर और रिकॉर्ड में आइडेंटिफिकेशन मार्क कर सकता है, सर यहां हमें घपला लग रहा है, इसको आप चेंज नहीं करोगे, हमने मार्क लगा दिया, यहां हम अपने इसके ऊपर आगे फर्दर INSPECTION INQUIRY करना चाहते हैं। Will have same power जैसे कि सर सिविल कोर्ट के पास है, वो सारी की सारी पावर सिविल सूट में जैसे होती है, वो सारी की सारी पावर आरओसी और इंस्पेक्टर के पास आ जाएगी। Sir demand present of any records register बोल सकता है आपको, सर मेरे सामने लेके आओ। सम्मन इशू करने की पावर, एग्जामिनेशन करने की पावर सारे डॉक्यूमेंट्स को on oath, on oath, demand evidence on oath. Sir आपको, आप अपने सबूतों को लेके आओ, विटनेस को लेके आओ, मैं कसम खिलवाऊंगा, शपथ खिलवाऊंगा। एग्जामिन कर सकता है डॉक्यूमेंट्स को, जैसे सिविल कोर्ट में, सिविल केसेस में कोर्ट करती है, वो सारी पावर दी गई है। तो सेक्शन मत पढ़ना, कोई बात नहीं, सेक्शन सेम है। देखो मेक और cause, make copies, identification mark, मैंने बहुत इजी करके इसमें दे दिया। Discovery, production, summoning, enforcing, INSPECTION करना किसी भी प्लेस को जाके कर सकता है, सारी पावर है। INSPECTION करना, एग्जामिन करना, व्हाटएवर, सारी की सारी पावर दी गई है। 207 हो गया सर। 207 की पेनल्टी ना NOTES में डाल लेना कि अगर 207 आप कंप्लाई नहीं करते हो, मतलब इस सेक्शन के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट ने आपको नोटिफाई किया था और उसकी वजह से आरओसी इंस्पेक्टर मांगते हैं तो और स्ट्रिक्ट होगा।
इफ कोई भी डायरेक्टर डिफॉल्ट करता है इस सेक्शन का, सर आरओसी को या इंस्पेक्टर को पावर सीजी की दी गई थी, फिर भी आप नहीं देते तो देखो यहाँ पेनल्टी कितनी बढ़ गई, एक साल तक, और फाइन कितना देना पड़ेगा, पच्चीस हजार से एक लाख। वहां कितना था जी, एक साल तक और फाइन नहीं था इतना, लेकिन वहां क्या था जी, एक मिनट वेट फॉर अ वाइल, एक लाख तक का वहां जेल नहीं थी, लेकिन यहां बोला गया सर जेल भी जाना पड़ेगा एक साल तक की इंप्रिजनमेंट, और फाइन सर पच्चीस हजार से लेके एक लाख तक का मिनिमम फाइन वहां नहीं था, यहां मिनिमम फाइन भी एंड वर्ड है, एंड एंड अगर डायरेक्टर और ऑफिसर, ये तो था सिर्फ of the company have been convicted of an offence, बोला गया सर अगर आपको कंप्लाई नहीं करते और अगर आप दोषी पाए जाते हो after investigation inquiry, after inquiry inspection, the director of the officer of the company be deemed to have been vacated his office. Sir उसको ये मॉनिटरी तो देना ही देना नहीं जी, फाइनल किया जी, फाइनल की क्लासेस में था, तो आपको अपना ऑफिस क्या करना पड़ेगा। एग्जीक्यूटिव की मैं ले तो चुका हूं, एग्जीक्यूटिव की डेली साढ़े चार बजे होती है, तो मैं दोबारा क्यों आऊंगा एग्जीक्यूटिव में? मतलब इतना भी प्यार मत करो कि मैं सारा कुछ छोड़ के एग्जीक्यूटिव के पीछे लग जाऊं। आ रहा हूं यार, आप लोगों को डेली डेढ़ दो घंटा दे रहा हूं। Vacated his office under section 167 as such and on such vacation of office shall be disqualified from holding on of the, सब बच्चों को पता है वैकेशन ऑफ ऑफिस, सर उसको अपना ऑफिस छोड़ना पड़ेगा, ठीक है जी। INSPECTION बता चुका हूं, देखो प्लीज यार, INSPECTION किया आपने, INQUIRY की सर उसकी रिपोर्ट कहां आएगी 208 में। रजिस्ट्रार और इंस्पेक्टर शैल आफ्टर INSPECTION या INQUIRY, ऑल्दो या ना हेडिंग में ठीक कर लेना, INQUIRY भी आ सकता है, submit a report in writing to the central government. ध्यान रखना इस रिपोर्ट के बेस पे INVESTIGATION स्टार्ट हो जाता है। तीन, तीन चार, तीन चीजें होती है INVESTIGATION स्टार्ट होने की। पहला है 208 में जो रिपोर्ट आई है, 208 में जो रिपोर्ट बन के आई उसके बेस पे, एसआर पास कर दिया कंपनी ने उसके बेस पे, और पब्लिक इंटरेस्ट हो गया उसके बेस पे सेंट्रल गवर्नमेंट आप क्या कर सकता है, INVESTIGATION स्टार्ट कर सकता है। तो वही बोले गया सर द रिपोर्ट में include recommendations that further investigation to the affairs is necessary. बच्चों वाली चीजें सारा कुछ हो चुका है। ये सर 208 का मैंने NOTES भी बनाया है, तभी मैं यहां पे ज्यादा वहां पे फोकस नहीं कर रहा हूं। सर ये चैप्टर सीएल में भी है ना, इसलिए मैं भी बच्चों को एग्जीक्यूटिव क्लास लग रही है। नहीं जी, क्या है जो मैंने इसका जो टाइटल डाला है ना, जो टाइटल है उसमें आज मैंने गलती से, फिर गलती से क्या गलती कर दी कि मैंने जिसमें, अरे यार अभी मेरे को अपना कॉन्सेप्ट तो पूरा करने दो आप यार। मुझे ना ये बात बच्चों की बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है, मतलब ऑनेस्टली यार जो पढ़ रहे हो वहां तो पढ़ो, जो पढ़ रहे हैं वहां तो पढ़ो। मैं लेक्चर के स्टार्टिंग में बोल चुका हूं, अगर टाइम रहता है, अगर टाइम विजिबल है, अगर टाइम सुटेबल है, तो मैं अलग से ना, अलग से केस लॉज की क्लास ले लूंगा, अगर टाइम सुटेबल रहता है।
फिर वही बात सीए स्टूडेंट, मतलब यार मैं तो ना कमेंट ही पढ़ना बंद कर दूंगा ऑनेस्टली यार। जो मैं टॉपिक पे हूं आप वो टॉपिक नहीं करना चाहते हो तो मुझे बता दो, कोई बात नहीं, मैं काम करा करूंगा अगली क्लास से, बस वो जो अमेंडमेंट आई है ना वो बता दिया करूंगा, या जो आप बोल रहे हो केसेस आए हैं मैं प्रोविजन नहीं बताया करूंगा। मतलब मैं लेक्चर के स्टार्टिंग में भी बता चुका हूं कि हो सकता है आप लोग नहीं आए उस टाइम, तो मैं एक बार रिपीट कर दूं, मैं सिर्फ प्रोविजन बता रहा हूं। अगर टाइम सुटेबल लगता है कि हाँ मेरा टाइम पे सिलेबस पूरा हो गया, तो जो ये छोटे छोटे आप जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट जो बोल रहे हो, क्योंकि ये ऐसे नहीं है कि इनको मैं पांच मिनट में खत्म कर दूं सर, इनके अंदर अप्रोक्सीमेटली मुझे आधा घंटा पच्चीस मिनट एक केस में लगेंगी, वो पांच पांच मिनट में कर दिया तो ना करना और करना बराबर है। जो इजी होते हैं वो मैं बता ही देता हूं, बट सर जो ऐसी बड़ी बड़ी हैं उनका पॉसिबल ही नहीं है कि मैं रिवीजन लेक्चर्स में पांच पांच मिनट में पूरा कर दूं, मिनिमम बीस मिनट एक में लगेगी, फिर मैं प्रोविजन कब बताऊंगा? एग्जाम आ जाएंगे, एग्जाम का टाइम ही नहीं रहा अब इतना, एग्जाम से पंद्रह दिन पहले दस दिन पहले आप वैसे रिवीजन नहीं करना चाहोगे, तो मेरे हाथ में बस पंद्रह दिन मिले हैं, पंद्रह दिन में प्रोविजन पूरा करवाने दो भाई मुझे, प्रोविजन तो कर ले हम लोग, टाइम बचेगा तो एक दिन में फिर करवा दूंगा आपको, ठीक है। अब देखो ROC inspector shall submit a report to the central government, shall shall inquiry या INSPECTION अंडर सेक्शन 206 में 207 में जो की थी, can also recommend for investigation of affairs. और सर बोल सकता है सर प्लीज उस रिपोर्ट में एक बात डाल सकता है, प्लीज सर INVESTIGATION कर लो अफेयर्स के कंपनी के। Central government can order investigation under section 220। Central government sir investigation का ऑर्डर कर सकता है 220 में। एक काम करते हैं, हम आपके घर आ जाते हैं, नैना आ जाओ, एक काम करो, पता लग जाएगा, मतलब इतने फ्रस्ट्रेट हो जाओगे। मेरे घर वाले ना, मैं लिटरली बोल रहा हूँ, शादी हुई थी थोड़े दिन पहले, परेशान आ गए हैं भाई, मेरी वाइफ मेरे से परेशान आ गई है, लड़ाइयां करती है मेरे साथ, सत्रह घंटे पंद्रह घंटे वर्किंग हूँ इस टाइम में, ऑनेस्टली बोल रहा हूँ फिफ्टीन प्लस आवर्स इस टाइम में वर्किंग हूँ। एग्जीक्यूटिव का लाइव बैच आज मैंने उनको दस दिन का ऑफ दिया है, एग्जीक्यूटिव का रेगुलर बैच चलता है, उनके एग्जीक्यूटिव की डेली में जे रिवीजन पे आता हूँ, एग्जीक्यूटिव के डेली रिवीजन NOTES बनाने, आप लोगों के रिवीजन NOTES बनाने, गवर्नेंस करवाना, डिस्प्यूट करवाना, जो मेरी पेंडिंग लेक्चर्स हैं वो रिकॉर्ड करना, सर अपना पढ़ना, जुडिशरी का जज लेवल की प्रिपरेशन कर रहा हूँ उसका पढ़ना, मतलब भाई ऑनेस्टली बोल रहा हूँ फिफ्टीन प्लस आवर्स वर्किंग हूँ, सेवनटीन आवर्स चला जाता है, दो घंटे खाना खाने में चार घंटे सो रहा हूं रात को। अब घर वालों ने अब ये बोलना स्टार्ट कर दिया, एक काम करा कर, मैंने ना ऊपर रूम में रिकॉर्डिंग करता हूं, अपना ऊपर ही रहा कर, हमने सोच लिया कि दिल्ली चला गया है हमारा लड़का, दिल्ली चला गया, घर पे नहीं रहता है, कोई बात नहीं। और मेरी वाइफ ने तो ये बोलना स्टार्ट कर दिया, मैं तो ये मान लूंगी, मैं तो ये मान रही हूँ कि मेरी तो शादी नहीं हुई है, हम तो जैसे पहले बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड थे ना, मैं तो अपने घर पे ही हूँ, और मैं तो अपनी अपने घर पे अपने मम्मी पापा के पास हूँ और अपने घर पे बैठा रहा भाई, भाई हमने तो हाथ जोड़ लिए, हम नहीं कुछ कर रहे हैं। <laughs> मैं ऑनेस्टली बोल रहा हूँ, ये ये टाइम आ चुका, अगर ये ये चीज एक महीना और रह गई ना कंटिन्यू, ये चीज अगर एक महीना और कंटिन्यू रह गई, <laughs> बस फिर मेरे को ना आप लोगों के घर पे आना पड़ेगा। <laughs> मुझे घर से निकाल दिया जाएगा, मैं ऑनेस्टली बोल रहा हूँ। वो लड़ाइयाँ चल रही हैं, ये ये सारे वन प्लस का मोबाइल अभी दस दिन पहले लिया है, मैं क्या बताऊँ, सारा कांच टूट गया, सारे सारे सारा फोन खराब हो गया। ये ये लड़ाइयाँ होती है फिर घरों में। <laughs> सच बता रहा हूँ, झूठ नहीं बोल रहा हूँ। अभी जस्ट पैंतीस चालीस हजार का मोबाइल लेके हटा हूँ, एक डेढ़ महीना भी नहीं हुआ है, और लेते ही मतलब ये फ्रस्ट्रेशन लेवल हो जाता है घर में। <laughs> पर क्या करें, मतलब मेरे को ना खुशी मिलती है कि हाँ चलो यार मेरी वजह से इतनी सारी लाइफ बन रही है। सच्चाई मैं तभी तो बच्चों को बोल रहा हूँ भाई मेरे को प्रोविजन करवाने दो, वो छोटी छोटी चीजें हैं, वो इक्की दुक्की चीजें हैं, वो बाद में देख लूंगा मैं, वो आप भी पढ़ लेना। लेकिन बच्चों का जो, जो आप है ना उन चीजों के पीछे पड़े हो जो पांच या दस नंबर की हैं, आप नब्बे नंबर के पीछे नहीं पड़े हो। भाई मैं आपको सारा सारा करवा रहा हूं, वहां तो देख लो। सर इसमें सीएस एग्जीक्यूटिव के लिए कैसे क्वेश्चन आए, आई? ओ मेरे गॉड, ओ my God. वैसे ही सीएस एग्जीक्यूटिव में भी आप देख सकते हो। अच्छा हुआ, मतलब मैंने CORPORATE DISPUTE हटा देना चाहिए था अभी टाइटल। सीएस एग्जीक्यूटिव में बच्चों वाले क्वेश्चन आएंगे सीधे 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 सीधे। देखो मैं ऑनेस्टली बताऊं, झूठ नहीं बोलूंगा, मैं कंपनीज एक्ट पढ़ाता नहीं हूं, तो मुझे ना क्वेश्चंस का लेवल नहीं पता आईसीएसआई का एग्जीक्यूटिव में क्या होगा, ठीक है। चलो यार चलो फिर मतलब फिर मेरे को डेली मतलब ग्यारह बजे तक तो क्लास में ही रहता हूँ, उसके बाद वो वीडियोस वगैरह ठीक करना, NOTES वगैरह बनाना, चा, चार पाँच बजे सोता हूँ, फिर मैं अपने रूम में जाता हूँ, उसके बाद मैं देखता हूँ सब कुछ सो गया है, सब नीचे सो गए हैं, रात का खाना मैं खाता नहीं हूँ, दिन के टाइम पे मैं खाना खा रहा हूँ, मतलब जूते लगने वाले हैं अब घरों में, मैं लिटरली बोल रहा हूँ, बहुत हो गया भाई। उफ, यही क्वेश्चन आने बाकी थे। <laughs> सर करा दो प्रोविजन, नहीं तो और लेट हो जाएंगे और फिर खाना ही नहीं मिलेगा घर पर। आप, मैं खाता ही नहीं रात के टाइम खाना अब। हाँ यही चीज, पहले प्रोविजन तो पढ़ लो भाई, ले लेंगे अगर टाइम लगेगा तो एक दिन क्लास में ले लूंगा, ज्यादा नहीं है, दो तीन घंटे चार घंटे पूरे करवा दूंगा, चुट चुटपुट है। नहीं आई, मुझे कोई ब्रेक की जरूरत नहीं है, आपको जरूरत है रिया, मुझे लग रहा है कि आपको जरूरत है, मैं तो बहुत एक्टिव हूं, मुझे लग रहा है मैं तो अभी स्टार्ट हुआ हूं। चलो नलायक, तो मैंने आप लोगों को बोला था सर सीजर हो जाएगा, सर्च एंड सीजर। देखो दो सौ नौ के पता नहीं मैंने NOTES बनाए हैं नहीं बनाए हैं, वेट फॉर अ वाइल। नहीं दो सौ नौ के NOTES नहीं बनाए हैं। मैम को टाइम देता हूं ना यार, फिर उनका ना ये दस पंद्रह मिनट में पेट नहीं भरता। <laughs> फिर उनको चाहिए प्रॉपर टाइम, अब घूमने चलो, अब यहाँ चलो, बस। बोल दो हाँ कल मैं टाइम दूंगा, कल सेवन एट मंथ कंप्लीट हो जाएंगे हमारी मैरिज को, कल टाइम दूंगा। बट कल मेरे भाई जो एक्सपायर हुए थे उनका वो है, मतलब रिचुअल्स होते हैं ना, जो कुछ सारे रिलेटिव्स वगैरह इकट्ठे होते हैं। सर ऋषिकेश आ जाओ। <laughs> अब आए <laughs> लाइव कर ले। <laughs> नहीं नहीं मैं आ नहीं सकता हूँ। पहले एक साल तक मतलब कोई भी ऐसी जगह है जहाँ गंगा जी होते हैं ना, हमारे घर में नहीं जा पाते हैं, ठीक है, हमारे घर पे नहीं जाते जहाँ गंगा जी होते हैं। और अभी भाई एक्सपायर हुआ है तो मैं ऐसी जगह तो वैसे भी नहीं जाऊंगा कहीं पे। चलो करें अब start, shall I move on? करें जी, फिर करेंगे बातें। एक दिन दोबारा से अपना सेशन लेके आऊंगा, आ, सीधी बात CS Ankush Bansal के साथ। Congratulation for your 7 month, thanks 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 thanks. करें भाई, चले सर। एनिवर्सरी पर कहाँ जाओगे मैम को लेकर? अभी नहीं जा पाऊंगा, अभी ब्रदर एक्सपायर हुए थे ना, अभी नहीं जा पाऊंगा। ड्यू टू कोविड मेरे ब्रदर एक्सपायर हो गए थे, तो फैमिली में भी रेस्ट्रिक्शंस है। चलो सर्च एंड सीजर, सर बच्चों को पता है सर्च एंड सीजर, बट ध्यान से, ये ना हर जगह आपको तंग करेगा। और ये same section, almost same provision आप है ना 223 में भी पढ़ोगे। कहां बोल रहा हूं? वहां पढ़ोगे इन्वेस्टिगेशन के बाद सर्च करना, यहां पढ़ रहे हो सर INSPECTION INQUIRY के बाद सर्च करना, INSPECTION एंड INQUIRY के बाद सर्च करना। Thanks, thanks to everyone. चलो भाई आप पढ़ाई में ध्यान लगाएं जी। Where upon information in his possession, जो भी इंफॉर्मेशन उसके पास पोजेशन में आई, या फिर जो भी रजिस्ट्रार या इंस्पेक्टर ने बुक्स या पेपर से निकाली जो उन्होंने अपने पास ले गए थे ना, और उनको लगता है, उनको बिलीव है सर, उनको बिलीव है रजिस्ट्रार को, इंस्पेक्टर को, जो भी बुक्स और पेपर्स है कंपनी की, जो भी उनकी रिलेटिंग केएमपी है, मान लो उनके जो भी, उनके जो भी डॉक्यूमेंट्स है, कॉन्ट्रैक्ट हैं, कंपनी सेक्रेटरी के जो भी बुक्स हैं, पेपर्स हैं, वो सारे के सारे अगर कंपनी में सीएस नहीं है तो पीसीएस के देख लेंगे, जो कंपनी का पीसीएस होगा, are likely to be destroyed. Sir company या ये लोग, ये नालायक लोग उसको डिस्ट्रॉय करने वाले हैं, छुपाने, खराब करने वाले हैं उन सारे प्रोविजंस को, म्यूटिलेटेड मतलब वही, मतलब टेम्पर करने वाले हैं, बस ये मान लो ऑल्टर करने वाले हैं, फॉल्सिफाइड के मतलब उसको छिपाने वाले हैं। ही मे आफ्टर ऑब्टेनिंग, तो ये क्या करेगा सर, आफ्टर ऑब्टेनिंग, ध्यान से सुनना, ही का मतलब कौन, रजिस्ट्रार या इंस्पेक्टर, रजिस्ट्रार या इंस्पेक्टर, आर और I, an order for special court, किससे ऑर्डर लेके, इंडिविजुअल पावर नहीं है, स्पेशल कोर्ट से परमिशन लेके, for the seizure of the such books and papers, तो सीज कर देगा बुक्स और पेपर्स को। Enter with such assistance as he may be required. And sir पहली बात तो देखो क्या होगा, स्पेशल कोर्ट ने सेक्शन 435 में सबको पता है, सबसे पहले तो एंटर करेगा उनके प्रीमाइसेस में। सर बिना किसी परमिशन के अगर आप एंटर कर जाओगे तो आपके अगेंस्ट वैसे ही केस हो जाएगा ट्रेसपासिंग का। फिर सर्च करेगा, चेक करेगा कहां रखे आपके बुक्स एंड अकाउंट्स, फिर जैसे मिल जाएंगे वो आपके हाथ में आ जाएगी तो सीज कर लेगा।
फिर सर्च करेगा प्लेस और प्लेसेस वेयर सच बुक्स और पेपर्स केप्ट, एंड फिर क्या करेगा सर, सीज करेगा उन बुक्स को, पेपर को, जो भी उसको सही लगेंगे, जो भी कंपनी को अलाउ। लेकिन करते टाइम में मैंने आपको बताया था ना, कंपनी को अलाउ कर देगा सर, जो भी उसकी कॉपीज लेना चाहते हो, कुछ एक्सट्रैक्ट आप लेना चाहते हो ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और लेकिन कॉस्ट आपकी होगी, वो जेरोक्स करने की, वो एक्सट्रैक्ट लेने की सारी कॉस्ट आपकी होगी, हमारी कॉस्ट नहीं होगी, at its cost, company cost. फिर क्या बोला गया सर, लेकिन जो ये आप लोग है ना, ये अकाउंट आप लोगे, ये बुक्स ऑफ अकाउंट आप उठाओगे, ये बुक्स लेके जा रहे हो, सीज करके लेके जा रहे हो, मैक्सिमम 180 दिन के लिए लेके जा रहे हो, एंड देन उसके बाद आपको वापस करने होंगे। अगर आप दोबारा लेना चाहते हो तो ऑर्डर इन राइटिंग पास करोगे कि आप क्यों लेना चाह रहे हो, और 180 दिन के लिए फिर दोबारा ले सकते हो। लेकिन आप जब देखोगे ना 223 में आपको ना ये टाइम पीरियड नहीं मिलेगा, ये 180 दिन का टाइम पीरियड नहीं मिलेगा, बस वहां ये बोला गया अथॉरिटी है वो लेके जा सकता है। ध्यान से जब आएगा ना मैं आपको दिखा दूंगा, फिर याद रखना डबल डबल मेहनत नहीं करेंगे। ध्यान दो, आगे बढ़ते हैं। और दोबारा रिटर्न करने से पहले, मतलब जब आप वापस देगा ना रजिस्ट्रार इंस्पेक्टर, जब इसको वापस देगा अकाउंट्स को बिफोर रिटर्निंग सच बुक्स और पेपर्स, तो अब ये भी उसमें से कॉपीज या एक्सट्रैक्ट ले सकता है, even place of identification mark भी लगा सकता है, सर इन इन पॉइंट्स पे हमने चेक किया है, यहां हमें गड़बड़ मिली है या नहीं मिली है, व्हाटएवर, कि सहूलियत के लिए दोबारा हम उठाएं, कभी फ्यूचर में हम लेके आए तो हमें पता हो कि इस पॉइंट पे पहले इन्वेस्टिगेशन INQUIRY हो चुकी है। Part thereof deal with the same in the manner. यहां जो भी सर्च एंड सीजर, सीआरपीसी में कोर्ट के पास सर्च एंड सीजर की पावर है, क्रिमिनल कोर्ट के पास जो सर्च एंड सीजर की पावर होती है वो सारी की सारी पावर किसके पास मान ली जाएगी, इंस्पेक्टर और रजिस्ट्रार के पास मानी जाएगी इस वाले केस में। बात आ गई समझ? अब मुझे एक बार डन कर दो बच्चों, मेरे दो पार्ट मेरे एंड पे कंप्लीट हो चुके हैं, INSPECTION और INQUIRY। अब मैं आ चुका हूं INVESTIGATION पे। एक बार मुझे बता दो हाँ सर समझ में आ रहा है, अब आप है ना INVESTIGATION की तरफ आगे बढ़ सकते हो, अब आप INVESTIGATION की तरफ आगे बढ़ सकते हो, सर हमें समझ में आ रहा है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट था जो अब तक हमने किया। अब प्रोविजंस आगे आगे भागेंगे, मेहनत हो चुकी है बहुत सारी, अब थोड़ा स्पीडली आगे बढ़ेंगे। फटाफट मुझे बोलो हाँ सर समझ में आ गया, इज देयर एनी डाउट? पूजा मुझे ऐसे याद नहीं है, मुझे व्हाट्सएप कर दो, ग्रुप में ऐड हो जाओ, टेलीग्राम में, वहां आपको मिल जाएगा। चलो चलो जी चलो, अब है ना सेक्शन 210 से 229 करेगा INVESTIGATION को डील। ये मैं एक बार, एक बार एसएफआईओ को मैं साइड कर देता हूं, अपने वाले चार्ट पे दोबारा आ जाते हैं। अब मैं इसको एक बार के लिए रब कर रहा हूं जी।
तो दैट आपका पूरा पूरा फोकस अब किस पे हो, अब आपका पूरा पूरा फोकस इन्वेस्टिगेशंस के प्रोविजंस पे हो। आपको इधर उधर ध्यान नहीं लगाना। अब आपका ये मैं सारा इन डेप्थ पढ़ा चुका हूं। अब आप जब चार्ट देखोगे ना, आपको चार्ट में मजा आ जाएगा। करें, चलो जी, अब हम पढ़ेंगे सर इन्वेस्टिगेशन प्रोविजन कौन से लगने वाले हैं, सेक्शन 210 से सेक्शन 229। फैजान अथर सर, अगर कमेटी नहीं बना तो 2000 फाइन ईच मींस, मुझे नहीं पता आप कहां से क्वेश्चंस उठा के पूछ रहे हो, मुझे पता ही नहीं आप ये क्या क्वेश्चन पूछ रहे हो, कहां से लेके आए हो क्वेश्चन, ये कहां से क्या क्वेश्चन लाए हो आप उठा के। मैं आरसीडी पढ़ा रहा हूं, आप एग्जीक्यूटिव का कोई क्वेश्चन शायद कहीं से लेके आए हो, आप शायद ये लेके आए हो कुछ, मुझे नहीं पता। देखो आप कहां से क्या क्वेश्चन लेके आए हो, मुझे समझ में नहीं आ रहा आपका। नहीं, ये कंपनी लॉ का फैकल्टी नहीं हूं मैं, आप संजीव सपरा सर के पास कंपनी लॉ का क्वेश्चंस लेके जा सकते हो, ठीक है। मेरे को कंपनी लॉ के टच से काफी टाइम हो चुका है, 4-5 ईयर्स इवन 7 ईयर हो चुके हैं कंपनी लॉ के टच से दूर। तो प्लीज आप रेलेवेंट फैकल्टी के पास जाओ। हाँ, ये प्रोविजन कंपनी लॉ में है ये वाला, तो आप ये फॉलो कर लो, देख लो आप, बट रेलेवेंट जो टॉपिक है आप इसको बेसिकली आप क्या करोगे, मतलब आप कंपनी लॉ वाले फैकल्टी से पूछ सकते हो इसका क्वेश्चन का आंसर। सो 210 से 229 ध्यान रखेंगे। सर मेन कौन करता है इन्वेस्टिगेशन? Central government. कौन करता है जी? Central government. सर इधर तो लिखा है ट्रिब्यूनल भी करेगा, करेगा ट्रिब्यूनल भी, सेंट्रल गवर्नमेंट भी करेगा। मेन कहां लिखा है जी सेंट्रल गवर्नमेंट जो करेगा? 210 के अंदर बताया गया है। किन किन ग्राउंड्स पे करेगा बात करेंगे, आज ही बात करेंगे, अभी बात करेंगे। सर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है, कैसे? सर अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है कि ये ये ग्राउंड हो गए, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है कि इस कंपनी का इन्वेस्टिगेशन करना चाहिए, कब करेगा? पहली बात तो, पहली बात तो कब सर? मैं बोलूंगा किसके थ्रू करवाएगा, इधर ध्यान देगा बच्चा। सर अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है कि इन्वेस्टिगेशन करना चाहिए तो सेंट्रल गवर्नमेंट इंस्पेक्टर को, वन और मोर इंस्पेक्टर को अपॉइंट करेगा, एक या एक से ज्यादा इंस्पेक्टर को अपॉइंट करेगा सेक्शन 210 सबसेक्शन 2 के अंदर, एक या एक से ज्यादा 3 के अंदर करेंगे, इवन 3 के अंदर अपॉइंट करेंगे एक या एक से ज्यादा इंस्पेक्टर को। और इसके साथ ना हमें मिला के 214 भी पढ़ना है, टू वन।
जो भी इस इंस्पेक्टर को अपॉइंट करने का अमाउंट होगा, जो भी कॉस्ट आएगी, जो भी इस इंस्पेक्टर को इन्वेस्टिगेशन करने में, अ, जो भी बेसिकली सेंट्रल गवर्नमेंट का खर्चा आएगा, वो सारा का सारा कौन पे करेगा सर? जिस भी पर्सन ने अगर एसआर लगाया था वो, या फिर जब मैं आपको करवाऊंगा 213 के अंदर, जब यहां एक पर्सन आएगा B A point, B point के अंदर वो वाला पर्सन बताऊंगा अभी मैं आपको। तो एक खर्चा सारा का सारा 214 के अंदर बोला गया सर, इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करने से पहले इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर जो है इसको अपॉइंट किया, और सर जो भी खर्चा आया, जो भी खर्चा आया वो सारा का सारा बियर कौन करेगा? ये पर्सन जिसने या तो एसआर पास किया था जिन लोगों ने और उसकी वजह से इन्वेस्टिगेशन हुई है, या जिसने ट्रिब्यूनल के पास एप्लीकेशन लगाई थी, मैं बताऊंगा कौन, any other person other than member, तो वो बियर करेगा। बट फिलहाल के लिए क्या बोल दिया, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है सर इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए, सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करेगा, इंस्पेक्टर को अपॉइंट करेगा, एक या एक से ज्यादा इंस्पेक्टर को अपॉइंट करेगा, और वो इंस्पेक्टर क्या करेगा सर, एक या एक से ज्यादा इंस्पेक्टर को अपॉइंट करेगा और वो इंस्पेक्टर उसका इन्वेस्टिगेशन करेगा। लेकिन कब सेंट्रल गवर्नमेंट को ऐसा कब लगेगा, पावर कब आएगी सेंट्रल गवर्नमेंट की कि हमें इन्वेस्टिगेशन करना चाहिए? सर इधर ध्यान देंगे सारे बच्चा, अगर कंपनी का, if the affairs of the company क्या है सर, फ्रॉडुलेंटली। सर अगर क-, सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है सर कंपनी के जो अफेयर्स है ना वो प्रॉपरली, जो कंपनी की वर्किंग है ना वो प्रॉपरली मैनेज नहीं हो रही, कंपनी के अफेयर्स प्रॉपरली मैनेज नहीं हो रहे हैं सर, अफेयर्स हमारे फ्रॉडुलेंट तरीके से मैनेज हो रहे हैं, तो बोला गया सर 210 सेक्शन में यहां आप आ सकते हो। अब सर कंपनी के अफेयर्स प्रॉपरली मैनेज नहीं हो रहे हैं तो सेक्शन 210 के अंदर I guess if I am not wrong, wait for a while, just मैं आपको सब सेक्शन भी लिखवा दूं। सबसेक्शन वन, सबसेक्शन 1 में, सेक्शन 200 सबसेक्शन 1 में अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है कि कंपनी के अफेयर्स प्रॉपरली कंडक्ट नहीं किए जा रहे हैं, then central government क्या कर सकता है सर, आपका एक या एक से ज्यादा इंस्पेक्टर 210 सबसेक्शन 3 में अपॉइंट करके आपका इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट कर सकता है। लेकिन सर कैसे अफेयर्स, अगर अफेयर्स कंपनी कंडक्ट नहीं हो रहे हैं, और यह बात कहां से पता लगी है, जो रिपोर्ट आई थी ना, ये, ये रिपोर्ट, ये वाली रिपोर्ट इंस्पेक्शन इंक्वायरी की 208 में अंडर सेक्शन 208 जो रिपोर्ट बन के आई थी, वहां बोला था ना कि आ, इंस्पेक्टर या आरओसी ने बोला है कि सर प्लीज, सर प्लीज इसके ऊपर क्या लिया जाए, इसके ऊपर सर प्लीज एक बार इन्वेस्टिगेशन कर ली जाए, तो उसके बेस पे, या फिर कंपनी ने एसआर पास किया है कंपनी के मेंबर्स ने और बोला है सेंट्रल गवर्नमेंट को सर प्लीज इसकी इन्वेस्टिगेशन कर लो, कंपनी में अफेयर्स अच्छे नहीं चल रहे, या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट को सुओमोटो ऐसा लगता है कि ये पब्लिक इंटरेस्ट में है सर, ये काम करना चाहिए, पब्लिक का हित है सर, यहां कंपनी फ्रॉडुलेंटली काम कर रही है, कंपनी का अफेयर्स प्रॉपरली मैनेज नहीं है, हमें कंपनी का इन्वेस्टिगेशन करना चाहिए। बात आ गई समझ? तो सर कंपनी का, the company, जिस कंपनी का करना है उसी का सेक्शन 210 में सेंट्रल गवर्नमेंट ऐसा कर सकता है। सर सेक्शन 210 सबसेक्शन 2 रह गया, वो बोलता है अगर ट्रिब्यूनल ने ऑर्डर दिया है ना सेंट्रल गवर्नमेंट को, ऑर्डर क्या सर, ट्रिब्यूनल ने अगर बोला है सर प्लीज इस कंपनी का, इस द कंपनी का, जिस कंपनी का करना है सर इसका INVESTIGATION कर लो, then central government shall, sir अगर ट्रिब्यूनल ने ऐसा बोला है कि सर प्लीज कर लो, तो tribunal, central government shall order उसके ऊपर INVESTIGATION का ऑर्डर दे सकता है। बात आगे समझ, सब सेक्शन 3 समझ में आ गया बच्चों को। मैं कह सकता हूं सर एक एक हुआ कंप्लीट, तो ये तो बोला कंपनी का INVESTIGATION। फिर दूसरा बोल रहे हैं सर कंपनी का तो है, लेकिन यहां सिर्फ कंपनी का INVESTIGATION, अफेयर्स का INVESTIGATION नहीं कर रहे। हमें यह लगता है सेंट्रल गवर्नमेंट को या ट्रिब्यूनल को यह लगता है, या तो सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है देखो इस वाले में, या ट्रिब्यूनल को लगता है, और ट्रिब्यूनल को अपने आप से नहीं लगेगा। ट्रिब्यूनल को कैसे लगेगा 213 में मैं बताऊंगा कि सर कंपनी की ना ओनरशिप में घपला हो रहा है, कंपनी में जिन लोगों ने पैसा लगाया ना, एक्चुअली में वो तो बैठा पाकिस्तान में, वो तो वो तो बैठा है सऊदी अरेबिया में, ओसामा बिन लादेन और सर ऐसे ऐसे दाऊद इब्राहिम ऐसे लोग बैठे हैं, और पैसा उनका है, और पैसा लगा कौन रहा है, रजिस्टर्ड ओनर कौन है, कोई दिल्ली में बेचारा एक स्टूडेंट सीएस का बैठा है, उसने उसको बोल दिया कि तेरे को इतना पैसे दे दूंगा और लगा वो रहा है। कंप-, सेंट्रल गवर्नमेंट को अगर ऐसी भनक लग जाए या ऐसे कुछ एनसीएलटी के मतलब ट्रिब्यूनल के पास ऐसा कुछ भी पता चल जाए, तो इस वाले केस में एक्चुअली में ओनरशिप किसकी है वो पता लगाना। जैसे कि सर ओनरशिप या बेनिफिशियल ओनरशिप, सेक्शन 89 के अंदर आप ये कॉन्सेप्ट पढ़ोगे, जनरली इसकी INVESTIGATION होती है 90 के अंदर, सेक्शन 90 के अंदर इसकी INVESTIGATION होती है, और सेम प्रोसेस जो सेंट्रल गवर्नमेंट यहां सेक्शन 210 में फॉलो करता है वो सेम प्रोसेस वहां भी फॉलो होगा। जैसे मनी लॉन्ड्रिंग में आप देखते हो सर पैसा इंडिया से बाहर से आ रहा है, तो वहां आप ओवरसीज प्रिंसिपल को पकड़ के लेके आते हो, जो मनी लॉन्ड्रिंग आएगा नेक्स्ट चैप्टर में जब मैं करवाऊंगा, तो वही बात बोली जा रही है सर ओनरशिप किसकी है वो पता लगाना। इसमें ना मेन फोकस रखते हैं दो तीन पॉइंट पे, फाइनेंशियल इंटरेस्ट किसका जुड़ा है कंपनी में, कंपनी पे कंट्रोल किसका चल रहा है जी, और एक पॉइंट और होगा बेनिफिशियल इंटरेस्ट किसका है, तो ये चीज फाइंड आउट करनी है। अगर कंपनी को लगता है, अगर सीजी को लगता है, एनसीएलटी को लगता है कि सर ये तो सर गड़बड़ चल रही है, पैसा किसी और का है, बेनिफिशियल इंटरेस्ट किसी और का है, और जो कंपनी को कंट्रोल करते हैं, जिसका कंपनी में इंटरेस्ट है, जिसके कहने से कंपनी चल रही है, कस्टम टू एक्ट है, सर वो गंदे लोग हैं, फ्रॉडुलेंट लोग हैं, उनके अगेंस्ट कभी ना कभी ये घपला गिल्टी हो चुका है प्रूफ। मैं बताऊंगा कहां कहां इन डेप्थ जाके, तो फिलहाल समझ में आया। तीसरी चीज सर कनेक्टेड पर्सन, अभी कंपनी नहीं, कंपनी के ओनरशिप भी नहीं, कनेक्टेड जो भी कंपनी से कनेक्टेड कंपनी है, कनेक्टेड पर्सन हैं, कोई भी बॉडी कॉर्पोरेट जो हमारी सब्सिडरी है, एसोसिएट है, होल्डिंग है, होल्डिंग की सब्सिडरी है, वो पर्सन जिन्होंने हमारी, अ, बेसिकली कंपनी को आज, अब या पास्ट में कभी भी रेगुलेट किया था, यानी मैनेजर थे, एमडी थे, डायरेक्टर थे, एम्प्लॉय थे, और वो किसी भी गिल्टी ऑफ फ्रॉड के अंदर पाए गए हैं, और भी एक दो ग्राउंड आएंगे वहां, तो ये सिर्फ इतने में आके नहीं रुकेंगे। फॉरेन कंपनी अगर कोई भी है हमारी कंपनी से रिलेटेड, उसको भी पकड़ के लेके आएंगे, बहुत सारे प्रोविजंस आएंगे। और फिर बोला गया सर अगर INVESTIGATION करने के बाद सर ट्रिब्यूनल ने ऑर्डर दिया, ये भी समझ में आ गया, अगर INVESTIGATION करने के बाद ऐसा लगता है कि सर इनके डॉक्यूमेंट सीज करने चाहिए तो कंपनी सेक्शन 220 में या सीज कर लेगी, सीजर ऑफ, सीजर ऑफ डॉक्यूमेंट 230। तो मैंने वहां शायद 209 के साथ 223 बोल दिया था, 220 होगा, थोड़ा सा मेरे से मतलब मिस्टेक हो गई सेक्शन में। फिर बोला गया sir prepare a report and submit to the central government. Sir prepare report बनाएगी और सेक्शन 223 में रिपोर्ट बनेगी, जैसे 208 में बननी थी ना रिपोर्ट, यहां 223 में रिपोर्ट बनेगी INVESTIGATION के केस में। सर रिपोर्ट बना के सेंट्रल गवर्नमेंट को भेज देंगे, जिस रिपोर्ट के बेस पे सेक्शन 224 में सेंट्रल गवर्नमेंट ना बहुत सारे एक्ट कर सकता है, इवन ट्रिब्यूनल को एप्लीकेशन लगा सकता है। सर ट्रिब्यूनल को बोल सकता है कि सर कंपनी को वाइंड अप कर दो, winding up of the company, just and equitable ground पे कंपनी को वाइंडिंग अप करने के लिए भी बोल सकता है। और भी 3-4 ग्राउंड है, डिसगोर्जमेंट का ग्राउंड है, बहुत सारे ग्राउंड है, 3-4 ग्राउंड है, वो भी हो सकता है। बट इस रिपोर्ट के बेस पे सेंट्रल गवर्नमेंट नेसेसरी एक्शन ले सकता है 224 में। सीजर हुआ 220 में, रिपोर्ट आई 223 में, एक्शन 224 में, 210 में INVESTIGATION, 216 में सर ओनरशिप का, 214 में सर सिक्योरिटी का राइट, 213 में सर हम लोग पढ़ेंगे ट्रिब्यूनल वाला, 216 में सर ओनरशिप, 219 में ये, और जो भी रह गए ना चुटपुट, 211-12 में सर हम लोग पढ़ेंगे एसएफआईओ का। अब बोल रहे हैं सर एसएफआईओ को भी हो सकता है वो इंस्पेक्टर को बोले, और हो सकता है सर वो कॉग्निजेबल ऑफेंस है, सर नॉन बेलेबल ऑफेंस है, विदाउट वारंट वाले ऑफेंस है, हीनियस टाइप के ऑफेंस है, 439 में जो आपको पढ़ाए थे मैंने। फिर एसएफआईओ को डायरेक्शन दे सकता है, व्हाइट कॉलर क्राइम है सर। एसएफआईओ जो दो, दो, दो सौ दस, दो सौ ग्यारह सेक्शन में एस्टेब्लिश किया गया था, अपॉइंट किया गया था, किसने, कौन होगा, डायरेक्टर लेवल के लोग होंगे उसमें, जो एसएफआईओ के अंदर जो रैंक होगा एनफोर्समेंट डायरेक्टर का रैंक होगा, तो उन लोगों को सर डायरेक्शन दे सकता है। सर इस वाले मैटर को एसएफआईओ हैंडल करेगा, फ्रॉड के मैटर से बड़े बड़े व्हाइट कॉलर क्राइम्स हैं, तो ऐसे मैटर को सर एसएफआईओ हैंडल करेगा एज पर सेक्शन 212, 212 में जो प्रोसेस है मैंने NOTES बना रखे है उसके अकॉर्डिंग। तो इतना मैंने पूरा का पूरा आप लोगों को चार्ट समझा दिया। अब है ना सारा बच्चा इधर ध्यान देगा, सर ये हमें नहीं पढ़ना अभी, दो सौ बारह, दो सौ, दो सौ बारह नहीं पढ़ना सर अभी हमें, पहले एक बार 210 पढ़ते हैं फटाफट से, उसके बाद मैं 213 पढ़ाऊंगा आपको। देखो INVESTIGATION बहुत सारे तरीके से हो सकते हैं, ध्यान दो इधर। एक तो मैंने आपको बता दी कंपनी का अफेयर्स वाली 210 में, फिर मैंने बता दी सर रिलेटेड कंपनीज की, फिर मैंने आपको बता दी सर ओनरशिप की, ये तीन तो हो गई ना पूरी। फिर मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था सर फॉरेन कंपनी की, INVESTIGATION ऑफ फॉरेन कंपनीज भी हो सकते हैं 228 में। फॉरेन कंपनीज पे सेम मुटाटिस मुटाटिस प्रोविजन लगेंगे जो इन पे लगेंगे, सेम प्रोविजन लगेंगे सर, हमारे सिलेबस में इतना डेप्थ में है भी नहीं। एसएफआईओ का बता दिया मैंने आपको फ्रॉड वाले केसेस में एसएफआईओ करेगा, serious invest, serious fraud investigating officer. 213 में सर ट्रिब्यूनल के थ्रू होगा, बता चुका हूं मैं आपको सारा कुछ, डन ना, सारा आज टिप्स भी हो जाएगा सारा बच्चों को।
Sir investigation into the affairs, अब अफेयर्स वाली बात आ रही है सर, कंपनी की वर्किंग प्रॉपरली नहीं हो रही सर, कंपनी ने फ्रॉडुलेंट वर्किंग की है, अनलॉफुल वर्किंग की है कंपनी ने, तो इसको एक बार भूल जाओ, इसको एक बार भूल जाओ, यहां आ जाओ सारा। Where the central government is of the opinion that it is necessary to investigate into the affairs of the company, section 210 subsection 1 में, on receipt of the report, जो 208 में रिपोर्ट आई थी सर, एसआर पास कर दिया अगर कंपनी ने, या फिर पब्लिक इंटरेस्ट में सर, यहां मैं बोल सकता हूं सुओ मोटो, तो company order may order, central government order कर सकता है sir investigation of the company. और ऑर्डर करके क्या करेगा, सब सेक्शन 3 में सर, सब सेक्शन 3 में सर 1 या 1 से ज्यादा पर्सन को अपॉइंट कर सकता है इंस्पेक्टर को। और सर याद रखना, this inspector shall report the affairs of the company, किसको देंगे सर, सेंट्रल गवर्नमेंट को अपने अफेयर्स देंगे, अपनी रिपोर्टिंग करेंगे। सर सबसेक्शन 2 में जो मैंने छुड़वाया था वो क्या है, shall the investigating of the investigation shall be ordered by the central government. देखो ये मे है, इनमें मे होगा, लेकिन अगर किसी भी ट्रिब्यूनल ने एप्लीकेशन लगा देना where an order of investigation was made by the court और द ट्रिब्यूनल, किसी भी ट्रिब्यूनल ने या किसी भी कोर्ट ने रिक्वेस्ट किया, ऑर्डर दिया है ना कि सर प्लीज आप इसके ऊपर INVESTIGATION का ऑर्डर दे दो, तो सीजी देगा। अल्टीमेटली INVESTIGATION करने की पावर मेन किसके हाथ में दी गई है, सीजी। लेकिन एक बात ध्यान रखना जी, इस वाले पॉइंट के साथ है ना, रेड विद टू टू वन फोर बोला मैंने, एक बार 214 दिखाया तो मैं आपको, जो मैंने वहां स्टार लगा के सिक्योरिटी फॉर पेमेंट। अब ध्यान रखना है मैक्सिमम सिक्योरिटी 10,000, 15,000 और 25,000 होगी। अब वो कब होगी मैं आपको दिखाता हूं। Where an investigation is ordered by the central government in pursuance of clause B, मतलब सर, मतलब सर 210 का क्लोज बी, एसआर वाला केस, और एक प्रोविजन और आएगा ये वाला, ये वाला 213 बी और 213। अच्छा 213 तो पूरा का पूरा ही है, नहीं ये रहा subsection 3, okay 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 done. तो 213 पूरा, और in pursuance of the order of the tribunal 213 में the central government may before appointing inspector under subsection 3 और सेक्शन 210 के, और सर जो 213 में जब अपॉइंट करेगा इंस्पेक्टर को, उस वाले केस में क्या करेगा सर, इंस्पेक्टर को अपॉइंट करने से पहले रिक्वायर द एप्लीकेंट, जो भी एप्लीकेशन लगा रहा है सर, कौन लगा रहा है इसमें, जो भी एसआर पास कर रहा है सर, इसमें जो भी एप्लीकेशन लगा रहा है 213 में, यहां मेंबर्स भी लगा सकते हैं मैं आपको बता दूं, और अदर, अदर पर्सन भी लगा सकते हैं, क्रेडिटर्स, डिपॉजिटर्स वो भी लगा सकते हैं। बात आ रही है समझ में? सर उनको बोल सकता है कि सर आप पहले सिक्योरिटी डिपॉजिट करो, लेकिन कभी भी 25,000 से ज्यादा नहीं बोल सकता। किस चीज के लिए सर, जो भी, और अगर बाद में पाया गया ना INVESTIGATION करने के बाद, हाँ कंपनी गलत थी, कंपनी ने गलत किया तो और कंपनी के अगेंस्ट प्रोसिक्यूशन चलना चाहिए। नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ोगे आप एडजुडिकेशन एंड प्रोसिक्यूशन, सीआरपीसी में चलेगा, स्पेशल कोर्ट के सामने चलेगा। Chapter number six, chapter number 6 में जो प्रोसिक्यूशन चलने वाले हैं, चैप्टर नंबर 7 में जो रिलीफ रेमेडीज चलने वाले हैं, चैप्टर नंबर 9 में सर आपके अगेंस्ट चलने वाले हैं, व्हाटएवर द केस में भी। बात आगे समझ। तो सर अगर वो चलेंगे, लगता है हाँ सर जेन्युइन ग्राउंड है, तो आपको आपकी सिक्योरिटी वापस मिल जाएगी।
सर जनरली फीस कैसे होती है? अगर 50 करोड़ तक की टर्नओवर है तो 10,000, 50 करोड़ से 200 करोड़ तक की है तो 15,000, सर 200 करोड़ तक, 200 करोड़ से ज्यादा की है तो 25,000। इस तरीके से सिक्योरिटी हमें देनी है। सर अब ट्रिब्यूनल कब देगा ऑर्डर? ट्रिब्यूनल कब देगा? Investigation into the company's affairs, affairs के लिए बात की जा रही है अभी यहां। सेक्शन 213 बस कंपनी के अफेयर्स के लिए बोला गया है, यानी 210 का ऑल्टरनेट। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं बोलता और ट्रिब्यूनल बोलता तो सिर्फ अफेयर्स। अभी और किसी कंपनी की बात नहीं कर रहे, foreign company, related company, ownership, वो बात नहीं हो रही, सिर्फ अफेयर्स वाले पॉइंट पे। Made by the member और अदर पर्सन, कोई मेंबर्स भी कर सकता है, अदर पर्सन। अब मेंबर्स कहां करेंगे? तो मे ऑर्डर कर सकता है सर ट्रिब्यूनल, रीजनेबल अपॉर्चुनिटी देके पार्टी को सर उसके अगेंस्ट INVESTIGATION कर सकता है कि बताओ हम क्यों ना करें। और क्या करेंगे? शैल अपॉइंट। अब सर अगर ऐसा हुआ है तो सब सेक्शन ये बी, बी वाला होगा पॉइंट 213 का B, central government shall appoint one or more competent person. अगर उसने ऑर्डर दे दिया INVESTIGATION करने का तो अपॉइंट करेगा एक से, जैसे वो सेम मैं बोल दूं सेक्शन 210 सब सेक्शन 3 में पड़ा है सेम, और यही तो मैंने नीचे बोला सिक्योरिटी अमाउंट, सेक्शन 214 साथ में पढ़ना पड़ेगा सर, इसके सिक्योरिटी अमाउंट देना पड़ेगा, वही वाला। सेक्शन 213 ए के अंदर क्या बोला गया sir? In case company limited by share, company limited by guarantee, मतलब नॉट शेयर यानी गारंटी, तो 100 मेंबर्स या 1/10 of the total voting power. Section 244 वाली लिमिट है, लेकिन वहां शेयर होल्डिंग के बेस पे भी क्राइटेरिया है और नंबर्स के बेसिस पे भी क्राइटेरिया है। 1/10 ऑफ द टोटल नंबर्स भी है, लेकिन यह नंबर नहीं है, बस वोटिंग के बाद बोला गया। यहां नंबर्स 100 है और 1/10 ऑफ द टोटल वोटिंग बोला गया, प्लस में 1/5 हो और या तो एक या ये, और प्लस में सर एविडेंस भी आपको रखने हैं कि आपको ऐसा क्यों ल-, देखो यहां लो में करके ना गलती हुई है, एंड वर्ड लगाया गया लेकिन एन आएगा, for seeking an order for conduction. तो सर आप बताओगे सर हम क्यों चाहते हैं कि ऑर्गेनाइजेशन के अगेंस्ट INVESTIGATION होनी चाहिए, आप अपनी एप्लीकेशन में लगाओगे। The tribunal may also make such order on the application, चाहे तो ऑर्डर दे सकता है, लेकिन कौन सी एप्लीकेशन? ऊपर तो मेंबर्स ने लगाई थी ना वन ए में, ए में तो मेंबर्स ने लगाई थी, क्लोज ए में, क्लोज बी में सर कौन लगाएगा? अदर देन मेंबर्स, तो यहां other persons other than members. इधर देखो एनी अदर पर्सन और अदरवाइज, मतलब कोई other person other than member. कब सर आप बोल रहे हो कि सर बिजनेस इन्होंने डीफ्रॉड करते, क्रेडिटर्स का अगेंस्ट डीफ्रॉड करना, फ्रॉडुलेंट अनलॉफुल पर्पस के लिए काम कर रहे हैं, सर गिल्टी पाए गए हैं पर्सन जो भी फॉर्मेशन जो कंपनी को बनाते हैं, यानी प्रोमोटर्स थे जो कंपनी के बनाने के टाइम पे थे सर, वो गिल्टी पाए गए हैं, फ्रॉड ऑफ मिसफियंस मिसकंडक्ट, इनमें सर गिल्टी पाए गए हैं। या फिर थर्ड चीज सर ऑल रीजनेबल इंफॉर्मेशन जो आपको देनी चाहिए थी मेंबर्स को आपने वो नहीं दी है information, like for example sir ऐसी इंफॉर्मेशन कि हमने किस बेस पे एमडी का, मैनेजर का, डायरेक्टर का कॉम्पेंसेशन जो कमीशन देना है ना सर, उनकी सैलरी देनी है सर, जो कमीशन दिया है, सैलरी दिया है, उसकी कैलकुलेशन आप क्लियरली नहीं बता रहे हो, तो वो इंफॉर्मेशन बतानी चाहिए थी। फॉर्मेशन के टाइम पे डीफ्रॉड किया था आपने, या फिर आप कंपनी के अफेयर्स को, मेंबर्स को किसी के अगेंस्ट में डीफ्रॉड कर रहे हो अपने अफेयर्स को, तो ऐसे पॉइंट पे बोला गया सर ऑपरेशन कर रहे हो, किसी को भी सप्रेस कर रहे हो मेंबर को, उसके राइट दबा रहे हो, फ्रॉडुलेंट अनलॉफुल तरीके से बिजनेस कर रहे हो, तो बोला गया सर अगर ऐसा हुआ है और किसी ने एप्लीकेशन लगाई है, किसी भी पर्सन ने एप्लीकेशन लगाई है, जनरली कंसर्न पर्सन ही लगाएगा, तो उस वाले केस में चाहे तो ट्रिब्यूनल ऑर्डर कर सकता है किस चीज का इन्वेस्टिगेशन। और यहां अगर ट्रिब्यूनल ने ऑर्डर किया, यहां अगर ट्रिब्यूनल ने ऑर्डर किया सर, तो ये आपको पढ़ा था ना सबसेक्शन 2, तो यहां सेंट्रल गवर्नमेंट शेल ऑर्डर करेगा सर इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन। अब ये पढ़ते रहना कि फ्रॉड हो जाएगा, अगर ऐसा पाया गया इन्वेस्टिगेशन करने में, प्रोवाइजो बोलता है, तो सर उस ऑफिसर या डायरेक्टर के अगेंस्ट 447 जो वहां मैंने आपको बताया था उसकी पेनल्टी चलेगी। डन जी। अब सेक्शन 215 बीच में रह गया, वो बोलता है कौन पर्सन इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर बनेगा। बच्चा बाद में बोलेगा सर 215 आपने छुड़वा दिया, बट मैंने छुड़वाया नहीं है। Who can not be an inspector, कौन इंस्पेक्टर नहीं हो सकता? कोई भी फर्म, बॉडी कॉर्पोरेट, एसोसिएशन। क्या मैं बोल दूं एक इंडिविजुअल ही, एक इंडिविजुअल ही इंस्पेक्टर अपॉइंट होगा, कोई आर्टिफिशियल पर्सन नहीं होगा। तो 205 15 ये बात बोलता है, ठीक है जी। 216 पे आ जाओ जी। 216 मैंने आपको क्या बताया था, अभी तो बताया था, investigation of ownership, ownership, beneficial ownership या रजिस्टर्ड बेनिफिशियल बताया था सर। बस तीन बातों को ध्यान रखो। शेल, देखो investigation of the ownership of the company कौन करेगा सर? सेंट्रल गवर्नमेंट करेगा ना। अरे नालायक, ये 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 क्या बताया था मैंने आपको, ये ये कौन करेगा बेनिफिशियल ओनरशिप? Central government. कब कर सकता है इंस्पेक्टर को अपॉइंट? या तो अफेयर्स या ओनरशिप या कनेक्टेड पर्संस या फॉरेन कंपनी, सब कुछ तो बताया था। तो मे ऑर्डर सेंट्रल गवर्नमेंट कर सकता हूं the grounds given in section 216 in grounds पे। और शेल अगर ट्रिब्यूनल के पास कोई एप्लीकेशन आई थी और ट्रिब्यूनल ने किया, where an order of investigation made by the court, बताया था ना ट्रिब्यूनल या कोर्ट भी कर सकती है। यहां आपको एरो लगा के बताया था, देखो अभी अभी रब किया है, इसके थ्रू भी हो सकता है और सेंट्रल गवर्नमेंट को भी हो सकता है। लेकिन सबसेक्शन 2 में वही सेम चीज है, सेम प्रोविजन चलेंगे। अब एक बार मेहनत हो चुकी है, अगर ट्रिब्यूनल ने बोला तो भी हो सकता है। सर कौन कौन से ग्राउंड? फाइनेंशियल इंटरेस्ट चेक करना है sir, control materially influence policy को कौन कर रहा है, बेनिफिशियल इंटरेस्ट किसका है, तो ये चीज चेक करने के लिए सर अगर ये लोग कंपनी को प्रॉपरली मैनेज नहीं कर रहे हैं, कंपनी उसके मेंबरशिप को चेक करना है, ट्रू पर्सन को चेक करना है, एक्चुअली में मालिक कौन है, बाहर वाले तो इंडिया में आके चला नहीं रहे इंडिया को।
और अगर सबसेक्शन 2 में ट्रिब्यूनल ने ऐसा किया है तो शैल अपॉइंट, तो सर सेंट्रल गवर्नमेंट करेगा सर एक एक से ज्यादा इंस्पेक्टर को अपॉइंट, और क्या करेगा सर, मेंबरशिप को चेक करेगा सर एक्चुअली में किसका कंट्रोल है कंपनी में, ठीक है जी। सबसेक्शन 3 में क्या बोला गया, मे डिफाइन, कुछ नहीं है, ये दोनों छोड़ सकते हो, रिवीजन के लिए नहीं है। सेक्शन 200 देखो 210 हो चुका है, 211 12 छुड़वा दिया, 213 हो चुका है ट्रिब्यूनल वाला, 214 हो चुका है सर, अभी पढ़ाया था आपको कि सिक्योरिटी देनी पड़ेगी, 215 पढ़ा चुका हूं, 216 पढ़ा चुका हूं सर, 217 मैंने ना NOTES में पढ़ाया, बाद में पढ़ाऊंगा, पर 217 अभी रुक जाओ, एक बार पहले 219 पढ़ा देता हूं और 218 पढ़ा देता हूं। फॉरेन कंपनी वाला आ जाएगा बीच में, 228 आएगा, फॉरेन कंपनी भी बीच में कवर हो जाएगा। फिर 217 पढ़ा दूंगा सर आप लोगों को, एंड फिर 217 यहां से नहीं पढ़ाऊंगा, नोट से पढ़ाऊंगा बस आपको, वहां मैंने बहुत छोटा करके दिया है। फिर 218 पढ़ाऊंगा मैं आपको INVESTIGATION, 218 भी NOTES से पढ़ाऊंगा, बड़ा प्यारा बनाया NOTES में। एक बार आ जाओ जी NOTES में, एक बार NOTES की तरफ बढ़ते हैं कि मैंने NOTES में शायद डाल दिया है 218 19 दोनों, 217 भी मैं पढ़ाऊंगा, रुक जाओ। देखो जी 218 और 219, 17 पढ़ा दिया, 218 मत देखो पहले, 219 शायद मैंने NOTES में नहीं डाला है, वो रेगुलर क्लास के लिए मैंने छोड़ दिया है, फिर कोई नहीं, 219 में एक बार वहां से दिखा देता हूं आपको। आओ, power of inspector to conduct investigation into affairs of related companies, related companies बताया था ना, उससे रिलेटेड होल्डिंग सब्सिडरी, बस ध्यान से सुन लेना। एन इंस्पेक्टर शैल, यहां इंस्पेक्टर की पावर है बस, यहां इंस्पेक्टर की पावर है, आरओसी की पावर नहीं है। आरओसी की तो सर वैसे भी पावर नहीं थी, मैं तो आपको कंफ्यूज कर रहा था। सेंट्रल गवर्नमेंट की पावर है ना, दैट मींस सेंट्रल गवर्नमेंट ने इंस्पेक्टर को बोल रखा है। क्या सर यहां भी ट्रिब्यूनल बोल सकता है? देखते हैं बोलेगा नहीं, मेरे हिसाब से बोलेगा। देखो, shall subject to the prior approval of the central government, inspector, लेकिन इंस्पेक्टर पहले सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल लेगा। उसको लगता है सर अफेयर्स चेक करते टाइम पे सर इसकी तो रिलेटेड कंपनी में भी गड़बड़ है, तो अपने आप से नहीं बजाएगा, सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल लेगा और फिर आगे बढ़ेगा। इन्वेस्टिगेट द अफेयर्स। तो देखो रिलेटेड कंपनीज में कैसे पता लगेगा, अफेयर्स चेक कर रहा था, ओनरशिप चेक कर रहा था इंस्पेक्टर, और उसको चेक करते करते लगा कि सर रिलेटेड कंपनीज में भी गड़बड़ है, लाओ सर उनको भी, लेकिन अपने आप से नहीं, पहले अप्रूवल ले लो। जैसे सीज करने, सीजर करने के लिए स्पेशल कोर्ट से अप्रूवल ली थी ना इंस्पेक्टर ने, वैसे सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल ले लो सर रिलेटेड कंपनीज में जाने के लिए। अब सिर्फ रिलेटेड कंपनीज नहीं है, ध्यान से देखना। अब कौन कौन आएंगे सर इसमें, कोई भी body corporate, any other body corporate, इससे अलग जिसको हम कर रहे हैं उससे अलग, इज विच इज और हैज एट एनी रेलेवेंट टाइम, कभी भी कंपनी की सब्सिडरी रही है, कंपनी की होल्डिंग रही है, या फिर होल्डिंग की सब्सिडरी रही है। तो इस कंपनी की सब्सिडरी, होल्डिंग या होल्डिंग की सब्सिडरी है, कभी भी रही है, अब है या रही है। कोई भी दूसरी body corporate sir which is और has at any relevant time been managed by any person, sir उन पर्सन ने मैनेज की थी सर वो बॉडी कॉर्पोरेट, एमडी ने, मैनेजर ने, हु इज और वॉज या अब है या था रेलेवेंट टाइम द एमडी।
और the manager of the company. Sir managed by person, sir उस कंपनी का भी वो एमडी या मैनेजर था और वो हमारा भी एमडी या मैनेजर था, और ऐसे पर्सन ने की है सर जो किसी बॉडी को, जिस कंपनी में फ्रॉड पाया गया ना, और वो एमडी या मैनेजर किसी दूसरी के भी बोर्ड में भी एमडी या मैनेजर था, तो उस रेलेवेंट कंपनी में पकड़ लो सर। यानी क्या, क्या मैं बोल दूं common MD, common managerial person, तो जिन जिन कंपनी में आप कॉमन एमडी हो या मैनेजर हो उनको पकड़ लिया, उनको धर लिया सर। जिस कंपनी की INVESTIGATION चल रही है उनसे रिलेटेड कंपनीज को भी उठा लेंगे। आगे देखो जी ध्यान से, एनी अदर बॉडी कॉर्पोरेट, देखो यहां पर्सन भी आ जाएगा, तभी मैं बोल रहा हूं सिर्फ कंपनी मत बोलो, और भी हैं। Whose board of directors comprises nominee, देखो सर कोई दूसरी बॉडी कॉर्पोरेट जिसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के अंदर नॉमिनी डायरेक्टर हमने, हमारी जिसके अगेंस्ट हमारा INVESTIGATION चल रहा है, इन्वेस्टिगेटिंग कंपनी जिसके अगेंस्ट INVESTIGATION चल रहा है, इस कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने, इस कंपनी ने सर वहां नॉमिनी डायरेक्टर को अपॉइंट किया है उस कंपनी में, नॉमिनीज ऑफ द कंपनी और इज अकस्टम्ड, या फिर सर वो अकस्टम्ड टू एक्ट है, मतलब हम शेडो डायरेक्टर है उसके, हम शेडो डायरेक्टर है उसके, in accordance with the directions और instruction of the company और इट्स डायरेक्टर्स। बात आ गई समझ? Any person who is और has at any relevant time for the company's management में था या मैनेजर था और एम्प्लॉय था। सर कभी भी कंपनी के अंदर हु इज और हैज है या था कभी भी कंपनी के मैनेजमेंट में है, एमडी है, मैनेजर है, एम्प्लॉय था कंपनी का, पहले था अभी भी है, तो उसको भी धर लेंगे। सर कॉर्पोरेट है या फिर पहले भी थे एम्प्लॉय और उनको भी, सिर्फ इन्वेस्टिगेटिंग कंपनी नहीं, उन सारे लोगों को भी हम क्या कर सकते हैं, INVESTIGATION, उन लोगों के अकाउंट्स का भी INVESTIGATION कर सकते हैं, उनकी सैलरी, उनके आईटीआर्स वगैरह सब, उनके घर पे जाकर उनके डॉक्यूमेंट्स का INVESTIGATION कर सकते हैं। तो वही चीज बोली गई, सेम प्रोविजन सर दो सौ दस वाले, दो सौ बारह वाले, दो सौ तेरह वाले जो लगते हैं, एनसीएलटी वाले, ट्रिब्यूनल वाले, दो सौ बारह एसएफआईओ वाले और जो INVESTIGATION वाले, वो सेम टू सेम हमारे फॉरेन कंपनीज पे लगते हैं। यानी क्या मैं बोल सकता हूं सर चैप्टर फोर्टीन के अंदर जो भी प्रोविजन लगेंगे म्यूटेटेड वो सारे के सारे फॉरेन कंपनीज पे भी लगेंगे। तो दो सौ अट्ठाईस भी हो गया पूरा। सर दो सौ सत्रह में ऐसे नहीं पढ़ा रहा हूं, एक बार फटाफट से ना NOTES को देख लो। पावर्स है सर, पावर्स एंड ड्यूटीज किसकी सर, एक मिनट के लिए देख लो हेडिंग क्या है। Powers, procedure and powers of inspector. Sir क्या प्रोसीजर और क्या पावर होगी इंस्पेक्टर की, बहुत ध्यान से पढ़ना, एग्जाम में आ गया कोई डर नहीं है सर, हमने तो चार्ट बना रखा है, बस ये लिखाना, एग्जाम में मार्क्स पूरे आ जाएंगे। वाइल कंडक्टिंग INVESTIGATION, जब INVESTIGATION कर रहा है, powers of the inspector, procedures and powers, central government, state government, police, legal authority shall provide assistance to the inspector. Sir पूरी की पूरी हेल्प करेंगे इंस्पेक्टर की। Inspector will have same power as civil court. Sir जब वो INVESTIGATION करेगा, हेल्प तो करेंगे वो लोग, उसके पास जैसे सिविल कोर्ट के पास पावर है ना, सारी की सारी पावर दी गई है। सर सम्मन दे सकता है, अटेंडेंस कर सकता है किसी पर्सन को, आओ मेरे सामने आओ।
डिमांड कर सकता है कोई भी इंफॉर्मेशन, डिमांड है विच इज नेसेसरी, सर कोई भी इंफॉर्मेशन मंगवा सकता है, डिमांड कर सकता है। कैन डिमांड एनी बुक्स, कोई भी बुक्स मंगवा सकता है, इंफॉर्मेशन मंगवा सकता है। Examining an oath, sir examine कर सकता है ओथ पे, एविडेंस को एग्जामिन, बुक में पढ़ लेना। ऑफिसर को, डायरेक्टर को बोल सकता है मेरे सामने आओ, या फिर attendance any other person, officer director employees की या फिर किसी दूसरे पर्सन की भी अटेंडेंस बोल सकता है आप आओ, only after obtaining approval of the central government. लेकिन किसी और पर्सन का अगर आपको चाहिए तो सर सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल लेनी पड़ेगी। डायरेक्टर ऑफिसर को तो वैसे ही बुला सकता है, किसी और पर्सन को बुलाना है ना, मान लो जो कंपनी के सेलर थे जिससे कंपनी में खरीदा गया था, तो उनके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट को बुला सकता है। ठीक है जी। The com-, the directors, officer और the employee are bound to comply with the order of the inspector assisted. तो सर जो भी ऑर्डर आया ना इंस्पेक्टर का, कंपनी के डायरेक्टर, ऑफिसर और जो अदर पर्सन है वो बाउंड है सर, उनको फॉलो करना पड़ेगा। अगर नहीं करते हैं, इफ नॉट, तो पेनल्टी लगेगी सर डायरेक्टर पे और ऑफिसर पे, एक साल तक की जेल और पच्चीस हजार से एक लाख तक का फाइन। और एनी अदर पर्सन जो कंप्लाई नहीं करते हैं सर छह महीने तक की जेल और फाइन सेम है पच्चीस हजार से एक लाख तक का। और साथ में सर वो डायरेक्टर का वैकेशन ऑफ ऑफिस हो जाएगा, उस एम्प्लॉय का वैकेशन ऑफ ऑफिस हो जाएगा सर 167 का अकॉर्डिंग आपको अपना ऑफिस वैकेट करना पड़ेगा और आप डिस्क्वालीफाइड भी हो जाओगे। समझ में आ गई बात? पार्ट टू क्या बोलते हैं सर इसी का ही, सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करेगी? अब हमें लगता है कि सर मुझे ना बाहर वाले इसकी ना इंफॉर्मेशन इंडिया से बाहर है, या इंडिया से बाहर वाले को लगता है जो वहां की इंफॉर्मेशन इंडिया में है। तो यहां बोला गया है सेंट्रल गवर्नमेंट की और फॉरेन गवर्नमेंट की ना, जो वहां के देश की गवर्नमेंट और हमारे यहां के सेंट्रल गवर्नमेंट है, इनके बीच में एक रेसिप्रोकल एग्रीमेंट साइन हो रखा है for exchange of information records for necessary investigation. तो अगर हमें चाहिए इंडिया से बाहर, हमें चाहिए इंडिया से बाहर, तो इंस्पेक्टर रिक्वेस्ट करेगा सेंट्रल गवर्नमेंट को, सेंट्रल गवर्नमेंट रिक्वेस्ट करेगा इंडिया से बाहर, एंड देन हमारे पास इंफॉर्मेशन आएगी। बहुत ध्यान से एग्जाम में आ सकता है। Foreign government will exchange information records with the government. कैसे? स्टेप देखो, step number one, inspector will make an application to the Indian court. Inspector will make an application to the Indian court, application लगाएगा इंडियन कोर्ट को, फिर इंडियन कोर्ट को एप्लीकेशन लगाएगा इंस्पेक्टर, सॉरी गवर्नमेंट को नहीं कोर्ट को। Indian court will provide a letter of request, letter of request to a court competent outside India. Sir जो इंडिया से बाहर वाली कोर्ट है उसको, फॉर एग्जाम्पल किस चीज के लिए, एग्जामिनिंग एनी पर्सन, सर उसको यहां भेजो एग्जामिन करना है, जिसके साथ रेसिप्रोकल एग्रीमेंट हो रखा है। रिकॉर्डिंग स्टेटमेंट, सर जो भी वो पर्सन है उसकी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करनी है। Producing any books record, sir मुझे वहां की कुछ बुक्स चाहिए, रिकॉर्ड्स चाहिए। Thereafter court situated outside India will provide document record etcetera to court in India. Sir उन सारे लोगों की स्टेटमेंट लेके फिर जो भी रिकॉर्ड लेके इंडिया में भेज सकता है। Finally Indian court will provide evidence to the inspector. Indian court evidence देंगे सर इंस्पेक्टर को।
Government of India will exchange information with the foreign government. अब प्रोसेस थोड़ा टिपिकल होगा, इंडिया वाले को इंडिया से बाहर इंफॉर्मेशन देनी है, बाहर वाले अगर मांग रहे हैं तो क्या होगा, बाहर वाली कोर्ट इंडिया की कोर्ट को बोलेगी, बाहर वाली कोर्ट इंडिया की गवर्नमेंट को, foreign court will provide letter of request to central government, court को नहीं सेंट्रल गवर्नमेंट को। Central government will direct Indian court को, अब इंडियन कोर्ट को बोलेगा to proceed with the matter, sir इसको लेकर आगे बढ़ो। इंडियन कोर्ट किसको बोलेगी, will authorise करेगी कि इंस्पेक्टर को to investigate the matter, sir इस मैटर को देखो, and provide a report thereon within thirty days, thirty days में रिपोर्ट बना के दो, अनलेस अदरवाइज प्रोवाइडेड। सर कुछ और टाइम पीरियड है तो बात एक अलग है। Then inspector shall provide information to the Indian court. अब इंस्पेक्टर इंडियन कोर्ट को इंफॉर्मेशन देगा, रिपोर्टिंग देगा, इंडियन कोर्ट आगे फिर किसको फॉरवर्ड कर देगा, फॉरेन कोर्ट। बिल्कुल इजी सा प्रोसेस है, बस एक बार समझना था, अब आप चेक कर सकते हो बाद में, ठीक है जी। सर 217 हो गया, एक बार 218 देखते हैं। जस्ट 218 की हेडिंग, ये बहुत लंबा सेक्शन था, इसको मैंने चार्ट की फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, पढ़ते रहना। Protection of employees during the investigation, बड़ा प्यारा सेक्शन है। सर जो भी एम्प्लॉय होंगे ना हमारी कंपनी के जिसका INVESTIGATION चल रहा है, उस कंपनी के जो भी एम्प्लॉइज हैं, डायरेक्टर्स हैं, ऑफिसर्स हैं, उनको आप नहीं निकाल सकते जिस कंपनी के अगेंस्ट INSPECTION INQUIRY INVESTIGATION चल रहा है। जिस भी कंपनी के अगेंस्ट INVESTIGATION चल रहा है, एसएफआईओ वाला चल रहा है, सेंट्रल गवर्नमेंट वाला चल रहा है, सर ट्रिब्यूनल वाला चल रहा है, सर जो भी रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशंस का चल रहा है, सर जो भी रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशंस का चल रहा है, जिस भी ऑर्गेनाइजेशंस के ओनरशिप का चल रहा है, तो जिस भी ऑर्गेनाइजेशन के अगेंस्ट INVESTIGATION चल रहा है मान लो उस ऑर्गेनाइजेशन के, या फिर जिस ऑर्गेनाइजेशन के अगेंस्ट सर ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट का केस चैप्टर 16 सेक्शन 241 से 244 सेक्शन ऑपरेशन INVESTIGATION का, ऑल्दो चैप्टर, चैप्टर 6 बोला है, इसमें क्लास एक्शन सूट भी आएगा, सेक्शन दो सौ पैं-, 235 भी आएगा इसमें, तो 245 सॉरी, ठीक है। तो जिस भी ऑर्गेनाइजेशन का केस चल रहा है वो ऑर्गेनाइजेशन प्रोटेक्शन दी गई है उसके एम्प्लॉइज को, अपने एम्प्लॉइज को निकालेगी नहीं, अपने एम्प्लॉइज को परमानेंटली नहीं निकालेगी या टेम्परेरी सस्पेंड नहीं करेगी, डिस्चार्ज नहीं करेगी। कंपनी इंटेंट टू चाहती है कंपनी डिस्चार्ज करना, सस्पेंड करना कोई भी अपने एम्प्लॉइज को, रिड्यूस करना rank of any employees. Sir किसी भी एम्प्लॉय को निकाल नहीं रही है लेकिन उसको डिमोट कर रही है, प्रमोट नहीं डिमोट कर रही है, डिमोशन, डिमोशन लिख लेना है। Reduce the privilege of any employee, जितनी उसके पास पावर थी उसको कम करना चाह रही है, ऐसा नहीं कर सकती, करेगी लेकिन कैसे, company can do so only after making application to the tribunal. Sir tribunal का एप्लीकेशन लगाएगी, एनसीएलटी को एप्लीकेशन लगाएगी, कंपनीज एक्ट की बात चल रही है, will provide approval. और सर अगर वो अप्रूवल देता है फिर मना करता है 30 दिन में, वो अपना आंसर देगा। अगर 30 दिन में नहीं दिया तो मान लिया जाएगा, अगर no refusal within 30 days नहीं दी तो मान लिया जाएगा डीम्ड अप्रूवल। सर इसका मतलब आप रिमूव कर सकते हो। बट अगर नेगेटिव दी गई, अगर नेगेटिव दी नहीं सर आप रिफ्यूज कर दिया, नहीं आप नहीं हटा सकते, तो इसके अगेंस्ट आप अपील में जा सकते हो ट्रिब्यूनल के ऑर्डर के अगेंस्ट। अपील 30 दिन में, अगले 30 दिन में, या तो डीम्ड है या ना आंसर आ गया तो 30 दिन, तो सर 30 दिन प्लस 30 दिन अपील के। अगर पहले ही डीम्ड ना आ गई, मान लो 10 दिन में नो आ गया आंसर, तो अगले 30 दिन में।
सर अपीलेट ट्रिब्यूनल का, अब एनसीएलएटी का, एनसीएलएटी का जो भी ऑर्डर होगा वो फाइनल ऑर्डर होगा और बाइंडिंग ऑर्डर होगा। बाइंडिंग होगा, provides its decision shall be binding and final. उसके अगेंस्ट सुप्रीम कोर्ट में अपील नहीं जाएगी, साफ साफ मना कर। सुप्रीम कोर्ट में अपील नहीं जाएगी, साफ साफ मना कर दिया। अंदर पढ़ोगे सेम सब कुछ लिखा है, सब कुछ सेम लिखा है, मजा आ जाएगा। बस ये अपील देखो 30 दिन वाली बात, 30 दिन तक आप वेट करोगे, अगर नहीं आए तो डीम्ड अप्रूवल मान लेंगे। बात आ गई समझ। सर 219 मैं पहले पढ़ा चुका हूं, 218 भी हो गया, 217 भी हो गया, 220 तक सारा हो गया। अब देखो सीजर ऑफ द डॉक्यूमेंट, देखो इसके मैं NOTES नहीं भी बनाए तो मुझे नहीं लगता इसके मैंने NOTES दिए हैं आप लोगों को, फ्रीज के दिए, सीज के नहीं दिए, कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं, पढ़ लेना, ये सेल्फ के लिए छोड़ लो। मैं सीज सेम चीज है जो मैंने वहां पढ़ा है, सेम एज सेक्शन 209, 209, बस वहां सर मैंने आपको टेन्योर बोला था ना 180 दिन वाला, लेकिन यहां कोई भी ऐसा टेन्योर नहीं बोला गया सर, यहां 180 डेज कहीं भी नहीं बोले गए हैं, तो ये बात ध्यान में रखनी है। और, और सारा सेम है, वापस देते टाइम पे आप उसमें आइडेंटिफिकेशन मार्क, कॉपीज, एक्सट्रैक्ट ले सकते हो, लेते टाइम पे कंपनीज को उसकी कॉस्ट पे कॉपीज, मार्क वगैरह जो भी एक्सट्रैक्ट लेना चाहता है ले सकता है, बट वो 180 दिन वाला और 180 दिन में रिफंड करने वाला वो यहां नहीं है। बट हाँ वो सीआरपीसी की सारी की सारी पावर वाला सेम है, आप लिख सकते हो as it is same except 180 days लिख सकते हो। प्रेरणा जैन बोल रहे हैं thank you sir, thank you Prerna, thank you to you even. तो इतना समझ में आ गया सारे बच्चों को। Freezing the assets of companies on inquiry and investigation, section 221, freezing. Sir chart बना रखा है, चार्ट में देखते हैं। फ्रीज कर लेना मतलब कंपनी की एसेट्स को फ्रीज कर लेंगे जिसके अगेंस्ट INVESTIGATION चल रही है। Tribunal can direct for freezing the asset, कर सकती है freezing the assets for a period. कब, कब करेगी सर? इफ, अगर इन लोगों की एप्लीकेशन आएगी, अगर ये, ये, ये लोग बोल देंगे तब फ्रीज कर सकती है, कैन चाहे तो may, freezing the assets for a period as it may deemed fit, लेकिन 3 साल से ज्यादा कभी भी फ्रीज नहीं करेगी। जितना कंपनी को ठीक लगेगा, एनसीएलटी को ठीक लगेगा उतना करेगी, लेकिन 3 साल से ज्यादा कभी भी नहीं करेगी। और बोल सकती है, डायरेक्ट कर सकती है कंपनी को need to comply with the order. अगर कंपनी नहीं करती सर कंपनी के ऊपर पेनल्टी लगेगी, देख लेना सेक्शन में जाके और अपने NOTES में डाल लेना। इफ अगर इन लोगों ने एप्लीकेशन लगाई है तो, if, if central government has made an application, necessary inspection and investigation करने के बाद ऐसा हुआ है, एक बार देख लेते हैं इसको। In connection with inquiry and investigation, sir inquiry and investigation के बाद ऐसा हुआ है। Complaint by member provided in section 244, section, section operation mismanagement में अगर आपने कंप्लेंट, सर वहां कौन कर सकता है, याद है ना सब बच्चों को लिमिट, 100 member, 1 by tenth of the number, 1 by tenth of the share holding, total vote, voting power, total voting.
शेयर होल्डर्स जितनी टोटल वोटिंग पावर है उसका पता है ना सब बच्चों को, इनमें विच एवर इज लोअर और इनमें से कोई भी एक कर सकता है। मेंबर या मेंबर्स पढ़ लेना जाके, या संडे वाले दिन Marathon लूंगा, लाइव Marathon, उसमें आ जाना, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। Complaint by creditor having outside, having outstanding, ऐसा क्रेडिटर जिसके एक लाख रुपया उससे ज्यादा कंपनी के लिए आउटस्टैंडिंग है, तो कोई भी, कोई भी एक। INSPECTION INQUIRY के बाद ऐसा लग रहा है, INVESTIGATION के बाद ऐसा है, सेंट्रल गवर्नमेंट बोल दे, ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट की एप्लीकेशन आई हुई है, या complaint by any other person, कोई भी कंप्लेंट लगा दे सर कि सर प्लीज सर इसके अकाउंट्स को फ्रीज कर दो, इसके एसेट्स को फ्रीज कर दो, हो सकते हैं। Imposition, prohibition, restriction, sale, transfer, और सर प्रोहिबिट कर सकता है, इंपोज कर सकता है, रेस्ट्रिक्शन लगा सकता है, सेल करने पे, ट्रांसफर करने पे, फ्रीज का मतलब सर ये लगा सकता है, 218 बोलता है। तो हो गया है, ये सेम है, सेम है सिक्योरिटी वाला सर, वही 3 साल तक आप अपनी सिक्योरिटी, लेकिन वहां क्या बोला गया था, यहां बस किस चीज के लिए बोला गया है, यहां उसको सेल करने के लिए भी बोला गया। देखो एक मिनट, सेम है, सेम सेम, यहां बस सिक्योरिटीज के लिए, जो कंपनी की सिक्योरिटी, अब इनमें कोई भी डीलिंग नहीं होगी। तो 222 लिख लेना सिक्योरिटीज के लिए, 221 लिख लेना फ्रीज एसेट्स के लिए, वहां सिक्योरिटी के लिए सेम है सर, ये एसेट्स के लिए है, अगर सिक्योरिटीज के लिए देखना है तो आपको, लेकिन ये एप्लीकेशन बस दो ही बंदे लगा पाएंगे ध्यान से, सेक्शन 222 में। मैं कह रहा हूं ना कुछ डिफरेंस है बस, वो अब याद आ गया मुझे। If in connection with investigation और कंप्लेंट, देखो या तो INVESTIGATION कनेक्शन में या INSPECTION भी नहीं है, सिर्फ INVESTIGATION के कनेक्शन में अगर ऐसा लगता है, और दूसरा कोई भी पर्सन कंप्लेंट करता है, तो सर यहां ये 3 पॉइंट नहीं है, ये ध्यान रखना, या ये वाला पॉइंट नहीं है, कंप्लेंट वाला पॉइंट है, ये नहीं है, ये नहीं है, और इसमें भी ये नहीं है, बस ये है। तो ये दो ग्राउंड पे ही आप INVESTIGATION मतलब इनका सिक्योरिटी फ्रीज होगी। अगर नहीं मानते सर ये फाइन पेनल्टीज है, देख लेना, ये लिख लेना अपने NOTES में सारा बच्चा। चलो जी बस ऑलमोस्ट ये देखो INSPECTION, इंस्पेक्टर्स की रिपोर्ट। अब इंस्पेक्टर ने जो रिपोर्ट बनाई है अपनी INVESTIGATION में, बताया था मैंने वहां, जैसे वहां 208 में बनेगी, 223 में बनेगी, सेम, बट यहां एक चीज ऐड कर दी, यहां इंटरिम रिपोर्ट भी हो सकती है, वहां इंटरिम रिपोर्ट का कोई प्रोविजन नहीं था, बट मेरे अकॉर्डिंग वहां होनी चाहिए इंटरिम रिपोर्ट भी। तो इंटरिम रिपोर्ट भी दे सकते हो या फाइनल रिपोर्ट भी, किसको देंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट को देंगे सर, राइटिंग में देंगे या आपने टाइप किया तो प्रिंटेड फॉर्म में देंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट को देंगे। हाथ से लिखे तो राइटिंग में, टाइप किया तो प्रिंटेड फॉर्म में उसकी दे दो। और इसकी कॉपी भी, copy of the report obtained by member creditor, कोई भी उसको ले सकता है, जिसके भी राइट अफेक्ट हो रहे हैं वो ले सकता है। और कैसे देंगे, सील्ड कवर में पैक करके देंगे, सर्टिफिकेट पब्लिक मतलब पढ़ते रहना, कुछ ज्यादा इसमें कुछ नहीं है। अब मैंने आपको बताया था ना फॉलो अप एक्शन, अब जैसे रिपोर्ट आई सेंट्रल गवर्नमेंट क्या क्या एक्शन ले सकता है सर, क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन में प्रोसिक्यूट, उस अगेंस्ट क्रिमिनल एक्शन ले सकता है। कहां पढ़ोगे आप, एडजुडिकेशन वाले चैप्टर्स में आगे। Winding up sir, winding up करवाने के लिए भी बोल सकता है जस्ट एंड इक्विटेबल ग्राउंड, या फिर सर ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट की एप्लीकेशन लगा सकता है कि सर कंपनी में ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट हो रहा है, करो सर, बोथ या फिर दोनों भी एक्ट कर सकता है।
Winding up for the recovery of money, sir property को बेच के जिनका पैसा है उनको पहले पैसा दो, सिर्फ recovery of money, just and equitable नहीं है, रिकवरी ऑफ मनी अंदर आप लोग पढ़ते रहना। डिसगोर्जमेंट, डिसगोर्जमेंट का मतलब होगा, मैंने यहां डाला है sir, acting of giving and something, giving up something such as profit obtained by illegal और अनएथिकल मींस। सर आपने कोई प्रॉफिट अनएथिकल अपनी पोजीशन का मिसयूज करके लिया है जो आपको नहीं लेना चाहिए था, तो वो आपको रिफंड करना पड़ेगा। फाइनल के बच्चों सबको पता है, रॉन्गफुली अगर आपने कोई भी प्रॉफिट लिया है तो सर उसको रिफंड करना, सेंट्रल गवर्नमेंट बोलते हैं कि सर उस पर्सन को रिफंड करना पड़ेगा। May file an application before, देखो ये सारे ग्राउंड है ना, सेंट्रल गवर्नमेंट खुद नहीं ले सकता, कभी आप सोच लो खुद, सब में सेंट्रल गवर्नमेंट ट्रिब्यूनल को बोलेगा, सब में सेंट्रल गवर्नमेंट किसको बोलेगा सर, ट्रिब्यूनल को बोलेगा सर, सब में सेंट्रल गवर्नमेंट ट्रिब्यूनल को एप्लीकेशन लगाएगा कि सर ट्रिब्यूनल के अगेंस्ट ये हो। हाँ बस प्रोसिक्यूशन वो खुद से कर सकता है, प्रोसिक्यूशन वो खुद से कर सकता है ट्रिब्यूनल में, बट अदरवाइज जो ट्रिब्यूनल को एप्लीकेशन लगाएगा सर वाइंडिंग अप कर दो, सर जो भी पैसा डिसगोर्जमेंट अमाउंट उन्होंने लिया है, प्रॉपर्टी ली है, कैश लिया है, उसको रिफंड करवा दो, ठीक है ना। तो एक्सपेंसेस देखो इतना बड़ा है, मैं सारा इनडेप्थ नहीं पढ़ा पाऊंगा, मैंने सारा आपको बेसिक क्लियर कर दिया, जो इंपॉर्टेंट था सारा मैंने चार्ट्स में दे दिया। एक्सपेंसेस ऑफ INVESTIGATION सारा बता चुका हूं। देखो एक तो आपने बता, बताया था मैंने आपको 214 के अंदर सिक्योरिटी डिपॉजिट, अब ये बोल रहा है कि जो खर्चा आया है ये सारा करने में कौन बेयर करेगा, any person convicted on prosecution, कोई भी पर्सन जो ऑफिसर इन डिफॉल्ट है, कंपनी है, सब कुछ, एनी कंपनी और बॉडी कॉर्पोरेट, और अनलेस ए प्रोसिक्यूशन इज इंस्टीट्यूटेड, अगर सर प्रोसिक्यूशन नहीं की, अब हम बोल रहे हैं अगर प्रोसिक्यूशन कर दी सेंट्रल गवर्नमेंट ने 224 में, सबसे पहले प्रॉब्लम क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन वो कर दी तो ठीक, अगर नहीं की तो company body corporate managing director dealt with the report of the inspector. And sir वो 213 में सर अगर ऐसा है तो जो भी ट्रिब्यूनल ने applicant for the investigation undertaken to such extent as the central government, तो ट्रिब्यूनल भी करे, जो भी एप्लीकेशन जिस पर्सन ने ट्रिब्यूनल में लगाई थी, बताया था ना वो मेंबर्स ने लगाई है या एनी अदर पर्सन ने लगाई है, तो जो भी एप्लीकेंट होगा वो बियर करेगा। तो 214 के अंदर सिक्योरिटी डिपॉजिट भी देना है और ये भी, वो तो देना ही देना है, अदर देन एक्सपेंसेस वो तो देना ही देना है, लेकिन इनिशियली सेंट्रल गवर्नमेंट करेगा, बाद में इंडेमनीफाई डीफ्रे कर लेगा सेंट्रल गवर्नमेंट किससे, इन इन लोगों से जिसके अगेंस्ट ऑर्डर है उस कंपनी से। और अगर क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन नहीं लिया है तो किसी भी बॉडी कॉर्पोरेट या जिस, जिसको भी मतलब एक तरह से रिलैक्स करके छोड़ दिया है, पैसे लेके छोड़ दिया है, उनसे लेगा, या फिर जिसने भी एप्लीकेशन एनसीएलटी में लगाई थी, एनसीएलटी के ऑर्डर की वजह से मैं आया हूं, तो एनसीएलटी से ले लेगा, ठीक है जी। ये पढ़ते रहना सर। वॉलंटरी वाइंडिंग अप अगर हो गया, कंपनी ने वाइंडिंग अप ऑर्डर आ भी गया, कैसा भी वाइंडिंग अप, ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट का और एप्लीकेशन लग गई, वॉलंटरी वाइंडिंग अप हो गया, एसआर पास करके हो गया, व्हाटएवर जो भी ट्रिब्यूनल के पास पेंडिंग है उसका हमारे INVESTIGATION के ऊपर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। फिर भी इंस्पेक्टर को बताना होगा, अगर कोई ऐसी एप्लीकेशन एनसीएलटी के सामने आ गई, इंस्पेक्टर को सर ट्रिब्यूनल को बताना होगा कि सर इस कंपनी के अगेंस्ट INVESTIGATION चल रहा है, जेन ट्रिब्यूनल को जो भी सही लगेगा वो ऑर्डर डीम्ड फिट वो पास कर देगा। देन इस केस में क्या होगा, inspector shall inform the tribunal, सब कुछ सेम है। लीगल एडवाइजर्स और बैंक, ये ध्यान रखना, एक प्रोविजन होता है इंडियन एविडेंस में एक्ट में, I guess if I am not wrong सेक्शन 27 होगा या 30 होगा, 34 होगा, मतलब इंडियन एविडेंस एक्ट में वहीं पे सेक्शन है प्रिविलेज्ड कम्युनिकेशन, मतलब जो भी एक लीगल एडवाइजर एडवोकेट के बीच में और उसके क्लाइंट के बीच में जो कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन होती है वो नहीं बताएगा इंस्पेक्टर को, और ना ही बैंकर कोई भी कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन इंस्पेक्टर को बताएगा। तो ट्रिब्यूनल और सेंट्रल गवर्नमेंट या रजिस्ट्रार या inspector shall not require any disclosure by legal adviser या बैंकर, जो भी प्रिविलेज्ड कम्युनिकेशन मानी जाएगी किसी भी क्लाइंट के बारे में नहीं ले सकते। ऑल्दो एग्जाम में आना मुश्किल है, बट फिर भी मैं तो आपको बता रहा हूं कि सर अगर ऐसा हो जाए, पेनल्टी फॉर फॉल्स स्टेटमेंट वगैरह अगर आप देते हो जो भी लोगों को, तो फ्रॉड के केस में तो फंसोगे और इन सारे केसेस में आप फंस जाओगे। जो इंफॉर्मेशन दी वो आपने गलत इंफॉर्मेशन दी, म्यूटिलेट करके दी, फ्रॉड करके दी, टेम्पर करके दी, तो सर इस सेक्शन के अंदर आपके अगेंस्ट पेनल्टी लग जाएगी। देख लेना, ये पढ़ लेना, ये सेल्फ है सर। सीएस क्या करता है, ये सारा का सारा सेल्फ है। बेसिक हिस्ट्री, एसएफआईओ कहां से आया, देखो मैं आपको बता दूं एसएफआईओ क्या है, एक मल्टी मल्टी डिसिप्लिनरी ऑर्गेनाइजेशन है, बहुत ध्यान से पढ़ेंगे। जैसे सीबीआई होती है ना, ऐसे ही कंपनीज एक्ट में व्हाइट कॉलर क्राइम्स के लिए एसएफआईओ आया। देखो व्हाइट कॉलर क्राइम्स के लिए कैपिटल मार्केट के, टैक्सेशन से related investigation, company law, information technology, forensic audit, जो इस फील्ड में एक्सपर्ट होंगे ना, इसमें वो सारे एक्सपर्ट और डायरेक्टर इसको मिलके एसएफआईओ का ऑफिस होल्ड करेंगे। और सर जो भी डिटेक्ट करेंगे और प्रोसिक्यूट करेंगे ऐसे क्राइम, ऐसे प्रोसिक्यूशन जो व्हाइट कॉलर, विजय माल्या, नीरव मोदी, पढ़ा है ना सबने, तो ऐसे ऐसे क्राइम्स को क्या करेंगे सर, होल्ड करेंगे। The SFIO normally took up for investigation only such cases which are characterized by complexities and having interdepartmental and multidisciplinary ramification. Sir एक से ज्यादा अथॉरिटीज की पावर है, कंपटीशन में भी आ रहे हैं, कंपनीज एक्ट में भी आ रहे हैं sir, different different regulatory bodies में आ रहे हैं, और कॉम्प्लेक्स मैटर है सर, व्हाइट कॉलर क्राइम, बड़े बड़े लोग हैं, अथॉरिटीज भी डरती है उनसे। एसएफआईओ के हाथ में केस जाएगा, जैसे सीबीआई के हाथ में जाता है जब पावर पुलिस से बाहर हो जाती है। Substantial involvement of public interest, sir बहुत सारे लोगों का हित जुड़ा है, Satyam case. Possibility of the investigation leading to और contributing towards a clear improvement in the system. Sir बहुत जरूरी है इन्वेस्टिगेशन एसएफआईओ से करवाना। सर सिस्टम ही इतना गंदा हो चुका है, उसको चेंज करना है, लॉज प्रोसीजर्स को चेंज करना है, क्योंकि एसएफआईओ करेगा तभी सब काम चलेगा। सबसे सीनियर अथॉरिटी बनाई गई है सर सीरियस केसेस के लिए, सीरियस फ्रॉड केसेस के लिए। फ्रॉड 447 सिर्फ नॉर्मल एक इंसान ने नहीं किया है, फोर्जरी वोर्जरी नहीं हुई है, बड़े लेवल पे अगर क्राइम हुआ जिसमें बहुत सारे लोगों का हित जुड़ा है, तो sir department of companies affairs आज एमसी हो चुका है। पहले मैं आपको बता दूं एक बात, 1956 में, 1956 में एसएफआईओ नहीं था, था लेकिन सेक्शन नहीं था, एसएफआईओ का कोई भी सेक्शन नहीं था, जस्ट एक वर्किंग पेपर के ऊपर एसएफआईओ था। अब 2013 में इसका सर 211 सेक्शन बना दिया गया एंड 212 सेक्शन बना दिया। देखो सर बनाया तो कब गया था, 2003 में, लेकिन उस टाइम इसका कोई सेक्शन नहीं था कंपनीज एक्ट में। अब दो सेक्शन दे दिए, अपॉइंटमेंट 211 में, प्रोसीजर कैसे वो काम करेगा 212 में, सारा चार्ट बना रखा, टेंशन ना लो। सर एस्टेब्लिशमेंट किसका होगा, The office headed by the director enforcement, जैसे डायरेक्टर हेड करेगा, जैसे एनफोर्समेंट डायरेक्टर बड़े लेवल का director, additional director, assistant director, ये हेड करेंगे। प्लस में सर एक्सपर्ट का भी ग्रुप होगा जो उनके ऑफिस में होल्ड करेंगे। एक्सपर्ट किस फील्ड में? Banking, corporate affairs, taxation, forensic audit, capital market, information technology, law, other fields में सर सब में एक्सपर्ट होगा। ये पढ़ते रहना सर आप रूल्स, ये मैंने पढ़ा रहा हूं। डायरेक्टर का rank not below the rank of joint secretary होगा। सर जो अदर लोग हैं उनको भी पूरा एक्सपीरियंस होगा। रूल फोर के अकॉर्डिंगली वो काम करेंगे। ये पढ़ते रहना, ये थ्योरी है, सेल्फ पार्ट है आप लोगों का। Investigation into the affair, sir दो सौ बारह में बताया गया है कि अफेयर्स का INVESTIGATION ये कैसे करेगा। सर ये हिस्ट्री और सेक्शन दो सौ ग्यारह आता है एग्जाम में। देखो हिस्ट्री तो नहीं आएगी, बट दो सौ ग्यारह और ये रूल पूछ भी सकते हैं, ये पूछ सकते हैं कि सर कौन कौन लोग कॉन्स्टिट्यूशनल बोर्ड होगा, कौन कौन उसे बोर्ड के अंदर आएंगे, मतलब कौन कौन उसकी अथॉरिटी होगा, कॉम्पोजिशन बता दो उसका, आ सकता है। ये रूल थ्री फोर है ना, एक बार सेल्फ रीड कर लेना, आर्टिकल तीन सौ नौ वगैरह, ये सेल्फ रीड कर लेना एक बार। थ्योरी है, बस एक बार प्लेन रीडिंग मारोगे तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। देखो सर कैसे मैं जो चीज मैं बारह घंटे के आसपास में क्लास में करवाता हूं, बारह घंटे, साढ़े ग्यारह घंटे लास्ट टाइम लगे थे, इस बार एक दो केस लो भी आ गया तो साढ़े बारह तेरह घंटे मान लो। जो चीज मैं वहां करवाता हूं, कैसे मैंने आप लोगों को दो घंटे हुए हैं, स्टार्टिंग में दस पंद्रह मिनट ज्वाइनिंग में करने में भी लग जाता है, तो दो घंटे में कैसे मैंने वो सारा काम, काम करवा दिया आपको। देखो टू आवर्स, मतलब ऑनेस्टली मेरे को तो बड़ा मजा आ रहा है। जो बच्चे बेचारे फाइनेंशियली साउंड नहीं है, जिनको, जिन्होंने अपनी मेहनत कर ली या इधर उधर फैकल्टी से कोचिंग ली है और जो सेटिस्फाई नहीं हुए हैं, भाई उनके लिए तो बहुत अच्छी चीज हो गई है, बहुत अच्छी चीज। लाइव आओ, पढ़ो यार, और मतलब देखो अब कुछ तो गिव एंड टेक होना ही चाहिए। मैं इसको हटा दूंगा फिर उसके बाद यार, ठीक है। तो मुझे पर्सनली लगता है सर एंजॉय किया। देखो अभी चार्ट देखना, जबरदस्त चार्ट बनाया, इधर ध्यान देगा बच्चा। ओ my God, लाजवाब। मैं बोल रहा हूं सर फाइव मार्क्स का चार्ट मान के चलना है ही है एग्जाम के लिए। बहुत जबरदस्त चार्ट है, बहुत जबरदस्त। मेरे को भी नहीं पता चला यार। अच्छा संजय खुशरेजा जी हैं, वाओ, आप मैसेज करते हो मेरे को, मैं रिप्लाई कम कभी कर, कर पाता हूं, कभी नहीं कर पाता हूं यार, बिजी रहता हूं पूरा दिन, सॉरी उस चीज के लिए। तो मेरी वाइफ मुझे बाद में बोलते हैं, संजय खुशरेजा नाम के एक बच्चे का मैसेज आया था, सर कोविड की वजह से जो लैक्स आए हैं उसको कवर करने के लिए बहुत अच्छी है रिवीजन। डेफिनेटली रिया, आप सब लोगों ने मुझे मोटिवेट किया बार बार बोल के कि सर आप इतना इन डेप्थ पढ़ा देते हो एक सौ साठ एक सौ सत्तर घंटे का, सर रेगुलर हम लेते हैं लेक्चर, बाद में ना समअप नहीं हो पा रहा है। तो मैं पहले तो NOTES भी नहीं बनाता था ऐसे सेपरेट, क्लास में ही बनवाता था। अब मैंने वे चेंज कर दिया, अगर मैं पंद्रह बीस घंटे दे भी दिया बच्चों को, बीस घंटे दे भी दिया तो खुश रहो यार, मजे आएंगे, कोई बात नहीं, किसी की दुआएं तो मिलेंगी, ठीक है ना।
Central government can direct SFIO, चाहे तो एसएफआईओ को डायरेक्ट कर सकता है, लेकिन कब? ध्यान दो इधर, सारा बच्चा ध्यान देगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दो इधर। If central government has, central government can direct SFIO, central government can direct SFIO कब? इफ, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को लगे है, सेंट्रल गवर्नमेंट ही करेगा एसएफआईओ को भी। इंस्पेक्ट, देखो सेंट्रल गवर्नमेंट की दो बातें, अगर 210 में और एंड सेक्शन 213 से 229 के अंदर करनी है इन्वेस्टिगेशन, तो करेगा इंस्पेक्टर को अपॉइंट, एक या एक से ज्यादा इंस्पेक्टर या इंस्पेक्टर्स को अपॉइंट। अगर सर करनी है fraud, serious fraud, cognizable offence के केस में, सेक्शन 212 एंड 211 में लग जाएगी। 212, 11 में अपॉइंटमेंट, 212 में इन्वेस्टिगेशन। आ गई बात समझ में? आज ये चैप्टर जो इतना बड़ा एक रायता फैल जाता था, आज सारा समअप कर दिया, अभी चार्ट्स सब कुछ पढ़ा दिया। मैं कह रहा हूं ऑल्दो सब कुछ नहीं है क्लास का, क्लास में तो एनालिसिस करते हैं एंड पे और पे, वहां की बात पकड़ के यहां लेके आते हैं, यहां की इंटरप्रिटेशन करते हैं, जो आप अपने प्रैक्टिकल एक्सपोजर में काम आएगी। जब आप अपने इंडस्ट्री में जाओगे एग्जाम में और इन डेप्थ जब आप लोगों ने पढ़ लिया, मैं तो ये प्रिज्यूम कर रहा हूं, तभी मैं इस तरीके से पढ़ा रहा हूं। कभी सोचो मेरा वे पढ़ाने का ये है, जो बच्चा पढ़ता है वो जानता है, पैंतीस पैंतीस चालीस चालीस घंटे सीआरपीसी मैंने लिया है, और इस बार तो 50 लेके जाऊंगा क्योंकि अमेंडमेंट आके इंसर्शन हुई है काफी सारी, ठीक है। तो अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को रिसीव्ड हुई है एनी रिपोर्ट 204, ध्यान से सर 208 के अंदर जो रिपोर्ट आई थी वो रिसीव हुई है सेंट्रल गवर्नमेंट को, पता था ना, और वहां बोला गया था सर फिर वो तो नॉर्मल थी। अगर वो रिपोर्ट आई और वो देखते ही लग रहा है सर इसमें तो फ्रॉड, सीरियस फ्रॉड इन्वॉल्व है, नॉर्मल फ्रॉड नहीं, सीरियस फ्रॉड इन्वॉल्व है जिसमें पब्लिक इंटरेस्ट ज्यादा जुड़ा है, उस रिपोर्ट को देख के लगता है इन्वेस्टिगेशन की। और चार्ट्स एग्जाम से एक दिन पहले बहुत कम आएंगे ये चार्ट्स, बहुत काम आएंगे, बिल्कुल डेफिनेटली, बिल्कुल डेफिनेटली। अब है ना, अब आप इस चैप्टर को पढ़ोगे ना, लड्डू लगेगा कल, कल का मतलब है परसों अब आप मेरे साथ सेबी पढ़ोगे ना और फैमा वाले प्रोविजंस पढ़ोगे, कल मैं कंप्लीट करवा दूंगा चैप्टर आपका, मतलब जो नेक्स्ट क्लास होगी अब हमारी थर्सडे को कंप्लीट। सर जो 3 क्लास में बोला था चार्ट्स ने हमारा एक क्लास में कर दिया, अब मजा आएगा सर। 20 नंबर टिप्स पे हो गए बच्चों के, या तो उस रिपोर्ट के अंदर या फिर रिक्वेस्ट किया कंपनी को एसआर, वो एसआर था ना, वो सारे ग्राउंड सेम है सर। जो 210 के अंदर ग्राउंड थे ना, पहले तो सर वो चारों ग्राउंड वो ले लो, तीनों ग्राउंड सॉरी सर, 210 ए के अंदर, 1 ए के अंदर, बी के अंदर एसआर वाला और सी के अंदर पब्लिक इंटरेस्ट, वो तीनों तो सेम है, एक ऐड हो जाएगा यहां, देखो ध्यान से एक क्या होगा। अब सर एक ना कॉग्निजेबल ऑफेंस की लिस्ट भी बताई गई है सेक्शन 212 सब सेक्शन 6 में, वो भी मैं एक बार दिखा दूंगा, मैंने यहां नहीं डाला पर मैं दिखा दूंगा। Received any intimation from any department, sir किसी भी डिपार्टमेंट ने इंटीमेट किया है किसको, सेंट्रल गवर्नमेंट को, कि सर प्लीज, या तो सेंट्रल गवर्नमेंट को या स्टेट गवर्नमेंट को, डिपार्टमेंट किसका है, सेंट्रल गवर्नमेंट का, स्टेट गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट है, बट किया किसको इंटीमेट, सेंट्रल गवर्नमेंट को। क्या किसी भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट ने बेसिकली इंटीमेट किया है कि सर डिपार्टमेंट में ना फ्रॉड ज्यादा चल रहा है, इसके अगेंस्ट एक बार ना एक्शन ले लो, एक बार देख लो, इन्वेस्टिगेशन कर लो। अगर ऐसा कुछ होता है, इनमें से कुछ भी होता है और लगता है सेंट्रल गवर्नमेंट को कि हाँ सीरियस मैटर है भाई, सीरियस मैटर है, to investigate fraud in any company, investigate कर सकता है सर फ्रॉड। किसको बोल सकता है सर? एसएफआईओ को बोल सकता है फ्रॉड करो सर इन्वेस्टिगेट। एसएफआईओ को पावर दे सकता है फ्रॉड करो sir. Then in that case no other agency can interrupt with respect to the matter of this act. कोई दूसरी एजेंसी को यह नहीं बोल सकता, इंस्पेक्टर आके इन बिटवीन केस में भी ट्रांसफर कर सकता है। इंस्पेक्टर को केस दे दिया, बाद में लगता है सर ये तो सीरियस फ्रॉड केस था, आजा भाई एसएफआईओ, रिपोर्ट बन के आ गई, आपकी रिपोर्ट से काम नहीं चलेगा, इस पे तो हमें सीरियस केस था, इंस्पेक्टर आपने बीच में क्यों नहीं बोला सर सीरियस केस एसएफआईओ के पास ले जाओ, बोल दिया तो ठीक है, रिपोर्ट आने के बाद भी एसएफआईओ को ट्रांसफर कर सकते हैं। सर अगर ऐसा हो गया इन that case तो कोई भी अथॉरिटी बीच में इंटरप्ट नहीं कर सकती, आरओसी कोई भी बीच में कोई भी आके नहीं बोल सकता सर आप इसको बीच में बाढ़ नहीं करेगा, डॉक्यूमेंट सारे हेल्प करेंगे डॉक्यूमेंट देने में, कंपनी भी, अथॉरिटीज भी, आरओसी भी, जो भी फाइलिंग्स कर रखे हैं सारी इंफॉर्मेशन से निकाल सकता है, पूरी पूरी पावर एसएफआईओ को दी गई। 5 मार्क्स का मिनिमम मान के चलना एग्जाम में आ जाएगा। However, other agency shall share information with the SFIO and vice versa. इनसे ले भी सकते हैं और दे भी सकते हैं, बट इंटरप्ट नहीं करेंगे। आरओसी को कुछ चाहिए, ट्रिब्यूनल को कुछ ले लो, दे दो इंफॉर्मेशन, बट इंटरप्ट नहीं करेंगे उनके काम के बीच में, एसएफआईओ के बीच में। Then SFIO shall present report their own, shall करेगा कितने दिन में सर? कोशिश करेगा। इंटरिम रिपोर्ट भी, जैसे हमने यहां पढ़ा था ना 223 में रिपोर्ट ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन, और फाइनल रिपोर्ट भी दे सकता है कंप्लीट करके इन्वेस्टिगेशन। सेम प्रोसेस लगेंगे सर। इस F I is if SFIO is of the opinion that sir investigation अभी चल रही है, खत्म नहीं हुई है, उसको लगता है that a person of that a person is liable under section 447, sir 447 के अंदर फ्रॉड के अंदर लायबल है, then जो भी एसएफआईओ का डायरेक्टर है, डायरेक्टर मान लेना, एडी असिस्टेंट डायरेक्टर है, एसोसिएट डायरेक्टर है, व्हाटएवर असिस्टेंट है, एडिशनल डायरेक्टर है, बाय सेंट्रल गवर्नमेंट ऑथोराइज जो किया गया सेंट्रल गवर्नमेंट ने, उनको बोल के, तो क्या कर सकता है? Can arrest such person. अरे ये ना डिस्ट्रिक्ट जज होगा, इनको बोल के, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज, असिस्टेंट सेशन जज, इनको बोल के अरेस्ट करवा सकता है उस पर्सन को कि सर कभी भाग ना जाए इंडिया से बाहर। विजय माल्या कभी इंडिया से बाहरी गोली हो जाए, नीरव मोदी इंडिया से बाहर एक्चुअली हो गए, एसएफआईओ की कमी थी ये, एसएफआईओ वहां की वहां रुकवा सकता था, अरेस्ट करवा सकता था, एंड अरेस्ट करवाने की भी पावर है, and present him in the court, इसके सामने मजिस्ट्रेट के सामने विद इन 24 आवर्स, बोलते हैं ना जो भी हमारा डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होगा उसके सामने हमें लेके जाना पड़ेगा 24 घंटे के अंदर अंदर। शैल एक्सक्लूड, और सर वो सबको पता है सेक्शन 167 एक प्रोविजन होता है सीआरपीसी में, मैंने आपको सीआरपीसी पढ़ा है ना, सीआरपीसी का सर जिस टाइम आप लेके गए हो जाने तक का टाइम, अरेस्ट करने वाला टाइम, उसको एक्सक्लूड कर दो। एसएफआईओ उसको टाइम को नहीं लेगा, अरेस्ट वेरेस्ट करने वाला, तो उस टाइम को एक्सक्लूड करेंगे। और इसको बेल नहीं मिलेगी, ध्यान रखना। बेल तब ये नॉन बेलेबल होगा, मैंने आपको पहले बोला था कॉग्निजेबल है, नॉन बेलेबल है, विदाउट वारंट है। सर अगर बेल लेनी है ओनली तभी मिलेगी बेल जब पब्लिक प्रोसिक्यूटर, यहां कौन अपॉइंट होगा जी, कंपनी प्रोसिक्यूटर नहीं, पब्लिक प्रोसिक्यूटर। बताया था सेक्शन 24 सीआरपीसी का। हाँ, ट्रैवलिंग टाइम एक्सक्लूड करते हैं जी, बिल्कुल आपने सीआरपीसी में वहां पे भी मैंने बताया था, करते हैं। Public prosecutor has approved the bail, अगर पब्लिक प्रोसिक्यूटर अप्रूव कर देता बेल, जो मतलब स्टेट का केस बन जाएगा ना फिर ये स्टेट ऑफ ये वर्सेस सत्यम, अगर वो अप्रूव कर देता बेल पब्लिक प्रोसिक्यूटर तब, and the court has been relieved that, believe that, आपने तो अप्रूव कर दिया प्लस कोर्ट को भी बिलीव हुआ है क्या, that person has not committed offence and will not commit offence during bail. Sir ना तो अगर कोर्ट को लगता है कि सर पर्सन ने कमिट नहीं किया है और बेल पे भेज देंगे तब दोबारा कमिट नहीं करेगा, अगर कोर्ट को बिलीफ है कि सर जब तक प्रूफ नहीं हो जाएगा जब तक हम ले लो सर बेल, पब्लिक प्रोसिक्यूटर ने भी बोल दिया, एसएफआईओ ने सर ऑल्दो कहा है, लेकिन पब्लिक प्रोसिक्यूटर को भी लगता है कि सर क्या पता मतलब मामला संगीन नहीं लग रहा हमें, और कोर्ट को भी लगता है कि सर नहीं इसने गलती नहीं की, वैसे फंसाया जा रहा है, या फिर ये बेल पे छोड़ने के बाद गलती नहीं करेगा दोबारा, तो हमें बेल मिल सकती है, अदरवाइज बेल नहीं मिलेगी। लेकिन सर कुछ एक्सेप्शन सब बच्चों को पता है सीआरपीसी में भी सर अगर 16 साल से कम का है, वीमेन है, बीमार है, इन्फर्म है, मतलब इंसेन है, तो आपको मिल जाएगी एक्सेप्ट मतलब बेल, चाहे नॉन बेलेबल केस है फिर भी आपको बेल मिल जाती है। बात समझ में आ गई? मुझे लगता है सर बहुत प्यारे तरीके से एग्जाम में आया तो आप लोग लिख के आ सकते हो। तो सेम है सर, सेम है, बस एक ये अलग है जो मैंने रेड कर रखा है अपने NOTES में, on request of central government, department of the central government, state government, ठीक है, वो सेम है सर। INVESTIGATION बाय और एनी अदर डिपार्टमेंट कर सकता है, एग्जिस्टिंग शैल बी ट्रांसफर्ड, एसएफआईओ को ट्रांसफर कर देंगे। All existing investigation shall also be transferred. देखो once the case has been assigned to the SFIO, the case shall not be investigated by any other department. अगर कर भी रहा है, मैंने बताया था ना, ट्रांसफर कर देंगे सर सारा का सारा case of the central government, state government, और जो भी INVESTIGATION पेंडिंग है सारी की सारी एसएफआईओ के सामने ट्रांसफर हो जाएगी। Where the investigation into the affairs of the company has been assigned, अगर असाइन कर दी गई है by the central government to the SFIO, अगर ट्रांसफर कर दी गई है, it shall conduct the investigation in the manner and follow the procedures provided in this chapter. तो सर जो भी प्रोसीजर फॉलो किया गया ना, जो नॉर्मली बोला गया था वो फॉलो करेगा SFIO। Submitted report to the CG within such, सारा बता चुका हूं सर चार्ट में बता के, बस जो मेरे को बताना था ना सबसेक्शन 6 के अंदर नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस बताने थे प्रोवाइजो में, कॉग्निजेंस ऑफ एनी ऑफेंस। एक मिनट रुको यार, कुछ चीज थी ये रे ना, in in limitation on grant of bail for offences liable to be punishment, एक तरह से नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस है सर ये, सॉरी कॉग्निजेबल ऑफेंस है सर, नॉन कॉग्निजेबल नहीं, कॉग्निजेबल। कहां पढ़ा था सर हमने? सेक्शन 439 में, जब मैंने आपको सेकंड पेज करवाया था।
ये है ना 439 के अंदर बोला गया नॉन कॉग्निजेबल, नॉन कॉग्निजेबल सारे नॉन कॉग्निजेबल होंगे अदर देन two one two one two के सबसेक्शन 6 वाले एस एफ आई ओ। मैंने बोला था जब मैं बताऊंगा नॉन बेलेबल विदाउट वारंट वाले। आ गया समझ? इधर ध्यान दो। तो सर ये लिस्ट पढ़ लेना, ये सारे नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस है, ये लिस्ट आपको रिटेन करनी होगी। The director, additional director, assistant director of S F I O are empowered to arrest a person. Sir वहां मैं कंफ्यूज हो गया था, एक्चुअली डायरेक्टर ही है, पहले मैंने ठीक बोला था, मुझे लगा था डिस्ट्रिक्ट जज वगैरह मजिस्ट्रेट वगैरह की बात करें, डायरेक्टर ही है। तो ये क्या करेंगे सर, अरेस्ट कर सकते हैं अगर ये कॉग्निजेबल केस के अंदर है, उनको लगता है सर इन इन सेक्शन के अंदर आपने डिफॉल्ट किया है, तो मान लिया जाएगा कंपनी एक्ट में बस यही सेक्शन कॉग्निजेबल ऑफेंस है, अदरवाइज और सारे नॉन कॉग्निजेबल होंगे। बस ये, ये जो लिस्ट है ना ये कॉग्निजेबल है, non bailable without warrant arrest करने का राइट है। किसका राइट है? एसएफआईओ का राइट है कॉग्निजेबल ऑफेंस में। एसएफआईओ का director, additional director, assistant director SFIO का सर एम्पावर्ड अरेस्ट करने का पूरा पूरा अधिकार है, क्योंकि जो क्रिमिनल जजेस के पास पावर है सारे की सारे इनके पास पावर है। ये सारा मैंने आपको बता ही दिया था सर। कॉग्निजेंस करेंगे इनका, डायरेक्टर एसएफआईओ वगैरह मैटर्स को देखेंगे, एज 16 साल से कम, वीमेन सिक, पब्लिक प्रोसिक्यूटर चाहेगा तभी बेल होगी, अदरवाइज बेल नहीं होगी। Conduct investigation, IO, investigating officer of the fraud department, जो एसएफआईओ का इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर होगा, पावर है ऑफ इंस्पेक्टर, जो इंस्पेक्टर को पावर है ना 217 वाली, वो सारी की सारी। क्या पता एग्जाम में क्वेश्चन पूछ दें सर एसएफआईओ के पास जो एसएफआईओ का आईओ है, इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर है, उसकी पावर्स बताओ, उसकी पावर्स बताओ। हाँ आ सकती है ना, लिस्ट एग्जाम में आ सकती है। बोल देंगे cognizable, list of cognizable offence बताओ जिनके केस में एसएफआईओ अरेस्ट कर सकता है, या फिर केस स्टडीज का क्वेश्चन बन के मिल सकता है। हाँ जी, तो 2 घंटे में बोला था ना आपको, बस 2 घंटे दे दो, बोला था 2 घंटे, मतलब अब मैंने एक एक्सपीरियंस हो चुका कि सर कितने घंटे में कोई चीज हो सकती है। 2 आवर्स, 7 आवर्स अप्रोक्सीमेटली, 6.5 आवर्स अप्रोक्सीमेटली हमने, 6 प्लस आवर्स हमने किया सीआरपीसी। और सर आज 2 घंटे में मैंने आपको पूरा चैप्टर ही मान लो, आज आप ये कंपनीज एक्ट कर लिया ना तो पूरा चैप्टर ही हो गया, कुछ नहीं रहा अब चैप्टर के अंदर, सेम चलेगा, सेबी में फैमा में सेम है। अब मैं, बट इसका मतलब ये नहीं नेक्स्ट क्लास में नहीं आओगे, आएंगे सारा बच्चा, आज से ज्यादा बच्चे को लेके आएंगे कि सर इस तरीके से मजे आते हैं। अब बस चार्ट यहां बनाने थे और मैं बस अब रीडिंग पोर्शन चलेगा, कुछ नहीं है, मजा आएगा। कुछ कॉन्फिडेंस आ गया। एडवोकेट आकाश पोडर, मतलब एडवोकेट हो आप, मजा आ गया जी आपको, एग्जीक्यूटिव वाले बच्चों को भी मजा आ गया जी, अच्छी बात है जी। तो एक बार मुझे बता दो सर, सब बच्चों को मजा आया? केस स्टडी जो हमारी बची है, टेंशन ना लो, एक दिन मैं स्पेशल कर लूंगा बस यार। अब इससे पहले एग्जीक्यूटिव का ले रहा था, एग्जीक्यूटिव के बीच में कुछ और रिकॉर्डिंग करनी थी, मतलब कॉन्टिन्यूसली, कॉन्टिन्यूसली 8 आवर्स हो चुके हैं बोलते हुए, अप्रोक्सीमेटली 7.40 मिनट, 7 आवर 40 मिनट्स हो चुके हैं अप्रोक्सीमेटली बोलते हुए। बोलोगे और बच्चों को भी कि सर हाँ हमें मजा आ रहा है CORPORATE DISPUTE में। मैं आपको एश्योरेंस दे रहा हूं सर, मेरा CORPORATE DISPUTE देख लेना, और आपने पहले पढ़ा है, दुनिया की कोई ताकत आपको 60 प्लस लाने से नहीं रोक सकती।
Oh that's great Akash border, that's great. ठीक है जी। सो, मैं बोल सकता हूं आज हमारा चैप्टर नंबर फाइव भी ऑलमोस्ट फिफ्टी सिक्सटी परसेंट पूरा हो गया। सिक्सटी बोलूंगा मैं, सिक्सटी परसेंट पूरा। संडे वाला दिन याद रखना है। टाइमिंग बताओगे एक बार या संडे वाला दिन क्या कंफर्टेबली मैं रिवीजन का टाइम रखूं? मतलब मॉर्निंग में मत बोलना प्लीज कोई भी बच्चा। संडे वाले दिन जो चार चैप्टर की लाइव रिवीजन करवानी है, लाइव Marathon आने वाली है, फिर मैं ना अपनी पोस्ट में वही टाइम डलवाऊंगा जिस टाइम आप सारा बच्चा रेडी हो। That's great Sanjay, thanks Riya, thanks Soni, मतलब नैना सोनी। सेशन तो अच्छा होना ही था क्योंकि मतलब ऑनेस्टली मजेदार टॉपिक से, मजेदार टॉपिक है। बट हाँ सर मैं एमडीयू से एलएलबी कर लूं? नहीं, एमडीयू वाले मार्क्स ही नहीं देंगे, फिर आपको यार अटेंडेंस वगैरह में दिक्कत आएगी, सीसीएस वगैरह से कर लो। Thanks Riya, thanks thanks. बस एक काम करना है बच्चों में ना, अब फैला दो बस CORPORATE DISPUTE में एक ही नाम है बस, यही मेहनत होगी सारी होगी sir. After six, after six any time, after six Sunday वाले दिन भी आफ्टर सिक्स। प्रियांशी मैं कितनी बार बोल चुका हूं भाई, अब मेरे गले से नहीं बोला जा रहा, ऑनेस्टली मैं बोल रहा हूं यार, सात आठ घंटे हो गए हैं बोलते बोलते, सुबह से पंद्रह घंटे मतलब सात आठ घंटे पढ़ रहा था, NOTES बना रहा था आप लोगों के लिए, सात आठ घंटे से बोल रहा हूं भाई, अब नहीं। कभी मैं टाइम लगा तो एक दिन मैं क्लासेस ले लूंगा, जितने भी एडिशनल केसेस ऐड हुए हैं सबकी क्लासेस ले लूंगा। ओके, ये बाद में कर लेना ये बात यार, मुझे एक बार टाइमिंग बता दो, संडे वाले दिन का क्या टाइम रखूं? चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी खुशबू, अगर किसी को एडमिशन वगैरह लेना है, कोई प्रॉब्लम है तो मुझे मैसेज कर देना। अभी मतलब वहां एक अच्छे खासे लेवल पे पर्सन है, मैं उनको बोल के करवा दूंगा एडमिशन। क्या पांच बजे स्टार्ट करूं? शाम को पांच बजे, पांच बजे स्टार्ट करूं? यस पूजा, संडे का ना थोड़ा मॉर्निंग का टाइम मत दो, क्योंकि मैं ना संडे वाले दिन ना मतलब बहुत सारे काम पेंडिंग हो जाते हैं पूरे महीने के, हफ्ते के। तो अब जैसे ब्रदर वगैरह भी एक्सपायर हो गए तो दो तीन फैमिलीज का थोड़ा सा देखना है, तो मुझे थोड़ा सा ना दो तीन बजे तक का टाइम मैं थोड़ा चाहता हूँ कि मैं फैमिली इधर उधर जो काम पेंडिंग है मैं वहाँ दे दूँ। रितिका शर्मा हेलो, हेलो जी रितिका जी। सर नून में देख लो, पाँच बजे, हाँ जी पाँच बजे, फाइव पी एम। उससे क्या होगा, अगर मैं इसको चार से पांच घंटे की भी लेता हूं, चार चैप्टर आपके कवर कर दूंगा जी, चार चैप्टर, पहले चार चैप्टर।
कोशिश रहेगी मेरी पहले चार चैप्टर पूरे करना, उसमें जितने केसेस आए हैं, नए आए हैं, पुराने आए हैं, साइरस मिस्त्री वाला सब करवा दूंगा, टेंशन ना लो। साइरस मिस्त्री वाला भी करवा दूंगा, टेंशन ना लो। मुझे लगता है पांच बजे ना एक एग्जैक्ट टाइम है, उस टाइम किसी और का लाइव वगैरह नहीं हुआ तो मैं टाइम चेंज कर दूंगा। तो अगर लाइव होगा तो फिर नोटिफिकेशन नहीं जाती यार, बड़ा दिक्कत होता है मुझे। अब क्या करें बताओ सर, यूट्यूब पर रहेगी क्लास संडे वाली? नहीं जी नहीं, नहीं रहेगी, मैं देखूंगा। मतलब रेखा शर्मा बोल रही है हाय ईशा दीदी, अब don't know Isha दीदी कौन है, <laughs> कोई आप लोगों में से होंगी माइट बी यार। चलो ठीक है, ठीक है, मैं डिपेंड करता है। देखो आज जैसे क्लास है, आज मैंने ना इतना कंटेंट दिया है कि रेगुलर क्लास का ना टेन फिफ्टीन परसेंट है मेरा, फिफ्टीन परसेंट मान लो, तो आज वाली क्लास को माइट भी मैं कंटिन्यू कर दूं। देखो समटाइम क्या होता है, फ्लो फ्लो में ना इतना कुछ चला जाता है कि वो ना डर होता है फिर फ्यूचर में चल के हमें कि चल बच्चा क्या करे। और दूसरा डर क्या होता है कि बच्चा लाइव नहीं आता है। फिर आज बच्चा जैसे लाइव फोर्टी अप्रोक्सीमेटली चालीस प्लस बच्चा लाइव रहा है कंटिन्यूअस, अब और दिन है ना बच्चा ये अपने आप अपनी मस्ती में लगा रहता है बच्चा, ठीक है। तो ठीक है जी, तो आज सेशन मुझे लगता है सब बच्चों का अच्छा रहा। कल हमारा इंटरनल कंट्रोल होगा, सारा बच्चा नैना I guess आप फर्स्ट ग्रुप दे रहे हो तो गवर्नेंस की क्लास में आ जाया करो, बहुत अच्छी क्लास चलती है। पूरा ट्वेंटी मार्क्स का रिस्क मैनेजमेंट करवा दिया with mnemonics with short notes, दोनों की दोनों क्लास अपलोडेड है, देख लेना। या कोई भी और बच्चा जो भी गवर्नेंस वाला है, और बच्चों को भी जो आपके फ्रेंड्स है और आपका नहीं भी है तो उनको रेफर करो, उनको लेके आओ। कल शाम को इंटरनल कंट्रोल होने वाला है कल शाम को, ठीक है जी। इंटरनल कंट्रोल कर हमारा होगा और कोशिश रहेगी कल ही होगा और कल ही खत्म होगा, ठीक है जी। अ, <laughs> शुभम देव देवांगन भाई छह बजे मैं सोता हूं सुबह, पांच बजे चार बजे छह बजे तो पॉसिबल नहीं है मॉर्निंग, मॉर्निंग मत बोलो। तो ठीक है ना, आप गवर्नेंस जरूर देखा करो, बहुत बहुत आपको हेल्पफुल होगा, ठीक है। चलो जी, बहुत सारी बातें हो गई। अब गला जवाब दे चुका है भाई, खाना मैं खा नहीं सकता हूं just because of my liver infection, post covid symptoms, और रात को खाना तो खाऊंगा नहीं। अब तो देखते हैं भाई क्या खा के सोना पड़ेगा, पी के सोना पड़ेगा, कुछ दूध चाय वगैरह कुछ भी व्हाटएवर, ठीक है जी। चलो जी, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, सेम टाइम सेम जगह, सारा बच्चा आएगा और बच्चे को भी लेके आएगा। और अगली क्लास हमारी बहुत इंपॉर्टेंट होगी, जो भी अब रिमेनिंग चैप्टर रह गया एक्सेप्ट जीएसटी और इनकम टैक्स सारा पूरा होगा। फिर मैं स्टार्ट करूंगा चैप्टर नंबर सिक्स आपका, उससे अगली क्लास में, मतलब सैटरडे वाले, ठीक है जी। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Good night, take care, bye bye, जय हिंद। बाद में कमेंट जरूर कर देना यार, यहां नहीं, प्लीज प्लीज वीडियो के नीचे कमेंट जरूर करना कि कोई नया बच्चा होगा ना वो देख के उसको पता लगे कि हाँ वीडियो में एक्चुअली में जान थी। गुड नाइट जी, गुड नाइट, welcome जी, welcome welcome.